जालावार पार्टन के वोटर्स विजेद्र 298 टोटल पोलिंग बूट हैं बाकी वोटर्स पुरुष महिला ट्रांजेंडर कुल वोटर्स इस महापर में अपनी बड़ी भूमीका को निभाहिये वही नाद्वारा सीट पर टकर है डॉक्टर सीपी जोशी कॉंग्रेस के विश्व राद सिंग मेवार बीजेपी से चुनाव मैदान में है यानि सीपी जोशी वर्सेज विश्वराद सिंग मेवार और ये भारतिय जद्धा पार्टी में अभी शामिल हुए थे और उसके बाद दोनों के बीच के टक्कर है अब इनके बाविश्य का पैसला ये करेंगे क्योंकि इस सीट पर कुल वोटर्स की बाद करें इस सीट पर आठ ट्रांजेंडर है और कुल पोलिंग बूट जो इस सीट पर है वो 237 पोलिंग बूट बनाए गए है टॉक बहुत हॉट सीट रही है खास सौट पर 2018 से विजय इंदर इसे टॉक में जो कड़ी टक्कर है सचन पाइलट के सामने बीजेप्ती से अजीत सिंग मैता पिशली बार युनूस कान थे जो इस बार इंडिपेंडनेंट लड़ रहे हैं लेकिन इस बार अजीत सिंग मैता कहते हैं पूरी RSS अजीत सिंग मैता को चुनाओं में जिताने लड़ाने तमाम चीजों के लड़ जाती है और 2013 से 2018 तक अजीत मैता यहां से विधायक रहे भी चुके हैं चलिए लेकिन यहां का वोटर कितना हैं यह हम आपको बता रहे हैं पॉलिंग बूत इसमें 250 हैं अधीती कुल वोटर से यहां 2,52,828 हैं उनमें से अगर पुरुष वोटर के बात करें तो 1,29,445 है जबकि महिला वोटर से 1,23,389 हैं इस सीट पर ट्रांसजेंडर 4 हैं और यह वो पॉलिंग बूत है जहां से यह सब वोट करके अपने प्रत्याशी को विधासभा में उंचा देंगे और एक और होट सीट तारनगर का जिक्र करेंगे तारनगर जहां से राजेंद्र सिंग राठोड और नरेंद्र बुडानिया का मुकाबला है तारनगर सीट जैसे शिखावटी बेल्ट पर उनका इंपेक्ट रहता है लेकिन बहीं नरेंद्र बुडानिया को भारतियनता पाठी नोता रहा है लेकिन इन दोनों की किस्मत का फैसला कौन करेगा ये विजेंद्र आपके ये वोटरस हम आपको बताते हैं कि जो किस्मत का फैसला करेंगे पोल असल तारणगर के वो वोटरस जो नरेंद्र बुडानिया या फिर राजेंद्र आठो जिसको भी चाहेंगे जिताकर विजहांसभा फैसे और अब जब इतनी टककर वाली होट सीटों की बात करें तो लक्षमंगर ये चूट नहीं सकता क्यूंकि यहां से कॉंग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष गोवन सिंग डुटासरा और सामने सुभाश महरिया में एक कड़ा मुकाबला नजर आ रहा है जाए एक तरफ डीजे पे हमने गोवन सिंग डुटासरा को डांस करते देखा तो वहीं बड़ा रोचक तरीका सुभाश मेरिया का बिरा काटे की टककर है अब इनका फैसला कॉल करें दोनों जानते हैं कि किस तरीके कि सियासत एक दूसरे के खलाब उनको करनी है लेकिन ये दर असल वो आंकड़ा है जो इनकी तस्वीर को विधासभाग के अंदर पहुंचाएंगे या नहीं पहुंचाएंगे 17,140 वोटर हैं जो करते हुए नजर आएगे सब्सक्राइब पहुंचाएंगे 96 वे है जबकि महिला वोटर से यहां 1,63,951 है इस सीट पर दो ट्रांसजेंडर है और विध्या दरनगर में सीता राम अगरवाल जाएंगे या दिया कुमारी जाएंगे और अदिती कमाल के बात यह है कि एक के नाम में सीता राम है और दूसरे राम के बंशज कहते हैं बिलकुल देगे और यह तमाम वो सीटे हैं जहां पे टक्कर है अब जोटवारा क्योंकि विध्या दरनगर का दिकर आए तो जोटवारा का दिकर आएगा और यह वो सीटे हैं जिस पे दोनों ही पार्टियों की राजजनीती एकदम कुलकर सामने नज़र आती है जोटवारा सीट का कड़ा मुकाबला राजजवर्दन सिंग राठोड कैबिनेट मंत्री रह चुके हैं सांसद है और उनके सामने अभिशेग चौधरी मैदान है अभिशेग चौधरी को जब उतारा तो ऐसा लग रहा था कहीं न कहीं कॉंग्रेस बहुत आखरी नाम उतारा और सबसे पहला नाम राजजवर्दन सिंग राठोड़ का बीज़पी की पहली लिस्ट में आया था सांसद है और अब विदान सभा का चुनाव लड़ रहे हैं इनकी किस्मत का फैसला कौन करें इनकी किस्मत का फैसला मुझे लगता है आशू सिंग सुरपुरा करेंगा बिल्कुल और उस पे सबकी नजर है और उस पे दोनों ही पार्टियों के साथ-साथ जिस तरह का अनालिस से चल रहा और शायद लग रहा आपकी भी नजर उस पटे की हुई बिल्कुल लेकिन वोटर सचाहिए ही है कि आशू सिंग सुरपुरा को भी जो इस मैदान में लाए हैं दोड में लाएंगे या नहीं लाएंगे या जिताएंगे हराएंगे वो ये दरसला करा है पोलिंग बूत यहाँ पर 360 हैं आप जरा वोटर्स की संख्या देखिए वोटर्स हैं 4,28,060 ये शायद उस विधायसभा सीट में से एक जाएंगे सबसे ज्यादा वोटर है दो लाख 22,393 पुरुष वोटर है उसमें महिला वोटर दो लाख 5,673 है एक ट्रांसजेंडर है और भारी भरकम वोटर्स और भारी भरकम चेहरे एक और जबरदस सीट की चर्चा करते हैं सवाई मादूपूर और जब सवाई मादूपूर पर फर्स्ट इंडिया ने फ्लैश किया ब्रेक किया कि यहां से सांसद किरोडी मीना लड़ेंगे तो फोन का अंबार जैसे लग गया था तो आपको बताते हैं कि किरोडी लाल मीना राजसबास सांसद उनको यहां से उतारा गया है और इनके सामने दानिश अबरार मुक्यमंत्री सलागार रह चुके हैं दानिश अबरार का अपने आप रोज के किस्से हैं सचिन पाइलट से लेकर रशोग गैलोट तक के खेमे का बैराल आज इन दोनों के सीर पे आशा मीना भी कड़ी है अब उन्होंने गणे दोनों का ही भिगार दिया है यह कह सकते हैं कि मीना साब का भिगरता नजर आ रहा है लेकिन फिर भी इनका फैसला कौन करेगा विजएन इनका पैसला वोटस करेंगे और वोटस कितने हैं सवाई मादोपुर में वोटस हैं 1,35,773 पुरुष और महिला वोटस हैं 1,20,551 ट्रांसजेंडर 5 हैं कुल वोटस 2,56,329 हैं और पोलिंग बूत यहां बनाई है 242 इन दो चैरों के साथ एक चैरा और जोड़िये आशा मीना का क्योंकि इन दो चैरों को चिताने हराने या फिर आशा मीना खुद भावनाओं के साथ खुद को भुनाने में कितनी कामयाब होगी ये वो आँखड़ा है जो उस सस्वेर को साब दो इस समय तीनों की नब्स काफी तेज होंगी एक और रोचक सीट पर आपको पूरा आखड़ा बताते हैं कोटा उत्तर दोनों ही पार्टियों के लिए बहुत ही अस्वंजस की स्थिति आ पर थी प्रत्याशी तैयार थे लेकिन फैसला मोहर लगने की बात थी कोटा उत्तर सीट पर टककर शांती दारिवाल और प्रलाद गुंजल पता था कि ये दोनों ही उत्रेंगे लेकिन देर लगी दोनों के नाम अनाउंस होने में बेहद रोचक सीट है कोटा उत्तर अच्छा इसमें कुछ चीज़े हैं जो मैं जोड़ना चाहूँ शायद शांती दारिवाल मुक्यमंद्री अशोग एलोथ के कोटा से आए हैं और प्रलाद गुंजल को टिकट कैसे मिला इस उत्तर को ढूनने में वहां कई बड़े चैरों के नाम इर्दगिर्द घूंगते नसा है कई लोगों के कोटा से आ सकते हैं ठीक है लेकिन जो तस्वीर को साफ करेंगे वो दरसल ये वोटास हैं पोलिंग बूद 236 हैं पुरुष मदाता एक लाग 30,153 हैं महिला मदाता इस सीट पर एक लाग 25,449 हैं 13 ट्रांसजेंडर हैं कुल वोटास के अगर इस सीट पर बात की जाए तो 25,605 हैं जो कोटा में उत्तर ये देंगे कि वहाँ अगले विधाय कौन हो बिल्कुल लगातार काटे की टककर वाली सीट हम आपके सामने लेकर आ रहे हैं और आप खिमसर की बात करेंगे खिमसर पे किस की टककर है आपको बता दें हनुमान बेनिवाल और तेज़ पाल मिर्दा मैदान में हैं हनुमान बेनिवाल को शायद उनका जेकर उनके बारे में बात करना सबको बहुत अच्छे सा पता है लगातार चुनाओ प्रजार में काफी कुछ और चर्चित हो रहे हैं अच्छा एक और चीज़ है वो डांस के लिए लोग प्रिया हुए इस चुनाओ में और चाटा मारने के लिए लिए लोग प्रिया हुए अलंकि इस सीट पर कौन जीतेगा कौन हारेगा क्योंकि जब हनुमान वेनिवाल सांसत बने तो इस सीट पर नारायन वेनिवाल चुनाओ लड़ने लेकिन वो बूल सीट पर वापस आए और विदान सबस चुनाओ में वो मैदान में है और आजाद पार्टी के साथ चुनाओ पर नहीं है फ्रांस जेंडर रेसीट पर नहीं है कुल वोटर्स की बात करें तो दो लाग बैसी अजार चार सो पैंताली से और पॉलिंग बूत दो सो चौन सट इस पर बनाये गए इसके बाद बात करेंगे नागौर में टककर की नागौर विदान सबस सीट आपको बता दे डॉक्टर जोती मिर्धा और उनके सामने हिरेंदर मिर्धा का मुकाबला और आपको बता दे जोती मिर्धा भारते जंता कॉंग्रेस से भारते पार्टी में गई थी और उसके बा और सबसे मैटमून बात है कि भारते जनता पार्टी दसो सीटों पर कुछ कमाल करना चाहती थी और यही वज़ा थी कि जो जाट वोटर्स ये जाट बड़े नेताओं को अपने साथ साधना चाहती थी हालाकि इनके वोटर्स के संख्या आप से जो भी जीतेगा का जा रहा है जीतेगा तो मिर्दाई जीतेगा तो मिर्दाई ठीक है लेकिन वोटर्स कितने हैं वोटर्स जरा देके 149,947 पुरुश वोटर है महिला वोटर्स एक लाग 30,366 है ट्रांसजेंडरी सीट पर 5 है कुल वोटर्स यहाँ 2,17,318 है और कुल पोलिंग भूत यहाँ 243 बनाए ग यह भी एक बेहत वैत्पून सीट है नर्पत सिंग राजवी यहाँ पर टिकेट कटा पहले नर्पत सिंग राजवी का विद्यादर नगर से फिर उनको यहाँ पर बेजा गया तो चंदरबान आक्या का यहाँ से टिकेट कटा था और लेकिन बीच में आप एक कड़ी भूल क्ड़ी का अल था तो ऐसा कुछ नहीं किया सकता था इसलिए उनके सामने शुरिंदर सिंग जाडवत को मैदान में यहां से चिंद्रबान आक्या ने यहां चंदरबान और बीच में वो किसके साथ हैं वो तीन तारीक को पता चलेगा हैं कितने ये हम बता देते हैं पुरुष वोटर हैं 1,35,656 मैला वोटर इस सीट पर 1,34,446 त्रांग जेंडर हैं 3 कुल वोटर सिया हैं 2,70,105 और इस सीट पर पोलिंग भूत बनाये गए हैं 217 और देखिए इसके अलावा तिजारा जो आपको बता देंगी ये भी एक होट सीट रही है चर्चा में रही है पहले दिन से लेकर अब तक बाबा बालकनाथ जिनकों ये कहा जा रहा था कि वो बैरोड से चुनाओ लड़ सकते हैं वो मना करते आए और फिर तेजारा से उनको चुनाओ में उतारा गया अब कड़ा मुकाबला अचा रोचक बात ये है कि इमरान खान उससे पहले बसपा के लिए चुनाओ प्रचार कर रहे थे और फिर कॉंग्रेस से लंबे समय में संपर्क में थे बाद में इस तककर को और कड़ी बनाने के लिए इमरान खान को जोड़ा गया कॉंग्रेस के साथ और अब दोनों के ब पूरा पॉलराइजेशन करने की कोशिश की गई हम अपने वोटर्स को बताते वक्त कोई पॉलराइजेशन नहीं करेंगे अमधारें पुरुच वोटर यहां एक लाग 30,805 हैं महीला वोटर एक लाग 22,804 हैं ट्रांजेंडर यहां एक हैं पुल वोटर यहां दो लाग 61,60 हैं और पॉलिन भूत यहां बनाए गए हैं 207 अब देखे एक और मेट्पून सीट साच्वर जहां से कॉंगर्ष के मनत्री आते थे और साचर में उतारे गए जो सांसद है देव जी पटेλ अब देखें यह जो साचर की टक्कर है वो सियासी है आपको बतादें कि बीजेपी के देव जी पटेल सांसद यहां से चुणाम मुझे याद आए कि इस चुनाव में जो सबसे पहले गाड़ी तूटने की तस्वीर आई थी वो साचोर सीट से ही आई थी अब जरह वोटर्स को देख लेते हैं वोटर्स कितने हैं इस सीट पर साचोर में पुरुष वोटर्स है एकलाग सटासार साथ महिला वोटर्स है एकलाग एटालीस हजार एकसो सबतानवे ट्रांसजेंडर इस सीट पर शायद हमसे कुछ मिश्टेक हुई है इसको हम चेक तीन लाग पंद्राजार दोसो 69 और पोलिंग भूत हैं 321 इस सीट को जरा करेक्ट कीजिएगे इसमें ट्रांसजेंडर के संख्या चायद हम कौपी कर गए और इसलिए इसको बाद में एक बार फिर से आपको बताएंगे सीट पर ट्रांसजेंडर कितनी है और देखे अब एक और मैधपूम सीट जहां पे आमेर जैपूर इलाके की और देखे सबसे बड़ी बात है कि आमेर में डॉक्टर सतीश पूनिया पहले भी वो विदायक मां से रहे और इससे बड़ी बात है कि उप्रदेश अध्यक्ष रहे थे अब उनके सामने प्रशान चर्म, कुछ भी नया नहीं है लेकिल उमीदे कहीं न कहीं यहाँ से इस चुनाव से कुछ अलग तरीके किये है, प्रशान शर्मा पहले भी चुनाव बड़े थे, सतीश पूनिया लड़े थे, हालाठी ये माना जारा था कि सतीश पूनिया की सीट बदली जा सकती है, लेकि मारजन को बढ़ाया, गटाया जा सकता है इन वोटर्स को अपने पक्षमें करके पुरुष वोटर्स इस सीट पर है एक लाग इक्यावन हजार एकसो ग्यारा माईला वोटर है एक लाग अरतीस जार पैंतालीस ट्रांजेंडर यहां एक है कुल वोटास यहाँ 2,89,517 हैं और इस सीट पर पोलिंग बूत जो बनाए गए हैं वो बनाए गए हैं तो आप करते हैं उन सीटों की जहां कांटे की टक्कर नहीं बलकि होट सीट है और शुरुबात करते हैं सर्दार पुरा सीट से जहां मुक्यमंतरी अशोग गहलो पनाव महिंदर सिंगरा ठोड के बीच में मुकाबला है अलकि इस सीट पर जब आप जाएंगे इस सीट के इतिहास पर जाएंगे तो फिर आपको एहसास होगा कि यहां बीजेपी बार-बार केंडिडेट को बदलती है बिल्कुल उसी अंदाज में जैसे जालरा पाटन के अंदर केंडिडेट कॉंग्रिस बदलती है वहीं आपको अब बताते हैं कि यहां वोटर्स कितने हैं वोटर्स की संक्या क्या है इस सरा देखिए सरदार पुरा में अगर पुरुष वोटर्स की बात की जाए तो 1,31,131 है जबकि महिला वोटर्स की बात की जाए तो 1,26,049 है ट्रांजेंडर इस सेट पर 21 है जबकि अगर कुल वोटर्स की बात की जाए तो 2,57,191 वोटर है ये दरसल वोगा खड़ा है जिसमें से मान कर चलिए जहां तक मुझे लगता है कि 1,80,000 से शायद हो सकते है 2,00,000 के आसपास वोट यहाँ पड़े लेकिन वो यहाँ तै कर देंगे और लगबर तस्वीरें यहाँ पर तै ही होती है बिल्कुल सरदारपुरा के वोटर्स की तस्वीरें आपको बता रहे हैं पोलिंग डूट विजेंदर, 225 पोलिंग डूट जी, जालरा पाटन को ज़रा देखते हैं क्योंकि जालरा पाटन दूसरी होट सीट है अधिती यहाँ मुकावला किस-किस के बीच में है अलांकि वहाँ कितना इससे फर्क पड़ता है कि मुकावला किस के बीच में एक अलग सवाल है लेकिन यहाँ बीजेपी से पूर मुक्यमंत्री वस्तुना राज्य को मैदान में उतारा गया है जबकि कॉंग्रेस के रामलाल चोहान यहाँ मैदान में है लेकिन यहां वोटर कितने हैं? इसको एक बार जरा देख लेते हैं देखे वोटर अब तक आएं, देखे लिए जालावार पार्टन के वोटर्स विजेद्र, 298 टोटल पोलिंग बूथ हैं, बाकी वोटर्स, पुरुष, महिला, ट्रांजेंडर, कुल वोटर्स बिल्कुल अगर पुरुष, मद्दादा की बात की जाए, तो 1,5,590 वोटर्स हैं, जबकि महिला वोटर्स की बात की जाए, तो 1,46,216 हैं इस seat पर 4 transgender हैं, जबकि अगर कुल मद्धाता की बात की जाए, कुल वोटास की बात की जाए, तो 297,810 इस seat पर कुल वोटास है, हम इसमें से कितने वोटकास्ट करने जाएंगे, हम तो यही कहेंगे कि 100 पीज़ी चाहिए, और इस महापर में अपनी बड़ी भूमिका को निभाइए, वहीं नादवारा seat पर टक्कर है, डॉक्टर सीपी जोशी, कॉंग्रेस के विश्व राज सिंग मेवार, बीजेपी से चुनाव मैदान में हैं, यानी सीपी जोशी वर्सेज, विश्व राज सिंग मेवार, और ये भारतिय जद्धा पार्टी में भी शामिल हुए थे, और उसके बाद दोनों के बीच के टक्कर है, अब इनके मविश्व का पैसला ये करेंगे, क्योंकि इस सीट पर कुल वोटर्स की बाद करें, दोलाक अर्टीस हजार पांसो उन्तीस हैं, उनमें से पुरुश एक लाग बाइस हजार चार्सों उन्तालिस हैं, मईला वोटर्स की बाद करें, तो एक लाग 16,082 हैं, इस सीट पर आठ ट्रांसजेंडर हैं, और कुल पोलिंग बूट जो इस सीट पर हैं, वो 237 पोलिंग बूट बनाए गए हैं. टॉक बहुत होट सीट रही है, खास सौर पर 2018 से विजय इंदर, इसे टॉक में जो कड़ी टककर है, सचन पाइलट के सामने, BJP से अजीत सिंग मैता, पिशली बार, युनूस खांते जो इस बार इंडिपेंडनेंट लड़ रहे हैं, लेकिन इस बार, अजीत सिंग मैता कहते हैं, पूरी RSS, अजीत सिंग मैता को चुनाओं में, जिताने, लड़ाने, तमाम चीज़ों के लड़ जाती है, वोटर, और 2013 से 2018 तक, अजीत मैता यहां से विधायक रहे भी चुके हैं, चलिए लेकिन यहां का, वोटर कितना हैं, य सीट पर प्रांसजेंडर चार हैं, और यह वो पॉलिंग भूत है, जहां से यह सब वोट करके अपने प्रत्याशी को विधासभा में उंग्चा देंगे, और एक और होट सीट तारनगर का जिक्र करेंगे, तारनगर जहां से राजेंद्र सिंग राठोर और नरेंद्र बु लेकिन इन दोनों की किस्मत का फैसला कौन करेगा, यह वोटरस हम आपको बताते हैं, कि जो किस्मत का फैसला करेंगे, पोलिंग भूत 299 जिनके जरिये फैसला होगा, कुल वोटरस यहां 3,5,300, 32 है उनमें से अगर पुरुश वोटर की बात करें तो, 1,60,416 है, मैला वोट वोटरस 1,44,913 हैं, इस सेट पर 3 ट्रांसजेंडर हैं, और यह दरसल तारणगर के वोटरस जो नरेंद्र वुडानिया या फिर राजेंद्र आठो, जिसको भी चाहेंगे, जिताकर विधानसभा फैसे और अब जब इतनी टककर वाली होट सीटों की बात करें, तो लक्षमंगर यह चूट नहीं सकता, क्योंकि यहां से कॉंगरस के प्रदेश अध्यक्ष गोवन सिंग डुटासरा और सामने सुभाश महरिया में एक कड़ा मुकाबला नजर आ रहा है, जाए एक तरफ डीजे पर हमने गोवन सिंग डुटासरा को डांस करते देखा, तो वहीं बड़ा रोचक तरीका सुभाश मेरिया का भी रा, काटे की टककर है, अब इनका फैसला कौन करें? पुरुष मद दाता है, और एक लाग पैंतिस हजार एक सो सैंटीस महिला मद दाता है, ट्रांग जेंडर इस सेट पर नहीं है, जो भी परहसला होगा, वो दो सो असी बुतो पर दो लाग अठटार हजार एक सो चालीस वोटर हैं, जो करते हुए नजर आएगे, बिलकुल औ कॉंग्रेस के सीता राम अगरवाल मैदान में उत्रे, बहुत पुराने सीता राम अगरवाल कॉंग्रेसी हैं, इसके अलावा भी जिस तरीके से उन्होंने काम किया, लेकिन क्योंकि बिद्यादर नगर भारते जंदा पार्टी के की सीट पानी जाती है, एक माना जाता है ल तो पैसला करेंगे, गुल वोटरस हैं, यह 3,4,649 भारी वरकम वोटरस हैं, 283 वोट पोलिंग बूद पर, वोट डाल सकते हैं, उन्हों में पुरुष मदाता की संख्या, 1,87,696 है है, जबकि महिला वोटरस यहां, 1,63,951 है, इस सीट पर दो ट्रांसजेंडर है, और और दूसरे राम के बंशज कहते हैं, बिल्कुल देगे, और यह तमाम वो सीटे हैं, जहां पे टक्कर है, अब जोटवारा, क्योंकि विद्या दर्टिंगर का जिकर आएगा, और यह वो सीटे हैं, जिस पर दोनों पार्टियों की राजनीती एकदम कुलकर सामने नजर आत आखरी नाम उतारा, और सबसे पहला नाम राजवार्दन सिंग्राटोर का बीजेपी की पहली लिस्ट में आया था, सांसद है, और अब विदान सबा का चुनाव लड़ रहे हैं, इनकी किस्मत का फैसला कौन करेंगे, इनकी किस्मत का फैसला मुझे लगता है, आश्यू सि पॉलिंग सुर्पुरा को भी जो इस मैदान में लाए हैं, दोड में लाएंगे या नहीं लाएंगे या जिताएंगे हराएंगे, वो ये दर असला आखड़ा है, पॉलिंग बूत यहां पर 360 हैं, आप जरा वोटर्स की संख्या देखिए, वोटर्स हैं, चार लाख 2673 है, एक ट्रांसजेंडर है, और भारी भरकम बोटस और भारी भरकम चेहरे, एक और जबर्दस सीथ की चर्चा करते हैं सवाई मादूपुर, और जब सवाई मादूपुर पर फर्स्ट इंडिया ने फ्लैश किया, ब्रेक किया कि यहां से सांसद किरोडी मीना लड़ेंग पाइलट से लेका रशोग गैलोट तक कि खेमे का, बेराल आज इन दोनों की सीथ पे आशा मीना भी कड़ी है, शायद उन्होंने गणे दोनों का ही बिगार दिया है, या कह सकते हैं कि मीना साब का बिगरता नजर आ रहा है, लेकिन फिर भी इनका फैसला कौन करेगा, वोटस कितने हैं, सबाइ मादोपुर में वोटस हैं 1,35,773 पुरुष और महिला वोटस हैं 1,20,551 ट्रांसजेंडर 5 हैं, कुल वोटस 2,56,339 हैं और पोलिंग बूत यहां बनाई है 242 इन दो चेहरों के साथ एक चेहरा और जोड़िये आशा मीना का, क्योंकि इन दो चेहर और इस समय तीनों की नबस काफी तेज होंगी, एक और रोचक सीट पर आपको पूरा आखड़ा बताते हैं, कोटा उत्तर, दोनों ही पार्टियों के लिए बहुत ही अस्वंजस की स्थिति यहां पर थी, प्रत्याशी तैयार थे, लेकिन फैसला मोहर लगने की बात थी, को लेकिन देर लगी, दोनों के नाम अनाउंस होने में बेहत रोचक सीट है, कोटा उत्तर, अचा इसमें कुछ चीज़े हैं जो मैं जोड़ना चाहूं, शायद शांती धारिवाल मुक्यमंतरी अशोग एलोट के कोटा से आए हैं, और प्रलाद गुंजल को टिकट कैसे मिला, इस उत्तर को ढूनने में, वहां कई बड़े चैरों के नाम इर्दगर्द घूंगते रहे हैं, कई लोगों के कोटा से आ सकते हैं, ठीक है, लेकिन जो तस्वीर को साफ करेंगे, वो दरसल ये वोटास हैं, पॉलिंग बूद 236 हैं, पुरुष मदाता 1,30,153 हैं, महिला मद जाता इस सीट पर 1,25,449 हैं, 13 ट्रांसजेंडर हैं, कुल वोटास के अगर इस सीट पर बात की जाए तो 2,55,605 हैं, जो कोटा में उत्तर ये देंगे कि वहां अगले विधाय कौन हो, बिल्कुल लगातार काटे की टक्कर वाली सीट हम आपके सामने लेकर आ रहे हैं, और अब खिमसर की बात करेंगे, खिमसर पे, किस की टक्कर है आपको बता दें, हनुमान बेनिवाल और तेजपाल मिर्दा मैदान में हैं, हनुमान बेनिवाल को शायद उनका जेकर, उनके बारे में बात करना, सबको बहुत अच्छे सा पता है, लगातार चुनाओ प्रजार मे काफी कुछ और चर्चित वो रहे हैं, लेकिन बेहत मैत्पून सीट है, सांसद आरेलपी के एकलोते, उसके बार, तमाम तरीके की कहानी, लेकिन फिलाल, हनुमान बेनिवाल के साथ, तेजपाल मिर्दा मैदान में उतरे हैं, अच्छा, एक और चीज़ है, वो डांस के लापस आए, और विदान सबस चुनाओं में, वो मैदान में है, और आजाद पार्टी के साथ गड़बंदन करके मैदान में है, और वहां की इर्दगेर्थ की अगर बात करें, तो उस सीट पे इंपक्ट भी, और दूसरी सीटों पे आरेलपी का इंपक्ट देखने को मिल स चार सो पैंतालीस और पॉलिंग बूत, दो सो चौन सट इस पर बनाए गए, इसके बाद बात करेंगे, नागोर में टककर की, नागोर विदान सबस चीट, आपको बता दे, डॉक्टर जोती मिर्धा और उनके सामने हिरेंदर मिर्धा का मुकाबला, और आपको बता दे, ज से ये सीट अभीबु नैमान या मुसलिम कोटे से आते हैं, अब इस बार वो इंडिपेंडनेंट लड़ रहे हैं, इससे यहां के समीकरन बहुत कुछ होंगे, और सबसे मैधमून बात है कि भारते जंता पार्टी दसो सीटों पर कुछ कमाल करना चाती थी, और यही वज़ वोटर है, महिला वोटर से 1,30,366 है, ट्रांसजेंडरी सीट पर पांच है, कुल वोटर से यहां 2,17,318 है और कुल पोलिंग भूट यहां 243 बनाए गए अगली सीट का रूख करते हैं, चितोर गण, यह भी एक बेहत बैत्पून सीट है, नर्पत सिंग राजवी, यहां पर टिकेट कटा पहले नर्पत सिंग राजवी का विद्यादर नगर से, फिर उनको यहां पर बेजा गया, तो चंदरबान आक्या का यहां से टिकेट कटा लेकिन बीच में आप एक कड़ी भूल कई बयान, वो बयान बहुत इंटरस्टिंग था जो इन्हों ने दिया था, बिल्कुल, और यह पहले लड़ चुके हैं, नर्पत सिंग राजवी, चितोर से चुना लड़ चुके हैं, यही वज़े थी कि इस पर सोचा गया, और फिर भेरो सिंग शिखावजी का, जैसे कहते हैं, सो साल जन्ग सताबदी का साल था, तो ऐसा कुछ नहीं किया जा सकता था, इसलिए उनके सामने सुरिंदर सिंग जाडवत को मैदान में, सुरिंदर सिंग जाडवत भी आखरी की सुचियों में नाम आया, क्योंकि और भी विकल जैकिन आखिर कार्ट टकर कौन दे सकता है, सुरिंदर सिंग जाडवत को मैदान में रहूंगा, इन सब के बीच में मुकाबले में, चंदरवान आक्या कितना रहेंगे, वो तो परिणाम बताएंगे, लेकिन जो वोटास हैं, वो किस के साथ हैं, वो तीन तारीक को पता चल महिला वोटारी सीट पर एक लाग 34,446, फ्रांक जेंडर हैं तीन, कुल वोटास यहां हैं 2,70,105 और इस सीट पर पोलिंग भूद बनाए गए हैं, 297 और देखिए, इसके अलावा तिजारा, जो आपको बता देंगी, ये भी एक होट सीट रही है, चर्चा में रही है, पहले दिन से लेकर अब तक, बाबा बालक नाथ, जिनको इले कहा जा रहा था कि वो बैरोड से चुनाओ लड़ सकते हैं, वो मना करते आएं, और फिर ति तककर को और कड़ी बनाने के लिए, इमरान खान को जोड़ा गया कॉंग्रेस के साथ, और अब दोनों के बीच में कड़ा मुकाबल, और सीधा-सीधा पॉलराइजेशन वाला यहाँ पर, इन्होंने एक बयान दिया था बाब बालक नाथ ने, कि ये कोई कॉंग्रेस-BJP क मैच नहीं है, भारत-पाकिसान का मैच. अब देखे, एक और मैच पुन सीट साचोर, जहां से कॉंग्रेस के मंतरी आते थे, और साचोर में उतारे गए, जो सांसद है, देव जी पटेल. अब देखे, ये जो साचोर की तक्कर है, वो सियासी है, आपको बता दें कि बीजेपी के देव जी पटेल सांसद यहां से चुनाम उतारे गए, और कॉंग्रेस के सुक्राम भुष्णोई. मंतरी हैं, और कहा जारा था, एंटी इंकमेंसी तमाम चीजें, लेकिन आखिर कार इन को उतारा गया, तमाम और नाम थे, लेकिन अब टक्कर काटे की, क्योंकि यहां पर भी बारते जन्ता पार्टी के नाराज जो लोग हैं, वो मैदान में हैं, बिठाने की कोशिश तमाम हुई, लेकिन ऐसे में फिलाल वोटर्स क्या ते करेंगे, आप बताएंगे, बिल्कुल अदीती नाराजगी का जिकर किया, तो मुझे यादा है कि इस चुनाव में जो सबसे पहले गारी तूटने की तस्वीर आई थी, वो साचोर सीट से ही आई थी, अब ज़रा वोटर्स को देख लेते हैं, वोटर्स कितने हैं, इस सीट पर साचोर में पुरुष वोटर्स है, एक लाग सट सट हाजार साथ, महिला वोटर्स से एक लाग 48,197, ट्रांसजेंडर इस सीट पर, शायद हम से कुछ मिस्टेक हुई है, इसको हम चेक करेंगे, कुल वोटर्स यहाँ है, इस सीट को जरा करेक्ट कीजिगे, इसमें ट्रांसजेंडर के संख्या, शायद हम कॉपी कर गए हैं और इसलिए, इसको बाद में एक बार फिर से आपको बताएंगे, इस सीट पर ट्रांसजेंडर कितनी है। अब उनके सामने प्रशांद शर्मा, कुछ भी नया नहीं है, लेकिन उमीदे कहीं न कहीं यहां से इस चुनाव से कुछ अलग तरीके किये हैं। जा सकता हैं इन वोटर्स को अपने पक्ष में करके। पुरुष वोटर्स इस सीट पर है एक लाग एक्क्यावन अजार एकसो ग्यारा, मैला वोटर है एक लाग अरतीस अजार पैंतालिस, ट्रांसजेंडर यहां एक है, कुल वोटर्स यहां दो लाग नवासी अजार पांसो सत्रा हैं। और इस सीट पर पॉलिंग बोट जो बनाए गए हैं, वो बनाए गए हैं, तो आप करते हैं उन सीटों की जहां कांटे की टक्कर नहीं, बलकि होट सीट है। और शुरुबात करते हैं सरदार पुरा सीट से जहां, मुक्यमंतरी अश्योग गहलोत, पनाव, महिंदर सिंग्रा ठोड के बीच में, मुकाबला है, अलंकि इस सीट पर, जब आप जाएंगे इस सीट के इतिहास पर जाएंगे, तो फिर आपको एहसास होगा कि यहां बीज वोटरस कितनी हैं? वोटरस की संख्या क्या यह जब कि अगर कुल वोटरस की बात की जाएं, यह दर असल बूहा कड़ा है, जिस में से मानकर चलिए, जहां तक मुझे लगता है कि एक लाग असी असार से शायद हो सकते हैं दू लाग के आसपास वोट यहाँ पड़े लेकिन वो यहाँ तै कर देंगे और लगबर तस्वीरें यहाँ पर तै ही होते हैं बिल्कुल सरदारपुरा के वोटर्स की तस्वीरें आपको बता रहे हैं पोलिंग डूट विजेंदर दोसो पच्छस पोलिंग डूट जी जालरा पाटन को ज़रा देखते हैं क्योंकि जालरा पाटन दूसरी होट सीट है अधिती यहाँ मुकाबला किस-किस के बीच में है अलांकि वहाँ कितना इससे फर्क पड़ता है कि मुकाबला किस के बीच में एक अलग सवाल है लकिन यहाँ बीजेपी से पूर मुख्यमंत्री वस्तुना राज्ये को मैदान में उतारा गया है जबकि कॉंग्रेस के रामलाल चोहान यहाँ मैदान में है लेकिन यहाँ वोटर कितने है इसको एक बार जरा देख लेते हैं वोटर जब तक आएं देख लिजे जालावार पार्टन के वोटर विजेद्र 298 टोटल पोलिंग बूट हैं बाकी वोटर्स पुरुष महिला ट्रांजेंडर कुल वोटर्स बिल्कुल अगर पुरुष मदाता की बात की जाए तो 51,590 वोटर्स हैं जबकि महिला वोटर्स की बात की जाए तो 41,216 हैं इस seat पर चार ट्रांसजेंडर हैं, जबकि अगर कुल मदाता की बात की जाए, कुल वोटास की बात की जाए, तो 297810 इस seat पर कुल वोटास हैं, अब इसमें से कितने वोट कास्ट करने जाएंगे, हम तो यही कहेंगे कि 100 पीजी जाहिए और इस महापर में अपनी बड़ी भू अब इस सेट पर कुल वोटास की बात करें, दोला कर तीस सार पांसों तीस हैं, उनमें से पुरुष एक लाग बाइस सार चार्ट सों तालिस हैं, महिला वोटास की बात करें तो एक लाग 16,082 हैं, इस seat पर आठ ट्रांसजेंडर हैं, और कुल पोलिंग बूत जो इस seat पर है वो 237 स्कॉलिंग बूत बनाए गए हैं, तॉक बहुत होट सीट रही है, खास सौर पर 2018 से विजय इंदर, इसे टॉक में जो कड़ी टककर है, सचन पालेट के सामने, बीज़ेप्ती से अजीत सिंग मैता, पिशली बार, यूनुस कांते जो इस बार इंडिपेंडनेंट हैं भी चुके हैं, चलिए लेकिन यहां का वोटर कितना हैं, यह हम आपको बता रहे हैं, पॉलिंग बूत इसमें 250 हैं अधीती, कुल वोटर से यहां 2,52,888 हैं, उनमें से अगर पुरुष्ट वोटर के बात करें तो 1,29,445 हैं, जबकि महिला वोटर से 1,23,389 हैं, इस करेंगे तारा नगर, जहां से राजेंद्र सिंह राठोड और नरेंद्र बुडानिया का मुकाबला हैं, तारा नगर सीट, जैसे 2008 में हुआ था, फ्लिप ठीक वैसे इस बार हुआ, लेकिन तारा नगर सीट पर काफी टककर हैं, माला चारों लगाता राजेंद्र राठोड अपरा चुडाओ प्रचार वहाँ पर कर रहे हैं, अला कि पूरे सीकर और शिखावटी बेल्ट पर उनका इंपैक्ट रहता है, लेकिन भई, नरेंद्र बुडानिया को भारतियन तार पाटीन उतार है, लेकिन इन दोनों की किस्मत का फैसला कौन करेगा, ये विजेंद्र ये वोटरस हम आपको बताते हैं कि जो किस्मत का फैसला करेंगे, पोलिंग बूद 299 जिनके जरिये फैसला होगा, कुल वोटरस यहां 3,5,332 हैं, उनमें से अगर पुरुश वोटर की बात करें तो 1,60,416 हैं, मैला वोटरस 1,44,913 हैं, इस एट पर 3 ट्रांसजेंडर हैं, और ये दरसल तारा नगर के वोटरस जो नरेंद्र वुडानिया या फिर राजेंद्र आठो जिसको भी चाहेंगे जिताकर विजहांसभा भेसें, और अब जब इतनी टक्कर वाली होट सीटों की बात करें तो लक्ष्मनगर ये चूट नहीं सकता, क्योंकि यहां से कॉंग करते देखा, तो वहीं बड़ा रोचक तरीका सुभाश मेरिया का विरा, काटे की टक्कर है, अब इनका फैसला कॉल करेंद्र दोनों के बीचे में मुकाबले हो चुके हैं, दोनों जानते हैं कि किस तरीके किस सियासाद एक दूसरे के खिलाब उनको करनी है, लेकिन ये दर लाग 35,137 महीला मद दाता है, ट्रांजेंडर इस सेट पर नहीं है, जो भी परसला होगा, वो 288,140 वोटर हैं, जो करते हुए नजर आएगे बिद्यादर नगर, जब पहली लिस्ट बार दिन तब पार्टी है आई थी, तो विद्यादर नगर उसके बाद तक भी चड़्चा में रहा था, और विद्यादर नगर से बात करेंगे, दिया कुमारी, सांसाथ दिया कुमारी को यहाँ पर उतारा गया, और उसके सामने अगरवाल मैदान में उत्रे बहुत पुराने सीताराम अगरवाल कॉंग्रेसी हैं इसके अलावा भी जिस तरीके से उन्होंने काम किया लेकिन क्योंकि विद्यादर नगर भारतेशनता पाटी के की सीट पानी जाती है एक माना जाता है लंबे समय से उनके साथी तो यहां पर गुल वोटरस हैं यहां 3,4,649 भारी भरकम वोटरस हैं 283 वोट पोलिंग बूद पर वोट डाल सकते हैं उनमें पुरुष मद्दाता की संख्या 1,67,696 है जबकि महिला वोटरस यहां 1,63,951 है इस सीट पर दो ट्रांसजेंडर है और विद्यादर नगर में सीता राम अग पर दो टकर है अब जोटवाड़ा क्योंकि विद्या दटंगर का जिकर आएगा और यह वोट पर दोनों पार्टियों की राजशनीती एकदम कुल कर सामने नजर आती है जोटवाड़ा सीट का कड़ा मुकाबला राजवर्दन सिंह राटोर काबिनेट मंत्री रह चुके है सांसद है और उनके सामने अभिशेक चौधरी मैदान है अभिशेक चौधरी को जब उतारा तो ऐसा लग रहा था कहीं न कहीं कॉंगरेस बहुत आखरी नाम उतारा और सबसे पहला नाम राजवर्दन सिंह राटोर का बीज़पी की पहली लिस्ट में आया था सांसद है और अब विदान सबा का चुनाव लड़ रहे हैं इनकी किस्मत का फैसला कौन करें इनकी किस्मत का फैसला मुझे लगता है आशू सिंह सुरपुरा करेगा बिल्कुल और उस पे सबकी नजर है और उस पे दोनों ही पार्टियों के साथ साथ जिस तरह का अनालिसिस चल रहा है और शायद लग रहा है आपकी नजर उस पटे की हुए बिल्कुल लेकिन वोटर सचाहिए है कि आशू सिंह सुरपुरा को भी जो इस मैदान में लाए हैं दोड में लाएंगे या नहीं लाएंगे जिताएंगे हराएंगे वो ये दरसला अकड़ा है पोलिंग बूत यहां जबर तीन सो साथ हैं आप जरा वोटर्स की संख्या देखिए वोटर्स हैं चार लाख अटाइस हजार सरसक यह शायद उस विधायसभा सीट में से एक जाएंगे सबसे ज्यादा वोटर हैं दो लाख वाइस हजार तीन सो तिरानवे पुरुष वोटर हैं उसमें महिला सवाई मादोपुर और जब सवाई मादोपुर पर फर्स्ट इंडिया ने फ्लैश किया ब्रेक किया कि यहां से सांसद किरोडी मीना लड़ेंगे तो फोन का अंबार जैसे लग गया था तो आपको बता दें कि किरोडी लाल मीना राजसभा सांसद उनको यहां से उतारा गय शायद उन्होंने गड़े दोनों का ही बिगार दिया है या कह सकते हैं कि मिला साप का बिगड़ता नजर आ रहा है लेकिन फिर भी इनका फैसला कौन करेगा विजे इनका फैसला वोटर्स करेंगे और वोटर्स कितने हैं सभाई मादोपुर में वोटर्स हैं 1,35,753 पुरुष और महिला वोटर्स हैं 1,20,551 ट्रांसजेंडर 5 हैं कुल वोटर्स 2,56,329 हैं और पोलिंग बूत यहां बनाई है 242 इन दो चेहरों के साथ एक चेहरा और जोड़िये आशा मीना का क्योंकि इन दो चेहरों को जिताने हराने अफिर आशा मीना खुद भावनाओं के साथ खुद को भुनाने में कितनी काम्याब होगी ये वो आखड़ा है जो सस्वीर को साथ है और इस समय तीनों की नब्स काफी तेज होंगी एक और रोचक सीट पर आपको पूरा आखड़ा बताते हैं कोटा उत्तर दोनों ही पार्टियों के लिए बहुत ही अस्वंजस की स्थिति आ पर थी प्रत्याशी तैयार थे लेकिन फैसला मोहर लगने की बात थी कोटा उत्तर सीट पर टककर शांती दारिवाल और प्रलाद गुंजल पता था कि ये दोनों ही उत्रेंगे लेकिन देर लगी दोनों के नाम नाउंस होने में बेहद रोचक सीट है कोटा उत्तर अच्छा इसमें कुछ चीज़े हैं जो मैं जोड़ना चाहूं शायद शांती दारिवाल मुक्यमंतरी अशोग एलोत के कोटा से आए हैं और प्रालाद गुंजल को टिकट कैसे मिला इस उत्तर को ढूंडने में वहां कई बड़े चैरों के नाम इर्दगिर्द घूंगते नसा हैं काई लोगों के कोटा से आ सकते हैं ठीक है लेकिन जो तस्वीर को साफ करेंगे वो दरसल ये वोटास हैं पोलिंग बूद 236 हैं पुरुष मदाता 130,153 है महिला मदाता इस उत्तर पर 125,449 है 13 ट्रांसजेंडर हैं कुल वोटास के अगर इस सीट पर बात की जाए तो 25,605 हैं जो कोटा में उत्तर ये देंगे कि वहां अगले विधाय कौन हो बिल्कुल लगातार काटे की टककर वाली सीट हम आपके सामने लेकर आ रहे हैं और आप खिमसर की बात करेंगे खिमसर पे किस की टककर है आपको बता दें हनुमान बेनिवाल और तेज़ पाल मिर्दा मैदान में है हनुमान, बेनिवाल, खुशायद, उनका जेकर, उनके बारे में बात करना, सबको बहुत अच्छे सा पता है, लगातार चुनाओ प्रजार में काफी कुछ और चर्चित वो रहे हैं, लेकिन बेहत मैट्पून सीट है, सांसद आरेलपी के एकलौते, उसके बार तमाम तरीके क कानी, लेकिन फिलाल हनुमान बेनिवाल के साथ, तेज, पाल, मिर्दा मैदान में उतरे, अच्छा, एक और चीज़ है, वो डांस के लिए भी लोग प्रिय हुए इस चुनाओ में, और चाटा मारने के लिए लोग प्रिय हुए, लगकि इस सीट पर कौन जीतेगा, कोन हारे और वहां की इर्दगेर्थ की अगर बात करें तो उस सीट पे इंपक्ट भी और दूसरी सीटों पे RLP का इंपक्ट देखने को मिल सकते हैं ठीक है लेकिन इनके किसमत का प्रासला कौन करेगा वोटर्स जरा देख लेते हैं इसके बाद बात करेंगे नागोर में टककर की नागोर विधानसबा सीट आपको बता दे डॉक्टर जोती मिर्धा और उनके सामने हिरेंदर मिर्धा का मुकाबला और आपको बता दे जोती मिर्दा भारते जन्ता कॉंग्रेस से भारते जन्ता पार्टी में गई थी और उसके बाद खेरंदर मिर्दा का मुकाबला वैसे ही कह रहे थे कि अल्प संक्या यहाँ पर लड़ाए जाने से यह तमाम चीज़ थी जरच वोटर्स ये जरच बड़े मेटाओं को अपने साथ साधना चाती थी कहलाकि इनके वोटर्स के संक्या आपक है जीतेगा तु मिर्दा ही जीतेगा तो मिर्दा ही ठीक है लेकिन वोटर्स कितने हैं वोटर्स जरा देके 149,947 परूष वोटर है महिला वोटर्स 130,366 हैं अगली सीट का रूख करते हैं चितोरगन ये भी एक बेहत बैद्पून सीट है नर्पत सिंग राजवी यहाँ पर टिकेट कटा पहले नर्पत सिंग राजवी का विद्यादरणगर से फिर उनको यहाँ पर बेजा गया तो चंदरबान आख्या का यहाँ से टिकेट कटा था लेकिन बीच में आप एक कड़ी भूल गए बयान, वो बयान बहुत इंटरस्टिंग था जो इन्हों ने दिया था इसलिए उनके सामने सुरेंदर सिंग जाडवत को मैदान में, सुरेंदर सिंग जाडवत भी आखरी की सुचियों में नाव आया, जैसे यहां से चंदर्वानाक्या ने टाय कर लिया कि नहीं, जनता की वह तरफ से मैदान में रहूँगा, साब के भी बीच में मुकाबले में, चंद्रबान आक्या कितना रहेंगे वो तो परिणाम बताएंगे लेकिन जो वोटास हैं वो किसके साथ हैं वो तीन तारीक को पता चलेगा हैं कितने ये हम बता देते हैं पुरुष वोटर हैं 1,35,656, महिला वोटर इस सीट पर 1,34,446, ट्रांच जेंडर हैं 3, कुल वोटास यहां है 2,70,105 और इस सीट पर पोलिंग भूद बनाए गए हैं 217. और देखिए इसके अलावा तिजारा जो आपको बता देंगी ये भी एक होट सीट रही है चर्चा में रही है पहले जिन से लेकर अब तक बाबा बालक नाथ जिनको लिए कहा जा रहा था कि वो बैरोर से चुनाओ लड़ सकते हैं वो मना करते आए और फिर तिजारा से उनको तककर को और कड़ी बनाने के लिए इमरान खान को जोड़ा गया कॉंग्रेस के साथ और अब दोनों के बीच में कड़ा मुकाबल है और सीधा सीधा पॉलराइजेशन वाला यहाँ पर इन्होंने एक बयान दिया था बाब बालक नाथ ने कि ये कोई कॉंग्रेस बीज़प यहां 138,805 हैं महिला वोटस 128,804 हैं ट्रांजेंडर यहां एक हैं और पॉलिन भूत यहां बनाएगे हैं 207 अब देगे एक और मेटपून सीट साचोर जहां से कॉंग्रेस के मंतरी आते थे और साचोर में उतारे गए जो सांसद है देवजी पटेल अब देखें ये जो साचोर की जो तक्कर है वो सियासी है आपको बता दें कि बीजेपी के देव जी पटेल सांसद यहां से चुनाम उतारे गए और कॉंग्रेस के सुक्राम उच्णोई मंतरी हैं और कहा जारा था एंटी इंकमेंसी तमाम चीजे लेकिन आखिर कार इनको उतारा गया तमाम और नाम थे लेकिन अब टक्कर काटे की क्योंकि यहां पर भी बारते जन्ता पार्टी के नाराज जो लोग हैं वो मैदान में हैं बिठाने की कोशिश तमाम चीजे हुई लेकिन ऐसे में फिलाल वोटर्स क्या तैय करेंगे आप बताई बिल्कुल अधीती नाराजगी का जिकर किया तो मुझे यादा है कि इस चुनाओं में जो सबसे पहले गाड़ी तूटने की तस्वीर आई थी वो साचोर सीट से ही आई थी अब ज़रा वोटर्स को देख लेते हैं वोटर्स कितने इस सीट पर साचोर में पुरुष वोटर्स है एकलाग 67,007 महिला वोटर्स है एकलाग 48,197 ट्रांसजेंडर इस सीट पर शायद हम से कुछ मिस्टेक हुई है इसको हम चेक करेंगे कुल वोटर्स यहाँ तीन लाग 15 1269 और पोलिंग भूत है 321 इस सीट को ज़रा करेक्ट कीजिएगे इसमें ट्रांसजेंडर के संख्या चायद हम कौपी कर गए है और इसलिए इसको बाद में एक बार फिर से आपको बताएंगे सीट पर ट्रांसजेंडर कितनी है और देखे अब एक और मैथपून सीट जापे आमेर जैपूर इलाके की और देखे सबसे बड़ी बात है कि आमेर में डॉक्टर सतीश पूनिया पहले भी वो विदायक मां से रहे और इससे बड़ी बात है कि वो प्रदेश अध्यक्ष रहे थे अब उनके सामने प्रशान प्रशान शर्मा कुछ भी नया नहीं है लेकिन उमीदे कहीं न कहीं यहां से इस चुनाओ से कुछ अलग तरीके किये हैं प्रशान शर्मा पहले भी चुनाओ लड़े थे सतीश पूनिया लड़े थे हालाकि यह माना जार था कि सतीश पूनिया की सीथ बदली जा सकती है ले सकता है इन वोटर्स को अपने पक्ष में करके पुरुष वोटर्स इस सेट पर है 1,51,111, 1,38,045, ट्रांजेंडर यहां एक हैं, कुल वोटर्स यहां 2,89,517 हैं और इस सेट पर पोलिंग बोत जो बनाए गए हैं वो बनाए गए हैं, तो आप करते हैं उन सेटों की जहां कां पुरा सीट से जहां मुक्यमंत्री अशोग गहलो पनाम महिंद्र सिंग्रा ठोड के बीच में मुकाबला है अलंकि इस सीट पर जब आप जाएंगे इस सीट के इतिहास पर जाएंगे तो फिर आपको एहसास होगा कि यहां बीजेपी बार-बार केंडिडेट को बदलती है यह बिलकुल उसी अंदाज में जैसे जालरा पाटन के अंदर केंडिडेट कोंग्रिस बदलती आई वहीं आपको अब बताते हैं कि यहां वोटर्स कितनी हैं वोटर्स की संक्या क्या है यह सरा देखिए सरदार पुरा में अगर पुरुष वोटर्स की बात की जाए तो एक लाग इकतीस अजार एक सो इकतीस हैं जबकि महिला वोटर्स की बात की जाए तो एक लाग चबीस अजार उन्तालिस हैं ट्रांसजेंडर इस सीट पर 21 हैं जबकि अगर कुल वोटास की बात की जाए तो 2,57,191 वोटार है ये दरसल बुगा खड़ा है जिसमें से मान कर चलिए जहां तक मुझे लगता है कि 1,80,000 से शायद हो सकते है 2,00 के आसपास वोट यहां पड़े लेकिन वो यहां तै कर और लगबर तस्वीरें यहां पर तै ही होती है बिलकुल सरदार पुरा के वोटास की तस्वीरें आपको बता रहे हैं पोलिंग डूत विजेंदर, 225 पोलिंग डूत जी जालरा पाटन को ज़रा देखते हैं क्योंकि जालरा पाटन दूसरी होट सीट है अधिती यहां मुक अंग्रेस के रामलाल चोहान यहां मैदान में है लेकिन यहां वोटा कितने हैं इसको एक बार ज़रा देख लेते हैं देखे वोटर्स अब तक आएं देख लिजे जालरा पाटन के वोटर्स विजेंदर, 298 टोटल पोलिंग बूत हैं बाकी वोटर्स पुरुष महिला ट्रांजेंडर कुल वोटर्स करने चाहेंगे हम तो यही कहेंगे कि सोफीजी चाहिए और इस महापर में अपनी बड़ी भूमिका को निभाइए वही नाद्वारा सीट पर टक्कर है डॉक्टर सीपी जोशी कॉंग्रेस के विश्व राद सिंग मेवार बीजेपी से चुनाव मैदान में है यानि सीपी पर कुल वोटर्स की बाद करें दो लाक तीस हजार पांसों तीस हैं उनमें से पुरुश एक लाग बाईस हजार चार्सों तालिस हैं महिला वोटर्स की बाद करें तो एक लाग 16,082 हैं इस सीट पर आठ ट्रांजेंडर है और कुल पोलिंग बूत जो इस सीट पर है वो 237 पॉलिंग बूत बनाए गए हैं तॉक बहुत हॉट सीट रही है खास सौर पर 2018 से विजय इंदर इसे टॉक में जो कड़ी टकर है सचन पालेट के सामने बीजबती से अजीत सिंग मैता पिशली बार युनुस खांते जो इस बार इंडिपेंडनेंट लड़ रहे हैं लेकिन इस बार अजीत सिंग मैता कहते हैं पूरी RSS अजीत सिंग मैता को चुनाओं में जिताने लड़ाने तमाम चीज़ों के लड़ जाती है वोटर और 2013 से 2018 तक अजीत मैता यहां से विधायक रहे भी चुके हैं चलिए लेकिन यहां का वोटर कितना हैं यह हम आपको बता रहे ह कुल वोटर से यहां 2,52,828 हैं उनमें से अगर पुरुष वोटर की बात करें तो 1,29,445 है जबकि महिला वोटर से 1,23,389 हैं इस सीट पर ट्रांस जेंडर चार हैं और यह वो पॉलिंग बूत है जहां से यह सब वोट करके अपने प्रत्याशी को विधा सभा में उंग्च सीट जैसे 2008 में हुआ था फ्लिप ठीक वैसे इस बार हुआ लेकिन तारा नगर सीट पर काफी टककर है माना चाराओ लगाता राजेंडा ठोड अपना चुडाओ प्रचार वहां पर कर रहे हैं अला कि पूरे सीकर शिखावटी बेल्ट पर उनका इंपैक्ट रहता है लेकि नरेंद्र बुडानिया को भारतियंता पाठीन उता रहे हैं लेकिन इन दोनों की किस्मत का फैसला कौन करेगा ये विजेंद्र आपको बताते हैं कि जो किस्मत का फैसला करेंगे पोलिंग बूद 299 जिनके जरिये फैसला होगा कुल वोटरस यहां 3,5,330 है उनमें से अग राजेंद्र बुडानिया या फिर राजेंद्र आठो जिसको भी चाहेंगे जिताकर विजहांसभा फैसला और अब जब इतनी टककर वाली होट सीटों की बात करें तो लक्षमंगर ये चूट नहीं सकता क्योंकि यहां से कॉंग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष गोवन देरिया काविरा काटे की टककर है अब इनका फैसला कॉल करेंद्र दोनों के बीचे में मुकाबले हो चुके हैं दोनों जानते हैं कि किस तरीक किस सियासा देख दूसरे के खलाब उनको करनी है लेकिन ये दरसल वो आंकड़ा है जो इनकी तस्वीर को विधासभा के अंदर पहुंचाएंगे या नहीं पहुंचाएंगे वैराल 288 पुल पॉलिंग वोट हैं जहां वोटर अपने वोट का इस्थमाल कर सकते हैं वोटर यहां 2,78,140 हैं उनमें से 1,43,003 पुरुश मत दाता हैं और 1,35,137 महिला मत दाता हैं ट्रांजेंडर इस सेट पर नहीं है जो भ पहली लिस्ट भारतें तब पार्टी के आई थी तो विद्यादर नगर उसके बाद तक भी चर्चा में रहा था और विद्यादर नगर से बात करेंगे दिया कुमारी सांसाथ दिया कुमारी को यहां पर उतारा गया और उनके सामने कॉंग्रेस के सीता राम अगरवाल मैद उनके साथ थी तो यहां पर दिया कुमारी और यह हाइलाइट है कि दिया कुमारी के सामने सीताराम अगरवाल दोनों की टक्कर है और लगातार चुना पुछार। इस सीताराम अगरवाल जाएंगे या दिया कुमारी जाएंगे और अधिती कमाल के बात यह है कि एक के नाम में सीताराम है और दूसरे राम के वंशज कहते हैं। कड़ा मुकाबला राजवर्दन सिंग राठोड कैबिनेट मंत्री रह चुके हैं सांसद है और उनके सामने अभिशेक चौधरी मैदान है। अभिशेक चौधरी को जब उतारा तो ऐसा लग रहा था कहीं न कहीं कॉंग्रेस बहुत आखरी नाम उतारा और सबसे पहला नाम राजवर्दन सिंग राठोड का बीज़पी की पहली लिस्ट में आया था। और अब विदान सबा का चुनाव लड़ रहे हैं इनकी किस्मत का फैसला कौन करेगा। आप जरा वोटर्स की संख्या देखिए वोटर्स हैं 4,28,060 यह शायद उस विदान सबा सीट में से एकजाएं सबसे ज्यादा वोटर हैं दो लाख 22,393 पुरुश वोटर हैं उसमें महिला वोटर दो लाख 5,673 हैं एक ट्रांसजेंडर है और भारी भरकम बोटस और भारी भरकम चेहरे। एक और जबरदस सीट की चर्चा करते हैं सवाई मादूपूर और जब सवाई मादूपूर पर फर्स्ट इंडिया ने फ्लैश किया ब्रेक किया कि यहां से सांसद किरोडी मीना लड़ेंगे तो फोन का अंबार जैसे लग गया था तो आपको बता दें कि किरोडी लाल मीना राजसबा सांसद उनको यहां से उतारा गया है और इनके सामने दानिश अबरार मुख्यमंत्री सलाकार रह चुके हैं दानिश अबरार का अपने आप रोज के किस्से हैं सचिन पाइलट से लेका रशोग गैलो तक कि खेमे का बेराल आज इन दोनों की सीर पे आशा मीना भ साथ सो तीहतर पुरुष और महिला वोटस हैं एक लाग बीस हजार पांसो एक्क्यावन ट्रांसजेंडर पांच हैं कुल वोटस दो लाग चपन हजार तींसो उनतीस हैं और पोलिंग बूत यहां बनाई है दो सो बैयालीस इन दो चेहरों के साथ एक चेहरा और जोड़िये आशा मीना का क्योंकि इन दो चेहरों को चिताने हराने और फिर आशा मीना खुद भावनाओं के साथ खुद को भुनाने में कितनी काम्याब होगी यह वो आँखड़ा है जो सस्वीर को साथ और इस समय तीनों की नब्स काफी तेज होंगी एक और रोचक सीट पर आपको पूरा आखड़ा बताते हैं कोटा उत्तर दोनों ही पार्टियों के लिए बहुत ही अस्वंजस की स्थिति याँ पर थी प्रत्याशी तैयार थे लेकिन फैसला मोहर लगने की बात थी कोटा उत्तर सीट पर टककर शांती दारिवाल और प्रल कोटा से आए हैं और प्रालाद गुंजल को टिकट कैसे मिला इस उत्तर को ढूनने में वहां कई बड़े चैरों के ना मिर्दगर्द घूंगते नसला है कई लोगों के कोटा से आ सकते हैं ठीक है लेकिन जो तस्वीर को साफ करेंगे वो दरसल ये बोटा से हैं पॉलिंग जिबू 236 हैं पुरुष मदाता एक लाग 30153 हैं महिला मदाता इस सीट पर एक लाग 25449 हैं तेरा ट्रांसजेंडर हैं कुल वोटर्स के अगर इस सीट पर बात की जाए तो दो लाग 55605 हैं जो कोटा में उत्तर ये देंगे कि वहां अगले विधायक कौन हो बिल्कुल लगातार काटे की टक्कर वाली सीट हम आपके सामने लेकर आ रहे हैं और आप खिमसर की बात करेंगे खिमसर पे किस की टक्कर है आपको बता दें हनुमान बेनिवाल और तेजपाल मिर्दा मैदान में है हनुमान बेनिवाल को शायद उनका जेकर उनके बारे में बात करना, सबको बहुत अच्छे सा पता है, लगातार चुनाओ प्रजार में काफी कुछ और चर्चित वो रहे हैं, लेकिन बेहत मैत्मून सीट है, सांसद आरेलपी के एकलोते, उसके बार तमाम तरीके की कहानी, लेकिन फिलाल हनुमान बेनिवाल के साथ तेज पाल मिर्द मैदान में उतरे हैं, अच्छा एक और चीज़ है, वो डांस के लिए भी लोग प्रिया हुए इस चुनाओ में, और चाटा मारने के लिए लोग प्रिया हुए, लांकि इस सीट पर कौन जीतेगा, कौन हारेगा, क्योंकि जब हनुमान बेनिवाल सांसद बनें, तो इस सीट पर आरलपी का इंपक्ट देखने को मिल सकती है, लेकिन इनके किसमत का पैसला कौन करेगा, वोटर्स ज़रा देख लेते हैं, पुरुष मदाता इस सीट पर एक लाग 47,609 है, महिला मदाता इक लाग 34,836 है, फ्रांस जेंडर इस सीट पर नहीं है, कुल वोटर्स की बात कर दॉक्टर जोती मिर्धा और उनके सामने हिरेंदर मिर्धा का मुकाबला, और आपको बता दें, जोती मिर्धा भारते जंता कॉंग्रेस से भारते जंता पार्टी में गई थी, और उसके बाद हिरेंदर मिर्धा का मुकाबला, वैसे ही कह रहे थे कि अलप संक्या यहाँ प पड़े नेताओं को अपने साथ साधना चाहती थी हालाकि इनके वोटर्स के संख्या आप सब्सक्राइब हालाकि इनमें से जो भी जीतेगा का जा रहा है जीतेगा तो मिर्दाई है जीतेगा तो मिर्दाई है ठीक है लेकिन वोटर्स कितने हैं अगली सीट का रूख करते हैं चितोड़ गड़ ये भी एक बेहत वैत्पून सीट है नर्पत सिंग राजवी यहां पर टिकेट कटा पहले नर्पत सिंग राजवी का विद्यादर नगर से फिरों को यहां पर बेजा गया नर्पत सिंग राजवी यही वज़े थी कि इस पर सोचा गया और फिर भैरो सिंग शिखावत जी का जिसे कहते हैं सौ साल जन्व सताबदी का साल था तो ऐसा कुछ नहीं किया जा सकता था इसलिए उनके सामने सुरिंदर सिंग जाडवत को मैदान में सुरिंदर सिंग जाडवत भी आखरी की सुचियों में नाम आया क्योंकि और भी विकल्प थे यागिन आखिर कार टक कर कौन दे सकता है सुरिंदर सिंग जाडवत को मैदान में रहूंगा इन सबके बीच में मुकाबले में चंदरवान आक्या कितना रहेंगे वो तो बता चलेगा हैं कितने ये हम बता देते हैं पूरुष वोटार हैं एक लाग 35,656 महिला वोटार इस सीट पर एक लाग 34,446 फ्रांक जेंडर हैं 3 कुल वोटास हैं 2,70,105 और इस सीट पर पोलिंग बूत बनाये गए हैं 277 और देखिए इसके अलावा तिजारा जो आपको बता देंगी ये भी एक होट सीट रही है चर्चा में रही है पहले दिन से लेकर अब तक बाबा बालकनाथ जिनको इले कहा जा रहा था कि वो बैरोड से चुनाओ लड़ सकते हैं वो मना करते आए और फिर तेजारा से उनको चुनाओ में उतारा गया खड़ा मुकाबला अचा रोचक बात यह है कि इम्रान खान उससे पहले बसपा के लिए चुनाओ प्रचार कर रहे थे और फिर कॉंग्रेस से लंबे समय में संपर्क में थे बाद में इस टककर को और बनाने के लिए इम्रान खान को जोड़ा गया कॉंग्रेस के साथ और अब दोनों के बीच में कड़ा मुकाबला और सीधा सीधा पॉलराइजेशन वाला यहाँ पर इन्होंने एक बयान दिया था बावालक नात ने कि यह कोई कॉंग्रेस बीज़पी का मैक्स नहीं है भार महिला वोटरस एक लाग बाईस अजार आठसो चौवन है फ्रांजेंडर यहाँ एक हैं कुल वोटरस यहाँ दो लाग एकसाट अजार चेसो साथ हैं और पोलिन भूत यहाँ बनाएगे हैं दो सो साथ अब देखे एक और मैधपून सीट साचोर जहां से कॉंग्रेस के मंतरी आते थे और साचोर में उतारे गए जो सांसद हैं देव जी पटेल अब देखे ये जो साचोर की तक्कर है वो सियासी है आपको बता दें कि बीजेपी के देव जी पटेल सांसद यहां से चुनाव उ सारे गए और कॉंग्रेस के सुक्राम विष्णोई मंतरी हैं और कहा जा रहा था एंटी इंकमेंसी तमाम चीजे लेकिन आखिरकार इनको उतारा गया तमाम और नाम थे लेकिन अब टक्कर काटे की क्योंकि यहां पर भी बारते जनता पार्टी के नाराज जो लोग हैं वो म वोटरस को देख लेते हैं वोटरस कितने हैं इस सीट पर साचोर में पुरुष वोटरस है 1,67,007 महिला वोटरस है 1,48,197 ट्रांसजेंडर इस सीट पर शायद हम से कुछ मिश्टेक हुई है इसको हम चेक करेंगे कुल वोटरस यहां 3,15,200 69 और पोलिंग भूत है 321 इस सीट पर ट्रांसजेंडर कितनी है साचे पुनिया की सीट बदली जा सकती है लेकिन ऐसा नहीं हुआ केवल राजेंदर सिंग राठोड की सीट बदली गई साथीष पुनिया का भी नाम था उंकी नहीं बदली गई आमेर सीट में खड़ा मुकावला साथीष पुनिया वरसें प्रसांथ शर्म जीतका मारजन इस सेट पर पिछली बार भी काफी खम था और उस मारजन को बढ़ाया घटाया जा सकता है इन वोटरस को अपने पक्ष में करके पुरुष वोटरस इस सेट पर एक लाग इकवन अजार एक्सो ग्यारा मईला वोटर है एक लाग अटीस अजार पैंतालिस ट्रांजेंडर यहां एकैं, कुल वोटरस यहां दो लाग नवासी अजार पांसो सत्रा है और इस सीट पर पोलिंग बूत जो बनाए गए है वो बनाए गए है तो आप करते हैं उन्हीं सीटों की जहां कांटे की टक्कर नहीं बल्कि होट सीट है और शुरुबात करते हैं सर्दार पुरा सीट से जहां मुक्यमंतरी अशोग गहलोग पनाव महिंदर सिंगराटोर के बीच में मुकाबला है अलकि इस सीट पर जब आप जाएंगे इस सीट के इतिहास पर जाएंगे तो फिर आपको एहसास होगा कि यहां बीजेपी बार बार केंडिडेट को बदलती है यह बिलकुल उसी अंदाज में जैसे जालरा पाटन के अंदर केंडिडेट कॉंग्रिस बदलती है वहीं आपको अब बताते हैं कि यहां वोटर्स कितनी हैं वोटर्स की संक्या क्या यह सरा दिखिए सरदार पुरा में अगर पुरूश वोटर्स की बात की जाए तो 13,131 हैं जबकि महिला वोटर्स की बात की जाए तो 1,26,049 हैं ट्रांजेंडर इस efficiency पर 21 हैं जबकि अगर कुल वोटर्स की बात की जाए तो 25,57,191 वोटर्ण है यह दरसल भूहा कड़ा है जिसमें से मानकर चलिए जहां तक मुझे लगता है कि 1,80,000 से शायद हो सकता है 2,00,000 के आसपास वोट यहां पड़े लेकिन वो यहां तै कर देंगे और लगबर तस्वीरें यहां पर तै ही होते हैं बिलकुल सरदारपुरा के वोटर्स की तस्वीरें आपको बता रहे हैं पोलिंग डूट विजेंदर, 225 पोलिंग डूट जी, जालरा पाटन को ज़रा देखते हैं क्योंकि जालरा पाटन दूसरी होट सीट है अधिती यहां मुकाबला किस-किस के बीच में है अलांकि वहां कितना इससे फर्क पड़ता है कि मुकाबला किस के बीच में एक अलग सवाल है लेकिन यहां बीजेपी से पूर मुख्यमंत्री वस्तुना राज्ये को मैदान में उतारा गया है जबकि कॉंग्रेस के रामलाल चोहान यहां मैदान में है, लेकिन यहां वोटर कितने हैं, इसको एक बार जरा देख लेते हैं जबकि वोटर्स अब तक आएं, देख लिए जालावार पार्टन के वोटर्स, विजेद्र, 298 टोटल पोलिंग बूट हैं, बाकि वोटर्स, पुरुष महिला, ट्रांजेंडर, कुल वोटर्स करने चाहेंगे, हम तो यही कहेंगे कि 100 पीस दी चाहिए, और इस महापर में अपनी बड़ी भूमिका को निभाइए, वहीं नाद्वारा सीट पर टकर है, डॉक्टर सीपी जोशी, कॉंग्रेस के विश्व राद सिंग मेवार, बीजेपी से चुनाव मैदान में हैं, यान कि इस सीट पर कुल वोटर्स की बाद करें, दोलाक 38,529 हैं, उनमें से पुरुष 1,22,449 हैं, महिला वोटर्स की बाद करें तो 1,16,82 हैं, इस सीट पर आठ ट्रांजेंडर हैं, और कुल पोलिंग बूट जो इस सीट पर हैं, वो 237 पोलिंग बूट बनाए गए हैं टॉक बहुत हॉट सीट रही है, खास सौट पर 2018 से विजय इंदर, इसे टॉक में जो कड़ी टककर है, सचन पालेट के सामने, बीज़प्ती से अजीत सिंग मैता, पिछली बार, युनूस कांते जो इस बार इंडिपेंडनेंट लड़ रहे हैं, लेकिन इस बार, अजीत सि मैता को चुनाओं में, जिताने, लड़ाने, तमाम चीज़ों के लड़ जाती है, वोटर्स को विधा सभा में उंचा देंगे, और एक और होट सीट तारणगर का जिक्र करेंगे, तारणगर जहां से राजेंद्र सिंग राठोड और नरेंद्र बुडानिया का मुकाबला है, तारणगर सीट जैसे 2008 में हुआ था, फ्लिप ठीक वैसे इस बार हुआ, लेकिन तो उन्हों की किस्मत का फैसला कौन करेगा? चाहेंगे जिताकर विजहां सभा भेसे! दोनों जानते हैं कि किस स्यासत एक दूसरे के खिलाप उनको करनी है, लेकिन ये दरसल वो आंकड़ा है जो इनकी तस्वीर को विदासभा के अंदर पहुंचाएंगे या नहीं पहुंचाएंगे! वेराल, 280 पुल पॉलिंग वोट हैं, जहां वोटर अपने वोट का इसमाल कर सकते हैं, वोटर यहां 2,78,140 हैं, उनमें से 1,43,003 पुरुश मद दाता हैं, और 1,35,137 मईला मद दाता हैं! ट्रांसजेंडर इस सेट पर नहीं है, जो भी पहसला होगा, वो 280 बुल्तो पर 2,78,140 वोटर हैं, जो करते हुए नजर आएंगे! बिल्कुल और विद्यादर नगर, जब पहली लिस्ट भार दिन तब पार्टी के आई थी, तो विद्यादर नगर उसके बाद तक भी चर्चा में रहा था, और विद्यादर नगर से बात करेंगे, दिया कुमारी, सांसाथ दिया कुमारी को यहां पर उतारा गया, और उनक कि विद्यादर नगर भारते जंदा पाटी के की सीट पानी जाती है एक माना जाता है लंबे समय से उनके साथ तो यहां पर दिया कुमारी और यह हाइलाइट है कि दिया कुमारी के सामने सीता राम अगरवाल दोनों की टक्कर है और लगातार चुना पुछार चाहिए और इस एक लाग सताथ हजार चेसो शियानवे है जबकि महिला वोटास यहां एक लाग तरेसट हजार नोसो इक्यामन है इस सीट पर दो ट्रांसजेंडर है और विद्यादर नगर में सीता राम अगरवाल जाएंगे या दिया कुमारी जाएंगे और अधिती कमाल के बात यह है कि एक के नाम में सीता राम है और दूसरे राम के बंशल्ज कहते हैं बिलकुल देगे और यह तमाम वो सीटे हैं जहां पे टक्कर है अब जोटवाला क्यूंकि विद्यादर नगर का जिकर आए तो जोटवाला का जिकर आएगा और यह वो सीटे हैं जिस पर दोनों ही पार्ट आखरी नाम उतारा और सबसे पहला नाम राजिवर्दन सिंग राटोर का बीज़पी की पहली लिस्ट में आया था सांसद है और अब विदान सभा का चुनाव लड़ रहे हैं इनकी किस्मत का फैसला कौन करें इनकी किस्मत का फैसला मुझे लगता है आश्यू सिंग सुरपुरा करेगा बिल्कुल और उस पे सब की नजर है और उस पे दोनों ही पार्टियों के साथ-साथ जिस तरह का अनायलिस से चल रहा है और शायद लग रहा है आपकी भी नजर उस पर टिकी हुए बिल्कुल लेकिन वोटर सचाई ही है कि आशियो सिंग सुर्पुरा को भी जो इस मैदान में लाए हैं दोड में लाएंगे या नहीं लाएंगे या जिताएंगे हराएंगे वो ये दरसल आखड़ा है पोलिंग बूत यहां पर 360 हैं आप जरा वोटर्स की संख्या देखिए व उसमें महिला वोटर 2,5,673 है एक ट्रांसजेंडर है और भारी भरकम बोटर्स और भारी भरकम चेहरे एक और जबरदस सीथ की चर्चा करते हैं सवाई मादूपुर और जब सवाई मादूपुर पर फर्स्ट इंडिया ने फ्लैश किया ब्रेक किया कि यहां से सांसद किरो का अपने आप रोज के किस्से हैं सचिन पाइलट से लेकर अशोग गैलोग तक के खेमे का बैराल आज इन दोनों की सीथ पे आशा मीना भी कड़ी है शायद उन्होंने गड़े दोनों का ही बिगार दिया है यह कह सकते हैं कि मीना साब का बिगरता नजर आ रहा है लेकिन फ प्रांस जेंडर पांच हैं कुल वोटस दो लाक चपन अजार तींसो उन्तीस हैं और पोलिंग बूत यहां बनाई है दो सो बैयालीस इन दो चेहरों के साथ एक चेहरा और जोड़िये आशा मीना का क्योंकि इन दो चेहरों को जिताने हराने या फिर आशा मीना खुद आते हैं कोटा उत्तर दोनों ही पार्टियों के लिए बहुत ही अस्वंजस की स्थिति आ पर थी प्रत्याशी तैयार थे लेकिन फैसला मोहर लगने की बात थी कोटा उत्तर सीट पर टककर शांती दारिवाल और प्रलाद गुंजल पता था कि यह दोनों ही उतरेंगे लेकि देर लगी दोनों के नाम अनाउंस होने में बेहत रोचक सीट है कोटा उत्तर अचा इसमें कुछ चीज़े हैं जो मैं जोड़ना चाहूं शायद शांती दारिवाल मुक्यमंत्री अशोग एलोत के कोटा से आए हैं और प्रलाद गुंजल को टिकट कैसे मिला इस उत्तर को धूनने में वहां कई बड़े चैरों के नाम इर्दगर्द घूंगते रसाल हैं लोगों के कोटा से आ सकते हैं ठीक है लेकिन जो तस्वीर को साफ करेंगे वो दरसल ये वोटास हैं पॉलिंग बूद 236 हैं पुरुष मदाता एक लाग तीस हजार 153 हैं महिला मदाता इस सी पर एक लाग 25,449 हैं तेरा ट्रांसजेंडर हैं कुल वोटास के अगर इस सीट पर बात की जाए तो दो लाग 55,605 हैं जो कोटा में उत्तर ये देंगे कि वहां अगले विधाय कौन हो बिल्कुल लगातार काटे की टक्कर वाली सीट हम आपके सामने लेकर आ रहे हैं और आप खिमसर की बात करेंगे खिमसर पे किस की टक्कर है आपको बता दें हनुमान बेनिवाल और तेजपाल मिर्दा मैदान में है हनुमान बेनिवाल खुशायद उनका जेकर उनके बारे म बात करना, सबको बहुत अच्छे सा पता है, लगातार चुनाओ प्रजार में काफी कुछ और चर्चित वो रहे हैं, लेकिन बेहत मैत्पून सीट है, सांसद आरेलपी के एकलोते, उसके बार तमाम तरीके की कहानी, लेकिन फिलाल हनुआन बेनिवाल के साथ तेज पाल और चाटा मारने के लिए लोग प्रियागा, अलंकि इस सीट पर कौन जीतेगा, कौन हारेगा, क्योंकि जब हनुआन बेनिवाल सांसद बने तो इस सीट पर नारायन बेनिवाल चुनाओ लड़ने लगे, लेकिन वो बूल सीट पर वापस आए, और विधान सबाद पुरुष मधाता इस सीट पर 1,47,609 है, महिला मधाता 1,34,836 है, फ्रांस जेंडर इस सीट पर नहीं है, कौल वोटर्स की बात करें तो 2,82,445 है, और पोलिंग बूत 264 इस पर बनाए गए इसके बाद बात करेंगे, नागोर में टककर की, नागोर विधान सबाद सीट आपको बता दे, डॉक्टर जोती मिर्धा और उनके सामने हिरेंदर मिर्धा का मुकाबला, और आपको बता दे, जोती मिर्धा भारते जनता कॉंग्रेस से भारते नता पाटी में गई थी, और उसके बाद हिरंदर मिर्दा का मुकाबला वैसे ही कह रहे थे कि अल्प संक्या यहाँ पर लड़ाए जाने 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 से तमाम चीज़ थी हलाकि इनके वोटर्स के संक्या आपसे पूचे है जो भी जीतेगा का जा रहा है जीतेगा तो मिर्दा ही जीतेगा तो मिर्दा ही ठीक है लेकिन वोटर्स कितने हैं वोटर्स जरा देके 149,947 पुरूश वोटर है मैला वोटर्स 13,366 है ट्रांसजेंडरी सीट पर 5 है कुल वो सीट है नर्पत सिंग राजवी यहां पर टिकेट कटा पहले नर्पत सिंग राजवी का विद्यादर नगर से फिर उनको यहां पर बेजा गया तो चंदरबान आक्या का यहां से टिकेट कटा था और लेकिन बीच में आप एक कड़ी भूल गए बयान वह बहुत सब्क बीच में चंद्रबान आक्या किस नहों रहेंगे वot tagen बताएंगे लेकि Hen जो वोटास हैं, वो किसके साथ हैं, वो तीन तारीक को पता चलेगा हैं कितने ये हम बता देते हैं, पुरुष वोटार हैं 1,35,656, मैला वोटारी सीट पर 1,34,446, फ्रांच जेंडर हैं 3, कुल वोटास यहां हैं 2,70,105, और इस सीट पर पोलिंग भूत बनाए गए हैं 217. पहले जिन से लेकर अब तक, बाबा बालक नाथ जिनको लेक कहा जा रहा था कि वो बहरोड से चुनाओ लड़ सकते हैं, वो मना करते आएं और फिर तेजारा से उनको चुनाओ में उतारा गया खड़ा मुकाबला, अचार रोचक बात यह हैं कि इम्रान खान उससे पहले ब पॉलराइजेशन वाला यहाँ पर, इन्होंने एक बयान दिया था बाब बालक नाथ ने, कि यह कोई कॉंग्रेस बीज़पी का मैच नहीं है, भारत पाकिस्तान का मैच लेकिन चलिए धर्चक देखे लेते हैं, जो फैसला करेंगे, और हम इसको क्योंकि यहाँ पूरा पॉलराइजेशन करने की कोशिश की गई, हम अपने वोटर्स को बताते हैं कोई पॉलराइजेशन नहीं करेंगे हम बदारें पॉरुष वोटर्स यहां 1,38,805 हैं, महीला वोटर्स 1,22,854 हैं, ट्रांस्जेंडर यहां 1 हैं, कुल वोटर्स यहां 2,61,660 हैं और पॉलिंग भूत यहां बनायेगे 207 देगे एक और मेतपून सीट साच्वर जहां से कॉंग्रेस के मंतरी आते थे और साच्वर में उतारे गए जो सांसद है देवजी पटेल अब देगे ये जो साच्वर की जो तक्कर है उस सियासी है आपको बता दें कि BJP के देव जी पटेल सालसद यहां से चुनाव में उतारे गए और कॉंग्रस के सुक्राम उच्णोई मंतरी हैं और कहा जा रहा था एंटी इंकम्मेंसी तमाम चीजें लेकिन आखिर कार इनको उतारा गया तमाम और नाम थे लेकिन अब तककर काटे की क्योंकि यहां पर भी बारते जन्ता पार्टी के नाराज जो लोग हैं वो मैदान में हैं बिठाने की कोशिश तमाम चीजें हुई लेकिन ऐसे में फिलाल वोटर्स क्या तैय करेंगे आप बताई बिल्कुल अदीती नाराजगी का जिक्र किया तो मुझे यादा है कि इस चुनाव में जो सबसे पहले गाड़ी तूटने की तस्वीर आई थी वो साचोर सीट से ही आई थी अब ज़रा वोटर्स को देख लेते हैं वोटर्स कितने इस सीट पर साचोर में पुरुष वोटर्स है एकलाग 67,007 महिला वोटर्स है एकलाग 48,197 ट्रांसजेंडर इस सीट पर शायद हम से कुछ मिश्टेक हुई है इसको हम चेक करेंगे कुल वोटर्स यहाँ तीन लाग और देखे अब एक और मैथपून सीट जापे आमेर जैपूर इलाके की और देखे सबसे बड़ी बात है कि आमेर में डॉक्टर सतीश पूनिया पहले भी वो विदायक मां से रहे और इससे बड़ी बात है कि वो प्रदेश अध्यक्ष रहे थे अब उनके सामने प्रशान शर्मा कोच भी नया नहीं है लेकिन उमीदे कही न यहां से इस चुनाओ और लड़ी तरीके की हैं प्रशान शर्मा पहले भी चुनाओ लड़े थे सतीश पूनिया लड़े थे हालाकि यह मानना जाहर था कि सतीश पूनिया की सीट बदली जा सकती है तेकिन ऐसा नहीं नटाया जा सकता है इन वोटर्स को अपने पक्षमे करके पूरुष वोटर्स इस सेट पर है 1,51,111, मैला वोटर है 1,38,045, ट्रांसजेंडर यहां एक हैं, कुल वोटर्स यहां 2,89,517 हैं और इस सेट पर पोलिंग बोत जो बनाए गए हैं वो बनाए गए हैं तो करते हैं उन सीटों की जहां कांटे की टक्कर नहीं बलकि होट सीट है और शुरुबात करते हैं सरदार पुरा सीट से जहां मुक्यमंत्री अशोग गहलोग पनाम महिंदर सिंग्रा ठोड के बीच में मुकाबला है अलंकि इस सीट पर जब आप जाएंगे इस सीट के इतिहास पर जाएंगे तो फिर आपको एहसास होगा कि यहां बीजेपी बार-बार केंडिडेट को बदलती आई है बिलकुल उसी अंदाज में जैसे जालरा पाटन के अंदर केंडिडेट कॉंग्रिस बदलती आई वहीं आपको अब बताते हैं कि यहां वोटर्स कितने हैं वोटर्स की संख्या क्या जहां तक मुझे लगता है कि 1,80,000 से शायद हो सकता है 2,00 के आसपास वोट यहां पड़े लेकिन वो यहां तै कर देंगे और लगबर तस्वीरें यहां पर तै ही होती है बिल्कुल सरदारपुरा के वोटर्स की तस्वीरें आपको बता रहे हैं पोलिंग बूट विजेंदर, 225 पोलिंग बूट जी, जालरा पाटन को ज़रा देखते हैं क्योंकि जालरा पाटन दूसरी होट सीट है अधिती यहां मुकावला किस-किस के बीच में है अलांकि वहां कितना इस से फर्क पड़ता है कि मुकावला किस के बीच में एक अलग सवाल है लेकिन यहां बीजेपी से पूर मुख्यमंत्री वस्तुना राज्ये को मैदान में उतारा गया है जबकि कॉंग्रेस के रामलाल चोहान यहां मैदान में हैं लेकिन यहां वोटर कितने हैं इसको एक बार ज़रा देख लेते हैं जबकि वोटर्स अब तक आएं देख लिए जालावार पार्टन के वोटर्स विजेद्र 298 टोटल पोलिंग बूट हैं बाकि वोटर्स पुरुष महिला ट्रांजेंडर कुल वोटर्स बिल्कुल अगर पुरुष मदाता की बात की जाए तो एकलाग 45,590 वोटर्स हैं जबकि से कितने वोट कास्ट करने जाएंगे हम तो यही कहेंगे कि सोफीज जी जाहिए और इस महापर में अपनी बड़ी भूमिका को निभाईए वही नादवारा सीट पर टक्कर है डॉक्टर सीपी जोशी कॉंग्रेस के विश्व राद सिंग मेवार बीज़पी से चुनाव मैदान में है यानि सीपी जोशी वर्सेज विश्व राद सिंग मेवार और ये भारतिय जद्धा पार्टी में अभी शामिल हुए थे और उस सीट पर आठ ट्रांसजेंडर है और कुल पोलिंग बूत जो इस सीट पर है वो 237 पोलिंग बूत बनाए गए है टॉक बहुत हॉट सीट रही है खास सौट पर 2018 से विजय इंद्र इसे टॉक में जो कड़ी टकर है सचन पाइलट के सामने बीजेप्ती से अजीत सिंग मेता पिछली बार यूनुस खांते जो इस बार इंडिपेंडनेंट लड़ रहे हैं लेकिन इस बार अजीत सिंग मेता कहते हैं पूरी RSS अजीत सिंग मेता को चुनाओं में जिताने लड़ाने तमाम चीज़ों के लड़ जाती है वोटर और 2013 से 2018 तक अजीत मेता यहां से विधायक रहे भी चुके हैं चलिए लेकिन यहां का वोटर कितना है यह हम आपको बता रहे हैं पॉलिंग बूत इसमें 250 हैं अधीती कुल वोटर से यहां 2,52,828 हैं उनमें से अगर पुरुष वोटर के बात करें तो 1,29,445 हैं जबकि महिला वोटर से 1,23,389 हैं इस सीट पर फ्रांस जेंडर 4 हैं और यह वो पॉलिंग बूत है जहां से यह सब वोट करके अपने प्रत्याशी को विधा सभा में अंचा देंगे कौन करेगा यह वोटर से आपको बताते हैं कि जो किस्मत का फासला करेंगे पोलिंग बूत 299 जिनके जरिये फासला होगा कुल वोटर से यहां 3,5,332 हैं उनमें से अगर पुरुष वोटर की बात करें तो 1,60,416 हैं महिला वोटर से 1,44,913 हैं इस सीट पर 3 ट्रांस अंद्र बुडानिया या फिर राजेंद्र आठो जिसको भी चाहेंगे जिताकर विधान सभा भेसे और अब जब इतनी टककर वाली होट सीटों की बात करें तो लक्षमंगर यह चूट नहीं सकता क्योंकि यहां से कॉंग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष गोवन सिंग डुटासरा और सामने सुभाश महरिया में एक कड़ा मुकाबला नजर आ रहा है जाए एक तरफ डीजे पे हमने गोवन सिंग डुटासरा को डांस करते देखा तो वहीं बड़ा रोचक तरीका सुभाश मेरिया का भी राब काटे की टककर है अब इनका फैसला कॉल करें दोनों जानते हैं कि किस तरीके किस सियासत एक दूसरे के खिलाब उनको करनी है लेकिन ये दर असल वो आंकड़ा है जो इनकी तस्वीर को विधासभाग के अंदर पहुंचाएंगे या नहीं पहुंचाएंगे 17,140 वोटर हैं जो करते हुए नजर आएगे किस सीट पानी जाती है कि माना जाता है लंबे समय से उनके साथ थी तो यहां पर दिया कुमारी और ये हाइलाइट है कि दिया कुमारी के सामने सीता राम अगरवाल दोनों की टक्कर है और लगातार चुना पूचाएंगे और इस सीट का सर सिर्फ इस पर नहीं चितोड़गर में भी नजर आएगा बेराल यहां कितने वोटर्स हैं जो पैसला करेंगे गुल वोटर्स हैं यहां 3,41,649 भारी वरकम वोटर्स हैं 283 वोट पोलिंग बूट पर वोट डाल सकते हैं उनमें पुरुष मदाता की संख्या 1,67,696 है जबकि महिला वोटर्स यहां 1,63,951 है इस सीट पर दो ट्रांसजेंडर है और विद्यादर्नगर में सीता, सीताराम अगरवाल जाएंगे या दियाकुमारी जाएंगे और अधिती कमाल के बात यह है कि एक के नाम में सीताराम है और दूसरे राम के बंशज कहते हैं बिल्कुल देगे और ये तमाम वो सीटे हैं जहां पे टक्कर है अब जोटवाडा क्योंकि विद्या दटिंगर का जिखर आये तो जोटवाडा का जिखर आएगा और ये वो सीटे हैं जिस पर दोनों ही पार्टियों की राज़नीती एकदम कुल कर सामने नजर आती है आखरी नाम उतारा और सबसे पहला नाम राज़वर्दन सिंग्राटोर का बीज़पी की पहली लिस्ट में आये था सांसद है और अब विदान सभा का चुनाव लड़ रहे हैं इनकी किस्मत का फैसला कौन करें इनकी किस्मत का फैसला मुझे लगता है आश्यू सिंग सुर लाएंगे जिताएंगे हराएंगे वो ये दरसला अगड़ा है पोलिंग बूत यहां पर 360 हैं आप जरा वोटर्स की संख्या देखिए वोटर्स हैं चार लाख अटाइस हजार सरसक ये शायद उस विदान सभा सीट में से एकजा सबसे ज्यादा वोटर हैं दो लाख बाइस 5,393 पुरुष वोटर हैं उसमें महिला वोटर दो लाख 5,673 हैं एक ट्रांसजेंडर है और भारी भरकम वोटर्स और भारी भरकम चेहरे एक और जबर्दस सीट की चर्चा करते हैं सवाई मादूपूर और जब सवाई मादूपूर पर फरस्ट इंडिया ने फ्लैश किया ब्रेक किया कि यहां से सांसथ किरोडी मीना लड़ेंगे तो फोन का अंबार जैसे लग गया था तो आपको बता दे किरोडी लाल मीना राजसबास सांसथ उनको यहां से उतारा गया है और इनके सामने दानिश अब्रार मुक्किमंत्री सलाकार रह चूटे हैं, दानिश श्ते को क्या सकते हैं कि मीना साप का बिगरता नजार आ रहा है लेकिन फिर भी इनका फैसला कौन करेगा विजेंद इनका फैसला वोटस करें गैंगे और वोटस कितने हैं सबाई माधोपुर में वोटसे उसंद फैसन शार साथ सो तीज और पुरुश और महिला वोटस 42 इन दो चेहरों के साथ एक चेहरा और जोड़िए आशा मीना का क्योंकि इन दो चेहरों को चिताने हराने और फिर आशा मीना खुद भावनाओं के साथ खुद को भुनाने में कितनी कामियाब होगी यह वो आखड़ा है जो सस्वीर को साथब अरे समय तीनों की नब्स काफी तेज होंगी एक और रोचक सीट पर आपको पूरा आखड़ा बताते हैं कोटा उत्तर दोनों ही पार्टियों के लिए बहुत ही अस्वंजस की स्थिति आ पर थी प्रत्याशी तैयार थे लेकिन फैसला मोहर लगने की बात थी कोटा उत्तर सीट पर टककर शांती दारिवाल और प्रलाद गुंजल पता था कि ये दोनों ही उत्रेंगे लेकिन देर लगी दोनों के नाम नाउंसोने में बेहद रोचक सीट है कोटा उत्तर अच्छा इसमें कुछ चीज़े हैं जो मैं जोड़ना चाहूँ और प्रलाद गुंजल को टिकट कैसे मिला इस उत्तर को ढूनने में वहाँ कई बड़े चैरों के नाम इर्दगर्द घूंगते रसा हैं कई लोगों के कोटा से आ सकते हैं ठीक है लेकिन जो तस्वीर को साफ करेंगे वो दर असल ये बोटा से हैं पोलिंग बूद 236 हैं पुरुष मदाता 1,30,153 है महिला मदाता इस सीट पर 1,25,449 है 13 ट्रांसजेंडर हैं कुल वोटर्स के अगर इस सीट पर बात की जाए तो 2,55,605 हैं जो कोटा में उत्तर ये देंगे कि वहाँ अगले विधाय कौन हो बिल्कुल लगातार काटे की टक्कर वाली सीट हम आपके सामने लेकर आ रहे हैं और आप खिमसर की बात करेंगे खिमसर पे किस की टक्कर है आपको बता दें हनुमान, बेनीवाल और तेजपाल मिर्दा मैदान में है हनुमान, बेनिवाल, खुशायद, उनका जेकर, उनके बारे में बात करना, सबको बहुत अच्छे सा पता है, लगातार चुनाओ प्रजार में काफी कुछ और चर्चित वो रहे हैं, लेकिन बेहत मैट्पून सीट है, 700 RLP के एकलोते, उसके बार तमाम तरीके की कहानी, लेकि फिलाल, हनुमान बेनिवाल के साथ, तेज, पाल, मिर्दा, मैदान में उतरे, अच्छा, एक और चीज़ है, वो डांस के लिए भी लोग प्रिय हुए इस चुनाओ में, और चाटा मारने के लिए लोग प्रिय हुए, लाटने के लिए लोग प्रिय हुए, अलंकि इस सीट पर कोन जीतेगा, कोन हारेगा, क्योंकि जब हनुमान बेनिवाल सांसत बने तो इस सीट पर नारायन बेनिवाल चुनाओ लड़ने लेकिन वो मूल सीट पर वापस आए, और विदान सबस चुनाओ में, वो मैदान में है, और आजाद पार्टी के साथ गड़बंदन करके मै और वहाँ की इर्दगिर्द की अगर बात करें तो उस सीट पर इंपक्ट भी और दूसरी सीटों पर आरलपी का इंपक्ट देखने को मिल सकते हैं, ठीक है, लेकिन इनके किसमत का वैसला कोन करेगा, वोटर्स जरा देख लेते हैं, पुरुष मधाता इस सीट पर एक लाग अगर विदानसबा सीट आपको बता दे, डॉक्टर जोती मिर्दा और उनके सामने हिरेंगर मिर्दा का मुकाबला, और आपको बता दे, जोती मिर्दा भारते जनता कॉंग्रेस से भारते नता पार्टी में गई थी, और उसके बाद हिरेंदर मिर्दा का मुकाबला, वैसे अब इस बार वो इंडिपेंडेंट लड़ रहे हैं इससे यहां के समीकरण बहुत कुछ होंगे और सबसे मैध्मून बात है कि भारते जन्ता पार्टी दसों सीटों पर कुछ कमाल करना चाहती ती और यही वज़ा थी कि जो जाट वोटर्स जाट बड़े नेताओं को अपने 24,947 पुरुश वोटर है महिला वोटर्स एक लाग 30,366 है ट्रांसजेंडरी सीट पर पांच है कुल वोटर्स यहां दो लाग 17,318 है और कुल पोलिंग भूत यहां 243 बनाए गए अगली सीट का रूख करते हैं चितोर गण यह भी एक बेहत वैत्पून सीट है नर्पत सिंग राजवी यहां पर टिकेट कटा पहले नर्पत सिंग राजवी का विद्यादर नगर से फिरों को यहां पर बेजा गया तो चंदरबान आक्या का यहां से टिकेट कटा था और बहुत इंटरस्टिंग था जो इन्हों ने दिया था बिलकुल और यह पहले लड़ चुके नर्पत सिंग राजवी चितोर से चुना लड़ चुके यही वज़े थी कि इस पर सोचा गया और फिर भेरो सिंग शेखावत जी का जिसे कहते हैं सौ साल जंग सताबदी का साल थ सभा करके कि हम कल तै करेंगे अगर कल दो बचे तक तै नहीं हुआ तो फिर हम तै कर लेंगे जैसे यहां से चंद्रबान आक्या ने तै कर लिया कि नहीं मैं जंता की तरफ से मैदान में रहूंगा इन सब के बीच में मुकाबले में चंद्रबान आक्या कितना रहेंगे वो तो परिणाम बताएंगे लेकिन जो वोटास हैं वो किसके साथ हैं वो तीन तारी को पता चलेगा हैं कितने ये हम बता देते हैं पुरुष वोटार हैं 1,35,656 मैला वोटार इस सीट पर 1,34,446 फ्रांग जेंडर हैं तीन कुल वोटास यहां है दो लाग सतर हजार एक सो पांच और इस सेट पर पोलिंग भूत बनाए गए हैं दो सो सततर और देखिए इसके अलावा तिजारा जो आपको बता देंगी ये भी एक होट सीट रही है चर्चा में रही है पहले दिन से लेकर अब तक बाबा बालकनाथ जिनकों लेक कहा जा रहा था कि वो बैरोड से चुनाओ लड़ सकते हैं वो मना करते आए और फिर तेजारा से उनको चुनाओ में उतारा गया खड़ा मुकाबला अचा रोचक बात यह है कि इमरान खान उससे पहले बसपा के लिए चुनाओ प्रचार कर रहे थे और फिर कॉंग्रेस से लंबे समय में संपर्क में थे बाद में इस तक्कर को और कड़ी बनाने के लिए इमरान खान को जोड़ा गया कॉंग्रेस के साथ और अब दोनों के बीच में कड़ा मुकाबला और सीधा सीधा पोलराइजेशन वाला यहाँ पर इन्होंने एक बयान दिया था बावारक नातने कि यह कोई कांग्रेस बीज़पी का मैच नहीं है भारत पाकिस्तान का मैच लेकिन चलिए दर्चक देख लेते हैं जो फैसला करेंगे और हम इसको क्योंकि यहाँ पूरा पोलराइजेशन करने की कोशिश की गई हम अपने वोटरस को बताते वक्त कोई पोलराइजेशन नहीं करेंगे अमधारें पोरुष वोटर यहां 1,38,805 हैं महिला वोटरस 1,22,854 हैं ट्रांजेंडर यहां 1 हैं पुल वोटरस यहां 2,61,660 हैं और पोलिन भूत यहां बनाएगे हैं 207 अब देखे एक और मैधपुन सीट साचोर जहां से कॉंग्रेस के मंतरी आते थे और साचोर में उतारे गए जो सांसद है देव जी पटेल अब देखे ये जो साचोर की जो तक्कर है वो सियासी है आपको बता दें कि बीजेपी के देव जी पटेल सांसद यहां से चुनाम उतारे गए और कॉंग्रेस के सुक्राम विश्णोई मंतरी हैं और कहा जा रहा था एंटी इंकमेंसी तमाम चीजे लेकिन आखिर कार इनको उतारा गया तमाम और नाम थे लेकिन अब टक्कर काटे की क्योंकि यहां पर भी बारते जन्ता पार्टी के नाराज जो लोग हैं वो मैदान में हैं बिठाने की कोशिश तमाम चीजे इस सीट पर साचोर में पुरुष वोटा से 1,67,007 महिला वोटा से 1,48,197 ट्रांसजेंडर इस सीट पर शायद हम से कुछ मिस्टेक हुई है इसको हम चेक करेंगे कुल वोटा से यहां 3,15,200 69 और पोलिंग भूत है 321 इस सीट को ज़रा करेक्ट कीजिगे इसमें ट्रांसज इगे अब एक और मैथपूंग सीट जापे आमेर जैपूर इलाके की और देखे सबसे बड़ी बात है कि आमेर में डॉक्टर सतीश पूनिया पहले भी वो विदायक महां से रहे और इससे बड़ी बात है कि प्रदेश अध्यक्ष रहे थे अब उनके सामने प्रशान शर्म लेकिन ऐसा नहीं हुआ केवल राजेंदर सिंग राठोड की सीट बदली गई सतीश पूनिया का भी नाम था उनकी नहीं बदली गई आमेर सीट में कड़ा मुकावला सतीश पूनिया वर्सेस प्रशान्थ शर्म जीतका मारजन इस सेट पर पिछली बार भी कापी कम था और 2517 हैं और इस सेट पर पोलिंग बोत जो बनाए गए हैं वो बनाए गए हैं तो सब्सक्राइब करते हैं उन सीटों की जहां कांटे की टकर नहीं बलकि होट सीट है और शुरुआत करते हैं सरदार पुरा सीट से जहां मुक्यमंत्री अशोग गहलोत पनाम महिंदर सिंग रा जिहास पर जाएंगे तो फिर आपको एहसास होगा कि यहां बीजेपी बार-बार केंडिडेट को बदलती है यह बिलकुल उसी अंदाज में जैसे जालरा पाटन के अंदर केंडिडेट कॉंग्रिस बदलती है वहीं आपको अब बताते हैं कि यहां वोटर्स कितने हैं 20,049 हैं ट्रांसजेंडर इस सीट पर 21 हैं जबकि अगर कुल वोटर्स की बात की जाए तो 2,57,191 वोटर है यह दर असल बुहा करा है जिसमें से मान कर चलिए जहां तक मुझे लगता है कि 1,80,000 से शायद हो सकते है 2,00,000 के आसपास वोट यहां पड़े लेकिन वो यहां त तस्वीरें यहां पर तैह ही होते हैं बिलकुल सरदार पुरा के वोटर्स की तस्वीरें आपको बता रहे हैं पोलिंग डूट विजेंदर 225 पोलिंग डूट जी जालरा पाटन को ज़रा देखते हैं क्योंकि जालरा पाटन दूसरी होट सीट है अधिती यहां मुकावला क किसके बीच में है ऑलांकि वहां कितना इसे फ़र्क पड़ता है कि मुकावला किसके बीच में एक अलग सवाल है लेकिन यहां बीजेपी से पूर मुक्चमंतरि वस्तुना राज्ये को मैदान में उतारा गया है जबकि कॉंग्रेस के रामलाल चोहान यहां मैदान में हैं ल पुरुष महिला ट्रांजेंडर कुल वोटर्स सीट पर टकर है, डॉक्टर सीपी जोशी कॉंग्रेस के विश्व राद सिंग मेवार, बीजेपी से चुनाव मैदान में है, यानि सीपी जोशी वर्सेज विश्व राद सिंग मेवार, और ये भारतिय जद्दा पार्टी में भी शामिल हुए थे और उसके बाद दोनों के ब 82 हैं, इस सीट पर 8 ट्रांसजेंडर हैं, और कुल पोलिंग बूट जो इस सीट पर है, वो 237 पोलिंग बूट बनाए गए हैं टॉक बहुत हॉट सीट रही है, खास सौट पर 2018 से विजय इंदर, इसे टॉक में जो कड़ी टककर है, सचन पाइलेट के सामने, BJP से अजीत सिंग मेता, पिशली बार, युनुस खांते जो इस बार इंडिपेडनेंट लड़ रहे हैं, लेकिन इस बार, अजीत सिंग मेता क चुनाओं में, जिताने, लड़ाने, तमाम चीजों के लड़ जाती है, वोटर्स विधा सभा में उंचा देंगे, और एक और होट सीट तारनगर का जिक्र करेंगे, तारनगर जहां से राजेंद्र सिंग राठोड और नरेंद्र बुडानिया का मुकाबला है, तारनगर सीट जैसे 2008 में हुआ था, फ्लिप ठीक वैसे इस बार हुआ, लेकिन तारनगर सीट पर काफी टककर है, माना चाहरा और लगाता राजेंद्रा ठोड अपना चुनाओ प्रचार वहाँ पर कर रहे है, अला कि पूरे सीकर और शिखावटी बेल्ट पर उनका इंपेक्ट रहता है, लेकिन नरेंद बुडानिया को भारतियन तार पाटीन होता रहा है, लेकिन इन एक लाग चाबालीस हजार नो सो तीरा हैं, इस सेट पर तीन ट्रांसजेंडर हैं, और ये दरसल तारनगर के वो वोटास जो नरेंद्र बुडानिया या फिर राजेंद्रा ठोड जिसको भी चाहेंगे जिताकर विजहांसभा है से और अब जब इतनी टककर वाली होट सीटों की बात करें तो लक्षमंगर ये चूट नहीं सकता क्योंकि यहां से कॉंग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष गोवन सिंग डुटासरा और सामने सुभाश महरिया में एक कड़ा मुकाबला नजर आ रहा है, जाए एक तरफ डीजे पर हमने गोवन सिंग डुटासरा को डांस करते देखा, तो वहीं बड़ा रोचक तरीका सुभाश मेरिया का भी रा, काटे की टककर है, अब इनका फैसला कॉल करें। पुरुष मत दाता है, और एक लाग पैंतिस हजार एक सो सैंटीस महिला मत दाता है, ट्रांजेंडर इस सेट पर नहीं है, जो भी फैसला होगा, वो दो सो असी बुतो पर दो लाग अठतर हजार एक सो चालीस वोटर हैं, जो करते हुए नजर आएगे। मैदान में उत्रे। बहुत पुराने सीताराम अगरवाल कॉंग्रेसी हैं, इसके अलावा भी जिस तरीके से उन्होंने काम किया, लेकिन क्योंकि विद्यादर नगर भारते जंदा पार्टी के की सीट पानी जाती है, एक माना जाता है लंबे समय से उनके साथी, तो यहां पर दिया कुमारी और यह हाइलाइट है कि दिया कुमारी के सामने सीताराम अगरवाल दोनों की टककर है और लगातार चुनापरचार। क्या मन है, इस सीट पर दो ट्रांसजेंडर है और विद्यादर नगर में सीता, सीताराम अगरवाल जाएंगे या दिया कुमारी जाएंगे और अधिती कमाल के बात यह है कि एक के नाम में सीताराम है और दूसरे राम के बंशज कहते हैं। राजवर्दन सिंग राठोड कैबिनेट मंत्री रह चुके हैं, सांसद हैं और उनके सामने अभिशेक चौदुरी मैदान हैं। अभिशेक चौदुरी को जब उतारा, तो ऐसा लग रहा था कहीं न कहीं कॉंग्रेस बहुत आखरी नाम उतारा और सबसे पहला नाम राजवर्दन सिंग राठोड का बीज़पी की पहली लिस्ट में आया था, सांसद हैं। और अब विदान सबा का चुनाव लड़ रहे हैं, इनकी किस्मत का फैसला कौन करें। जरा वोटर्स की संख्या देखिए, वोटर्स हैं, चार लाख अटाइस हजार सड़सट, ये शायद उस विदान सबा सीट में से एक हैं, सबसे ज्यादा वोटर हैं, दो लाख 22,393 पुरुष वोटर हैं, उसमें महिला वोटर दो लाख 5,673 हैं, एक ट्रांसजेंडर हैं, और भारी बरकम बोटस और भारी बरकम चेहरें, एक और जबरदस सीट की चर्चा करते हैं, सवाई मादुपूर। दोनों की सीट पे आशा मीना भी कड़ी हैं, शायद उन्होंने गड़े दोनों का ही बिगार दिया है, या कह सकते हैं कि मीना साब का बिगड़ता नजर आ रहा है, लेकिन फिर भी इनका फैसला कौन करेगा, विजेर। दोनों के साथ एक चेहरा और जोड़िये आशा मीना का, क्योंकि इन दो चेहरों को जिताने, हराने, या फिर आशा मीना खुद भावनाओं के साथ खुद को भुनाने में, कितनी काम्याब होगी, ये वो आँखड़ा है, जो सस्वीर को साब दोनों के लिए बहुत ही सामुहर लगने की बाद थी, कोटा उत्तर सीट पर टककर, शांती दारिवाल और प्रलाद गुंजल, पता था कि ये दोनों ही उतरेंगे, लेकिन देर लगी, दोनों के नामनाउंस होने में, बेहत रोचक सीट है, कोटा उत्तर, अच्छा, इसमें कुछ चीज़े हैं, जो म कोटा से आ सकते हैं, ठीक है, लेकिन जो तस्वीर को साफ करेंगे, वो दरसल ये वोटास हैं, पॉलिंग बूद 236 हैं, पुरुष मदाता 1,30,153 हैं, महिला मदाता इस सीट पर 1,25,449 हैं, 13 ट्रांसजेंडर हैं, कुल वोटास के अगर इस सीट पर बात की जाए, तो 2,55,60 305 हैं, जो कोटा में उत्तर ये देंगे कि वहां अगले विधायक कौन हो, बिल्कुल लगातार काटे की टक्कर वाली सीट हम आपके सामने लेकर आ रहे हैं, और आप खिमसर की बात करेंगे, खिमसर पे किस की टक्कर हैं आपको बता दें, हनुमान, बेनिवाल और तेजपा मिर्दा मैदान में हैं, हनुमान, बेनिवाल को शायद उनका जेकर, उनके बारे में बात करना, सबको बहुत अच्छे सा पता है, लगातार चुनाओ प्रजार में काफी कुछ और चर्चित वो रहे हैं, लेकिन बेहत मैद्पून सीट है, 700 RLP के एकलोते, उसके बार तमाम लेकि काहनी, लेकिन फिलाल, हनुमान बेनिवाल के साथ, तेज, पाल, मिर्दा मैदान में उतरें, अच्छा, एक और चीज़ है, वो डांस के लिए भी लोग प्रिये हुए इस चुनाओ में, और चाटा मारने के लिए लोग प्रिये हुए, दाटने के लिए भी हुए, दा बंदन करके मैदान में आए, और वहां की इर्दगिर्द की अगर बात करें तो उस सीट पे इंपक्ट भी और दूसरी सीटों पे आरल पी का इंपक्ट देखने को मिल सकते हैं, ठीक है, लेकिन इनके किसमत का पैसला कोन करेंगा, वोटर्स ज़रा देख लेते हैं, पुरु अगर में टककर की नागर विधानसबा सीट, आपको बता दे, डॉक्टर जोती मिर्दा और उनके सामने हिरेंदर मिर्दा का मुकाबला, और आपको बता दे, जोती मिर्दा भारते जनता कॉंग्रेस से भारते नता पार्टी में गई थी, और उसके बाद हिरेंदर मिर्दा आपका मुकाबला वैसे कह रहे थे कि अल्प संख्या यहां पर लड़ाए जाने से तमाम चीज़ थी यहां से यह सीट अब इस बार वो इंडिपेंडनेंट लड़ रहे हैं इसलिए यहां के समीकरण बहुत कुछ होंगे और सबसे मैकून बात है कि भारते जनता पार्टी दस जरादे के 1,49,947 पुरूश वोटर है महिला वोटर से 1,30,366 है ट्रांसजेंडरी सीट पर पांच है कुल वोटर से यहां 2,17,318 है और कुल पोलिंग भूट यहां 243 बनाए गए अगली सीट का रूख करते हैं चितोर गण यह भी एक बेहत बहत पून सीट है नरपत सिंग राजवी यहां पर टिकेट कटा पहले नरपत सिंग राजवी का विद्यादर नगर से फिर उनको यहां पर बेजा गया तो चंद्रवान आख्या कह यहां से टिकेट कटा था और बहुत इंटरस्टिंग था जो इन्हों ने दिया था बिल्कुल और यह पहले लड़ चुके हैं नरपत सिंग राजवी चितोर से चुना लड़ चुके हैं यही वज़े थी कि इस पर सोचा गया और फिर भेरो सिंग शेखावाजी का जिसे कहते हैं सौ साल जन सताबदी का स साल था तो ऐसा कुछ नहीं किया जा सकता था इसलिए उनके स्नाओं नेिव हम चाहर करेंगे अगर कल दो बजे तक स्थे नहीं हुआ तो फिर उतै कर लेंगी जयसे चंदरवान आक्या ने चाह कर लिया कि नहीं में जनता की तरफ से मैदान में रहूँगा इन सब के बीच में मुकाबले में चंदरवान आक्या कितना रहेंगे वो तो परिणाम बताएंगे लेकिन जो वोटास हैं वो किसके साथ हैं वो तीन तारीक को पता चलेगा हैं कितने ये हम बता देते हैं पुरुष वोटार हैं 1,35,656 महिला वोटारी सीट पर 1,34,446 फ्रांग जेंडर हैं तीन कुल वोटास यहां हैं 2,70,105 और इस सीट पर पोलिंग भूद बनाए गए हैं 277 और देखिए इसके अलावा तिजारा जो आपको बता देंगी ये भी एक होट सीट रही है चर्चा में रही है पहले दिन से लेकर अब तक बाबा बालकनाथ जिनको इलिए कहा जा रहा था कि वो बैरोड से चुनाओ लड़ सकते हैं वो मना करते आए और फिर तेजारा से उनको चुनाओ में उतारा गया अब कड़ा मुकाबला अचा रोचक बात यह है कि इमरान खान उससे पहले बसपा के लिए चुनाओ प्रचार कर रहे थे और फिर कॉंग्रेस से लंबे समय में संपर्क में थे बाद में इस तक्कर को और कड़ी बनाने के लिए इमरान खान को जोड़ा गया कॉंग्रेस के साथ और अब दोनों के बीच पर कड़ा मुकाबला और सीधा सीधा पॉलराइजेशन वाला यहाँ पर इन्होंने एक बयान देया था बाव बारक नातने कि यह कोई कॉई बीज़ेपी का मैच नहीं है भारत पाकिसान का मैच लेकिन चलिए दर्चक देखे लेते हैं जो फैसला करेंगे और हम इसको क्योंकि यहाँ पूरा पॉलराइजेशन करने की कोशिश की गई हम अपने वोटर्स को बताते वक्त कोई पॉलराइजेशन नहीं करें अमदारें पॉरुष वोटर यहाँ एकौट अर्टिस अजार आट सो पांच है महिला वोटर्स एक लागवाईश अजार आट सो चौवन है ट्रांजेंडर यहाँ एक है कुल वोटर्स यहाँ 2,6960 और पैलिंग बूत यहाँ बनाएगी हैं 207 अब देखे एक और मैत्पून सीट साचोर जहां से कॉंग्रेस के मंतरी आते थे और साचोर में उतारे गए जो सांसद है देव जी पटेल अब देखे ये जो साचोर की जो तक्कर है वो सियासी है आपको बता दें कि बीजेपी के देव जी पटेल सांसद यहां से चुनाव में उतारे गए और कॉंग्रेस के सुक्राम विश्णोई मंतरी है और कहा जा रहा था एंटी इंकमेंसी तमाम चीजे लेकिन आखिरकार इनको उतारा गया तमाम और नाम थे लेकिन अब टक्कर काटे की क्योंकि यहां पर भी बारते जन्ता पार्टी के नाराज जो लोग हैं वो मैदान में हैं बिठाने की कोशिश तमाम चीजे हुई लेकिन ऐसे में फिलाल वोटर्स क्या टे करेंगे आप बताएं बिल्कुल अदीती नाराजगी का जिक्र किया तो मुझे यादा है कि इस चुनाव में जो सबसे पहले गाड़ी तूटने की तस्वीर आई थी वो साचोर सीट से ही आई थी अब जरा वोटर्स को देख लेते हैं वोटर्स कितने हैं इस सीट पर साचोर में पुरुष वोटर्स है 1,667,007 महिला वोटर्स है 1,48,197 ट्रांसजेंडर इस सीट पर शायद हम से कुछ मिस्टेक हुई है इसको हम चेक करेंगे कुल वोटर्स यहाँ 3,15,200 69 और पोलिंग कीजिगे इसमें ट्रांसजेंडर के संख्या चायद हम कॉपी कर गए हैं और इसलिए इसको बाद में एक बार फिर से आपको बताएंगे सीट पर ट्रांसजेंडर कितनी है और देखे अब एक और मेटपून सीट जापे आमेर जैपूर इलाके की और देखे सबसे बड़ी बात है कि आमेर में डॉक्टर सतीश पूनिया पहले भी वो विदायक मां से रहे और इससे बड़ी बात है कि उप्रदेश अध्यक्ष रहे थे अब उनके सामने प्रशान श सतीश पूनिया की सीट बदली जा सकती है लेकिन ऐसा नहीं हुआ केवल राजेंदरू सिंग राठोड की सीट बदली गई बोटास यहां 2,89,517 हैं और इस सेट पर पोलिंग बोत जो बनाए गए हैं वो बनाए गए हैं तो आप करते हैं उन इस सीटों की जहां कांटे की टक्कर नहीं बलकि होट सीट है और शुरुबात करते हैं सरदार पुरा सीट से जहां मुक्यमंत्री अशुक गहलोथ बना महिं बार केंडिडेट को बदलती है यह बिलकुल उसी अंदाज में जैसे जालरा पाटन के अंदर केंडिडेट कॉंग्रिस बदलती है वहीं आपको अब बताते हैं कि यहां वोटर्स कितनी हैं वोटर्स की संक्या क्या यह सरदार देखिए सरदार पुरा में अगर पुरुष वोटर्स की बात की जाए तो 131,131 है जबकि महिला वोटर्स की बात की जाए तो 1,26,049 है ट्रांजेंडर इस सेट पर 21 है जबकि अगर कुल वोटर्स की बात की जाए तो 2,57,191 वोटर्स की बात की जाए तो 2,57,191 वोटर्स की बात की जिसमें से मानकर चलिए जहां तक मुझे लगता है कि एक लाग असी असार से शायद हो सकते है दू लाग के आसपास वोट यहां पड़े लेकिन वो यहां तै कर देंगे और लगबर तस्वीरें यहां पर तै ही होते हैं बिल्कुल सरदारपुरा के वोटर्स की तस्वीरें आपको बता रहे हैं पोलिंग डूट विजेंदर दोसो पच्चस पोलिंग डूट जी जालरा पाटन को ज़रा देखते हैं क्योंकि जालरा पाटन दूसरी होट सीट है अदिती यहां मुकावला किस किस के बीच में है अलांकि वहां कितना इस से फर्क पड़ता है कि मुकावला किस के बीच में एक अलग सवाल है लेकिन यहां बीजेपी से पूर मुख्यमंत्री वस्तुना राज्ये को मैदान में उतारा गया है जबकि कॉंग्रेस के रामलाल चोहान यहां मैदान में हैं लेकिन यहां वोटर कितने हैं इसको एक बार ज़रा देख लेते हैं जबकि वोटर्स अब तक आएं देख लिए जालावार पार्टन के वोटर्स विजेद्र 298 टोटल पोलिंग बूट हैं बाकि वोटर्स पुरुष महिला ट्रांजेंडर कुल वोटर्स बिल्कुल अगर पुरुष मदाता की बात की जाए तो एकलाग 45,590 वोटर्स हैं जबकि से कितने वोट कास्ट करने जाएंगे हम तो यही कहेंगे कि सोफीज जी जाहिए और इस महापर में अपनी बड़ी भूमिका को निभाईए वही नादवारा सीट पर टक्कर है डॉक्टर सीपी जोशी कॉंग्रेस के विश्व राद सिंग मेवार बीजेपी से चुनाव मैदान में है यानि सीपी जोशी वर्सेज विश्व राद सिंग मेवार और ये भारतिय जद्धा पार्टी में अभी शामिल हुए थे और उसक 12,082 हैं इस सीट पर आठ ट्रांजेंडर है और कुल पोलिंग बूत जो इस सीट पर है वो 237 पोलिंग बूत बनाए गए है तॉक बहुत हॉट सीट रही है खास सौट पर 2018 से विश्व इंद्र इसे टॉक में जो कड़ी टक्कर है सचन पालेट के सामने बीजेप्ती से अज चीजों के लड़ जाती है वोटर और 2013 से 2018 तक अजीत मैता है यहां से विधायक रहे भी चुके हैं चलिए लेकिन यहां का वोटर कितना है यह हम आपको बता रहे हैं पॉलिंग बूत इसमें 250 हैं अधीती कुल वोटर यहां 2,52,888 है उनमें से अगर पुरुष वोटर के ब इदा सभा में औंग्चा देंगे और एक और होट सीट तारणगर का जिक्र करेंगे तारणगर जहां से राजेंद्र सिंग राठोड और नरेंद्र बुडानिया का मुकाबला है तारणगर सीट जैसे 2008 में हुआ था फ्लिप ठीक वैसे इस बार हुआ लेकिन तारणगर किसमत का फैसला कौन करेगा ये वोटरस हम आपको बताते हैं कि जो किसमत का फैसला करेंगे पोलिंग बूथ 299 जिनके जरिये फैसला होगा कुल वोटरस यहां 3,5,332 हैं उनमें से अगर पुरुश वोटर की बात करें तो 1,60,416 हैं मैला वोटरस 1,44,913 हैं इस एट पर 3 ट् जरिये वोटरस जो नरेंद्र वुडानिया या फिर राजेंद्र आठो जिसको भी चाहेंगे जिताकर विजहांसभा फैसे और अब जब इतनी टककर वाली होट सीटों की बात करें तो लक्षमंगर यह चूट नहीं सकता क्योंकि यहां से कॉंग्रस के प्रदेश अध्यक्ष गोवन सिंग डुटासरा और सामने सुभाश महरिया में एक कड़ा मुकाबला नजर आ रहा है जाए एक तरफ डीजे पे हमने गोवन सिंग डुटासरा को डांस करते देखा तो वहीं बड़ा रोचक तरीका सुभाश मेरिया का विरा काटे की टककर है अब इनका फैसला कॉल करें दोनों जानते हैं कि किस तरीके कि सियासत एक दूसरे के खिलाप उनको करनी है लेकिन ये दरसल वो आंकड़ा है जो इनकी तस्वीर को विधासभाग के अंदर पहुंचाएंगे या नहीं पहुंचाएंगे 37,140 वोटर हैं जो करते हुए नजर आएगे लगातार चुना पूचाएंगे वोटर हैं जो पैसला करेंगे गुल वोटर हैं तीनलाक 41,649 भारी वरकम वोटर हैं 283 वोट पोलिंग बूद पर वोट डाल सकते हैं उनमें पुरुष मदाता की संख्या 1,67,696 है जबकि महिला वोटास यहां 1,63,951 है इस सीट पर दो ट्रांसजेंडर है और विध्या दरनगर में सीता राम अगरवाल जाएंगे या दिया कुमारी जाएंगे और अदिती कमाल के बात यह है कि एक के नाम में सीता राम है और दूसरे राम के वंशज कहते हैं बिलकुल देगे और यह तमाम वो सीटे हैं जहां पर टक्कर है अब जोटवारा क्यूंकि विध्या दरनगर का जिकर आए तो जोटवारा का जिकर आएगा और यह वो सीटे हैं जिस पर दोनों ही पार्टियों की राजशनीती एकदम कुल कर सामने नजर आती है जोटवारा सीट का कड़ा मुकाबला राजवर्दन सिंग राटोर कैबिनेट मंत्री रह चुके हैं सांसद हैं और उनके सामने अभिशेक चौदुरी मैदान है अभिशेक चौदुरी को जब उतारा तो ऐसा लग रहा था कहीं न कहीं कॉंग्रेस बहुत आखरी नाम उतारा और सबसे पहला नाम राजवर्दन सिंग राटोर का बीज़पी की पहली लिस्ट में आया था सांसद हैं और अब विदान सबा का चुनाव लड़ रहे हैं इनकी किस्मत का फैसला कौन करें इनकी किस्मत का फैसला मुझे लगता है आशू सिंग सुरपुरा करेगा बिल्कुल और उस पे सबकी नजर है और उस पे दोनों ही पार्टियों के साथ साथ जिस तरह का अनालिस से चल रहा और शायद लग रहा आपकी भी नजर उस पर टिकी हुए बिल्कुल लेकिन वोटा सचाहिए ही है कि आशू सिंग सुरपुरा को भी जो इस मैदान में लाए हैं दोड में लाएंगे या नहीं लाएंगे या जिताएंगे हराएंगे वो ये दरसल आगड़ा है पोलिंग बूत यहां पर 360 हैं आप ज़रा वोटास की संख्या देखिए वोटास हैं चार लाख 28,000 सरसक यह शायद उस विधायसभा सीट में से एकजाएंगे सबसे ज्यादा वोटार हैं दो लाख 22,393 पुरुश वोटार है उसमें महिला वोटार दो लाख 5,673 है एक ट्रांसजेंडर है और भारी भरकम वोटास और भारी भरकम चेहरे एक और जबरदस सीट की चर्चा करते हैं सवाई मादूपूर और जब सवाई मादूपूर पर फर्स्ट इंडिया ने फ्लैश किया ब्रेक किया कि यहां से सांसद किरोडी मीना लड़ेंगे तो फोन का अंबार जैसे लग गया था तो आपको बताते हैं कि किरोडी लाल मीना राजसबास सांसद उनको यहां से उतारा गया है और इनके सामने दानिश अब्राद मुक्किमंत्री सलाकार रह चुके हैं दानिश अब्राद का अपने आप रोज के किस्से हैं सचिन पाइलट से लेकर अशोग गैलोग तक के खेमे का बेराल आज इन दोनों की सीर पे आशा मीना भी कड़ी है शायद उन्होंने गणे दोनों का ही बिगार दिया है यह कह सकते हैं कि मीना साब का बिगरता नजर आ रहा है लेकिन फिर भी इनका फैसला कौन करेगा विजेर इनका फैसला वोटर्स करेंगे और वोटर्स कितने हैं सवाई मादोपुर में वोटर्स हैं 1,35,773 पुरुष और महिला वोटर्स हैं 1,20,551 ट्रांसजेंडर 5 हैं कुल वोटर्स 2,56,329 हैं और पोलिंग बूत यहां बनाई है 2,42 इन दो चेहरों के साथ एक चेहरा और जोड़िये आशा मीना का क्योंकि इन दो चेहरों को चिताने हराने या फिर आशा मीना खुद भावनाओं के साथ खुद को भुनाने में और कितनी काम्याब होगी यह वो आखड़ा है जो सस्वीर को साथ खुद अर इस समय तीनों की नब्स काफी तेज होगी एक और रोचक सीट पर आपको पूरा आखड़ा बताते हैं कोटा उत्तर दोनों ही पार्टियों के लिए बहुत ही अस्वंजस की स्थिति आ पर थी प्रत्याशी तैयार थे लेकिन फैसला मोहर लगने की बाद थी कोटा उत्तर सीट पर टककर शांती दारिवाल और प्रलाद गुंजल पता था कि ये दोनों ही उतरेंगे लेकिन देर लगी दोनों के नाम अनाउंस होने में बेहद रोचक सीट है कोटा उत्तर अच्छा इसमें कुछ चीज़े हैं जो मैं जोड़ना चाहूं शायद शांती दारिवाल मुक्यमंद्री अशोग एलोत के कोटा से आए हैं और प्रालाद गुंजल को टिकट कैसे मिला इस उत्तर को ढूनने में वहां कई बड़े चैरों के नाम इर्दगर्द घूंगते नसार हैं कई लोगों के कोटा से आ सकते हैं ठीक है लेकिन जो तस्वीर को साफ करेंगे वो दर असल ये वोटास हैं पोलिंग बूद 236 हैं पुरुष मदाता 1,30,153 है महिला मदाता इस सीट पर 1,25,449 है 13 ट्रांसजेंडर हैं कुल वोटास के अगर इस सीट पर बात की जाए तो 2,55,605 हैं जो कोटा में उत्तर ये देंगे कि वहां अगले विधाय कौन हो पिल्कुल लगातार काटे की टक्कर वाली सीट हम आपके सामने लेकर आ रहे हैं और आप खिमसर की बात करेंगे खिमसर पे किस की टक्कर है आपको बता दें हनुमान, बेनिवाल और तेज़पाल मिर्दा मैदान में हैं हनुमान, बेनिवाल, को शायद उनका जेकर, उनके बारे में बात करना सबको बहुत अच्छे सा पता है, लगातार चुनाओ प्रजार में काफी कुछ और चर्चित वो रहे हैं लेकिन बेहत मैत्मून सीट है, 700 RLP के एकलोते, उसके बार तमाम तरीके की कहानी लेकिन फिलाल हनुमान बेनिवाल के साथ तेज पाल मिर्दा मैदान में उतरे अच्छा एक और चीज़ है, वो डांस के लिए भी लोग प्रिया हुए इस चुनाओ में और चाटा मारने के लिए लोग प्रिया हुए, दाटने के लिए भी लोग प्रिया हुए अलंकि इस सीट पर कोन जीतेगा, कोन हारेगा, क्योंकि जब हनुमान बेनिवाल सांसत बने तो इस सीट पर नारायन बेनिवाल चुनाओ लड़ने लेकिन वो मूल सीट पर वापस आए और विदान सबस चुनाओं में वो मैदान में है और आजाद पार्टी के साथ गड़बंधन करके मैदान में है और वहां की इर्दगेर्थ की अगर बात करें तो उस सीट पर इंपक्ट भी और दूसरी सीटों पर आरल पी का इंपक्ट देखने को मिल सकते हैं इसके बाद बात करेंगे नागौर में टककर की नागौर विदान सबस सीट आपको बता दे डॉक्टर जोती मिर्धा और उनके सामने हिरेंदर मिर्धा का मुकाबला और आपको बता दे जोती मिर्दा भारते जंता कॉंग्रेस से भारते जंता पार्टी में गई थी और उसके बाद खेरेंदर मिर्दा का मुकाबला वैसे ही कह रहे थे कि अल्प संक्या यहाँ पर लडाए जाने से यह तमाम चीज़ थी कि जो जाट वोटर्स यह जाट बड़े नेताओं को अपने साथ साधना चाहती थी हालाकि इनके वोटर्स के संक्या आप तो जो जो भी जीतेगा का जा रहा है जीतेगा तो मिर्दा ही जीतेगा तो मिर्दा ही और पुल पॉलिंग बूत यहाँ 243 पनाए गए अगली सीट का रूख करते हैं चितोर गण यह भी एक बेहत वैत्पून सीट है नर्पत सिंग राजवी यहाँ पर टिकेट कटा पहले नर्पत सिंग राजवी का विद्यादर नगर से फिर उनको यहाँ पर बेजा गया तो चंद्रबान आक्या का यहाँ से टिकेट कटा था और नर्पत सिंग राजवी वह बहुत इंटरस्टिंग था जो इन्हों ने दिया था बिल्कुल और यह पहले लड़ चुक है नर्पत सिंग राजवी आखरी के सुचियों में नाम आया क्योंकि और भी विकल्ट थे लेकिन आखिर का टक्कर कॉन दे सकता है सुरंदर सिंगा विकल्ट के वीच में उन्होंने अल्टिमेटम दे दिया था सभा करके कि हम कल तै करेंगे 24,656 महिला वोटारी सीट पर एक लाग 34,446 फ्रांग जेंडर हैं तीन कुल वोटास यहां है 270,105 और इस सीट पर पोलिंग भूत बनाए गए हैं 217 और देखिए इसके अलावा तिजारा जो आपको बता देंगी यह भी एक होट सीट रही है चर्चा में रही है पहले दिन से लेकर अब तक बाबा बालकनाथ जिनको लिए कहा जा रहा था कि वो बैरोर से चुनाओ लड़ सकते हैं वो मना करते आए और फिर तेजारा से उनको चुनाओ में उतारा गया खड़ा मुकाबला अचा रोचक बात यह है कि इमरान खान उससे पहले बसपा के लिए चुनाओ प्रचार कर रहे थे और फिर कॉंग्रेस से लंबे समय में संपर्क में थे बाद में इस तककर को और कड़ी बनाने के लिए इमरान खान को जोड़ा गया कॉंग्रेस के साथ और अब दोनों के बीच में कड़ा मुकाबला और सीधा सीधा पॉलराइजेशन वाला यहाँ पर इन्होंने एक बयान दिया था बाव बारक नात ने कि यह कोई कॉंग्रेस बीज़पी का मैच नहीं है भारत पाकिस्तान का मैच लेकिन चलिए दर्चक देखे लेते हैं जो फैसला करेंगे और हम इसको क्योंकि यहाँ पूरा पॉलराइजेशन करने की कोशिश की गई हम अपने वोटरस को बताते वक्त कोई पॉलराइजेशन नहीं करेंगे अमधारें पॉरुष वोटर यहां 13805 हैं महिला वोटरस एक लाग 22804 हैं ट्रांजेंडर यहां एक हैं पुल वोटरस यहां 2660 हैं और पॉलिंग भूत यहां बनाएगे हैं 207 अब देखे एक और मैधपुन सीट साचोर जहां से कॉंग्रेस के मंतरी आते थे और साचोर में उतारे गए जो सांसद है देव जी पटेल अब देखे ये जो साचोर की जो तक्कर है वो सियासी है आपको बता दें कि बीजेपी के देव जी पटेल सांसद यहां से चुनाम उतारे गए और कॉंग्रेस के सुक्राम विश्णोई मंतरी हैं और कहा जारा था एंटी इंकमेंसी तमाम चीजे लेकिन आखिर कार इनको उतारा गया तमाम और नाम थे लेकिन अब टक्कर काटे की क्योंकि यहां पर भी बारते जन्ता पार्टी के नाराज जो लोग हैं वो मैदान में हैं बिठाने की कोशिश तमाम चीजे अब जरा वोटर्स को देख लेते हैं वोटर्स कितने हैं इस सीट पर साचोर में पुरुष वोटर्स हैं 1,67,000 साथ महिला वोटर्स है 1,48,197 ट्रांसजेंडर इस सीट पर शायद हम से कुछ मिस्टेक हुई है इसको हम चेक करेंगे कुल वोटर्स यहां 3,15,200 69 और पोलिंग कीजिएगे इसमें ट्रांसजेंडर के संख्या चायद हम कॉपी कर गए और इसलिए इसको बाद में एक बार फिर से आपको बताएंगे सीट पर ट्रांसजेंडर कितनी है और देखे अब एक और मैथपूंग सीट जापे आमेर जैपूर इलाके की और देखे सबसे बड़ी बात है कि आमेर में डॉक्टर सतीश पूनिया पहले भी वो विदायक मां से रहे और इससे बड़ी बात है कि वो प्रदेश अध्यक्ष रहे थे अब उनके सामने प्रशा सब्सक्राइब ऑनलाके dział-बद सब्सक्राइब लौनाके सद्राइब वेसिट बदली जा सकती है यह व् Следका रहात है ग्राट सब्सक्राइब को अपने पक्ष में करके पूरुष् वोटास इस सीट पर है 1,51,111 माईला वोटार है 1,38,045 ट्रांजेंडर यहां एक है कुल वोटास यहां 2,89,517 है और इस सीट पर पोलिंग जो बनाए गए हैं वो बनाए गए हैं दो सब्राब करते हैं उन सीटों की जहां काटे की टक्कर नहीं बल्कि होट सीट है और बात करते हैं सर्दार पुरा सीट से जहां मुक्यमंत्री अशोग गहलोत पनाम महिंदर सिंग्राट पोड के बीच में मुकाबला है अलकि इस सीट पर जब आप जाएंगे इस सीट के इतिहास पर जाएंगे तो फिर आपको एहसास होगा कि यहां बीजेपी बार-बार केंडि प्सक complaint कोंग्रेस बदलती आई प्सक्राइब वही आप को बताते हैं कि यहां वोटर्स कितने हैं वोटर्स की संक्या क्या यह सरा देखिए सरदार पुरा में अगर पुरुष वोटर्स की बात की जाए तो 131,131 है जबकि महिला वोटर्स की बात की जाए तो 1,26,049 है ट्रांजेंडर इस सीट पर 21 है जबकि अगर कुल वोटर्स की बात की जाए तो 2,57,191 वोटर है यह दर असल बुगा करा है जिसमें से मान कर चलिए जहां तक मुझे लगता है कि 1,80,000 से शायद हो सकता है 2,00,000 के आसपास वोट यहाँ पड़े लेकिन वो यहाँ तै कर देंगे और लगबर तस्वीरें यहाँ पर तै ही होती है बिलकुल सरदार पुरा के वोटर्स की तस्वीरें आपको बता रहे हैं पोलिंग डूट विजेंदर, 225 पोलिंग डूट जी, जालरा पाटन को जरा देखते हैं क्योंकि जालरा पाटन दूसरी होट सीट है अधिती यहाँ मुकाबला किस-किस के बीच में है अलांकि बहां कितना इस से फर्क पड़ता है कि मुकाबला किस के बीच में एक अलग सवाल है यहाँ बीचेपी से पूर मुख्यमंत्री वस्तुना राज्ये को मैदान में उतारा गया है जबकि कॉंग्रेस के रामलाल चोहान यहाँ मैदान में है लेकिन यहाँ वोटर कितने हैं? इसको एक बार सरा देख लेते हैं वोटर्स अब तक आएं देख लिए जालावार पार्टन के वोटर्स विजेद्र 298 टोटल पोलिंग बूथ हैं बाकि वोटर्स पुरुष महिला ट्रांजेंडर कुल वोटर्स बिल्कुल अगर पुरुष मदाता की बात की जाए तो एकलाग 15590 वोटर्स हैं वोटर्स की बात की जाए तो एकलाग 46,216 हैं इस सीट पर 4 ट्रांजेंडर हैं जबकि अगर कुल मदाता की बात की जाए तो 297,810 इस सीट पर कुल वोटर्स हैं इसमें से कितने वोट कास्ट करने जाएंगे हम तो यही कहेंगे कि सोफी जी जाहिए और इस महापर में अपनी बड़ी भूमिका को निभाईए वही नादवारा सीट पर टक्कर है डॉक्टर सीपी जोशी कॉंग्रेस के विश्व राद सिंग मेवार बीजेपी से चुनाव मैदान में है यानि सीपी जोशी वर्सेज विश्व राद सिंग मेवार और ये भारतिय जद्दा पार्टी में भी शामिल हुए थे और उसके अब इनके मविश्व का पैसला ये करेंगे क्योंकि इस सीट पर कुल वोटर्स की बाद करें दो लाक अर्टीस हजार पांसो उन्तीस हैं उनमें से पुरुश एक लाग बाईस हजार चार्सो उन्तालिस हैं महिला वोटर्स की बाद करें तो एक लाक 16,082 हैं इस सीट पर बड़ी टक्कर है सचन पालेट के सामने बीजेप्ती से अजीत सिंग मैता पिशली बार युनुस खांते जो इस बार इंडिपेंडनेंट लड़ रहे हैं लेकिन इस बार अजीत सिंग मैता कहते हैं पूरी RSS अजीत सिंग मैता को चुनाओं में जिताने लड़ाने तमाम च 2828 हैं उनमें से अगर पुरुष वोटर के बात करें तो 129,445 है जबकि महीला वोटर से 123,389 हैं इस सीट पर प्रांसजेंडर 4 हैं और ये वो पॉलिंग बूत है जहां से ये सब वोट करके अपने प्रत्याशी को विधा सभा में उंग्चा देंगे और एक और होट सीट तारनगर का जिक्र करेंगे तारनगर जहां से राजेंद्र सिंग राठोड और नरेंद्र बुड़ानिया का मुकाबला है तारनगर सीट जैसे 2008 में हुआ था फ्लिप ठीक वैसे इस बार हुआ लेकिन तारनगर सीट पर काफी टककर है माना चाराओ यह वोटरस हम आपको बताते हैं कि जो किस्मत का फासला करेंगे पोलिंग बूद 299 जिनके जरिये फासला होगा कुल वोटरस यहां 3,5,332 है उनमें से अगर पुरुश वोटर की बात करें तो 1,6,416 है मैला वोटरस 1,44,913 है इस इट पर 3 ट्रांगर है और यह दरसल तार विजहां सभा है से और अब जब इतनी टक्कर वाली होट सीटों की बात करें तो लक्षमंगर यह चूट नहीं सकता क्यूंकि यहां से कॉंग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष गोवन सिंग डुटासरा और सामने सुभाश महरिया में एक कड़ा मुकाबला नजर आ रहा है जा जानते हैं कि किस तरीके किस सियासा देख दूसरे के खलाब उनको करनी है लेकिन यह दर असल वो आंकड़ा है जो इनकी तस्वीर को विदासभा के अंदर पहुंचाएंगे या नहीं पहुंचाएंगे बैराल 288 पुल पॉलिंग बोट हैं जहां बोटर अपने बोट का इस 11,140 वोटर हैं जो करते हुए नजर आएगे बिलकुल और विद्या दर नगर जब पहली लिस्ट भार दिन तब पार्टी के आई थी तो विद्या दर नगर उसके बाद तक भी चर्चा में रहा था और विद्या दर नगर से बात करेंगे दिया कुमारी सांसाथ दिया कुमा अगरवाल मैदान में उत्रे बहुत पुराने सीताराम अगरवाल कॉंग्रेसी हैं इसके अलावा भी जिस तरीके से उन्होंने काम किया लेकिन क्योंकि विद्यादर नगर भारते जंदा पार्टी के की सीट पानी जाती है एक माना जाता है लंबे समय से उनके साथ ही तो यहा अगरवाल यहां कितने वोटास हैं जो पैसला करेंगे गुल वोटास हैं यह 3,41,649 भारी भरकम वोटास हैं 283 वोट पोलिंग बूद पर वोट डाल सकते हैं उनमें पुरुष मद्दाता की संख्या एक लाग सताथ हजार चेसो शियानवे है जबकि महिला वोटास यहां ए एक के नाम में सीटा राम है और दूसरे राम के बंशज कहते हैं बिलकुल देखें और यहतं तमाम वो सीटे हैं जहां पे टककर है अब जोटवारा क्योंकि विद्या दाटंगर का जिक्राएगा और यह वो सीटे हैं जिस पर दोनों ही पार्टीयों की राज़ुनीती लग रहा था कहीं न कहीं कॉंग्रेस बहुत आखरी नाम उतारा और सबसे पहला नाम राजवारदन सिंग डाटोड़ का बीज़ेपी की पहली लिस्ट में आया था सांसद है और अब विदान सभा का चुनाव लड़ रहे हैं इनकी किस्मत का फैसला कौन करें इनकी किस्मत का है कि आशियो सिंग सुर्पुरा को भी जो इस मैदान में लाए हैं दोड में लाएंगे या नहीं लाएंगे या जिताएंगे हराएंगे वो यह दर असला आखड़ा है पोलिंग बूत यहां पर 360 हैं आप जरा वोटर्स की संख्या देखिए वोटर्स हैं चार लाख सबसे ज्यादा वोटर हैं दो लाख 22,393 पुरुष बोटर है उसमें महिला वोटर दो लाख 5,673 है एक ट्रांसजेंडर है और भारी भरकम बोटस और भारी भरकम चेहरे एक और जबरदस सीट की चर्चा करते हैं सवाई मादूपूर और जब सवाई मादूपूर पर फरस किरोडी मीना लड़ेंगे तो फोन का अंबार जैसे लग गया था तो आपको बता दें कि किरोडी लाल मीना राजसबास सांसाथ उनको यहां से उतारा गया है और इनके सामने दानिश अबराद मुक्किमंत्री सलाकार रह चुके हैं दानिश अबराद का अपने आप रोज क किस्से हैं सचिन पाइलट से लेका रशोग गैलोट तक के खेमे का बेराल आज इन दोनों की सीर पे आशा मीना भी कड़ी है शायद उन्होंने गड़े दोनों का ही बिगार दिया है यह कह सकते हैं कि मीना साब का बिगरता नजर आ रहा है लेकिन फिर भी इनका फैसला कौन 329 हैं और पोलिंग बूत यहां बनाई है 242 इन दो चेहरों के साथ एक चेहरा और जोड़िये आशा मीना का क्योंकि इन दो चेहरों को जिताने हराने या फिर आशा मीना खुद भावनाओं के साथ खुद को भुनाने में कितनी कामयाब होगी यह वो आखड़ा है जो सस्व स्वंजस की स्थिति यहां पर थी प्रत्याशी तैयार थे लेकिन फैसला मोहर लगने की बाद थी कोटा उत्तर सीट पर टककर शांती दारिवाल और प्रलाद गुंजल पता था कि यह दोनों ही उतरेंगे लेकिन देर लगी दोनों के नामनाउंस होने में बेहद रोचक है कोटा उत्तर अच्छा इसमें कुछ चीज़े हैं जो मैं जोड़ना चाहूं शायद शांती धारिवाल मुक्यमंत्री अशोग एलोत के कोटा से आए हैं और प्रलाद गुंजल को टिकट कैसे मिला इस उत्तर को ढूनने में वहां कई बड़े चैरों के नाम इर्दगर्द गूंगते रसल हैं लोगों के कोटा से आ सकते हैं ठीक है लेकिन जो तस्वीर को साफ करेंगे वो दर असल ये वोटास हैं पॉलिंग बूद 236 हैं पुरुष मदाता एक लाग 30153 हैं महिला मदाता इस सीर पर एक लाग 25449 हैं तेरा ट्रांसजेंडर हैं कुल वोटास के टकर वाली सीट हम आपके सामने लेकर आ रहे हैं और आप खिमसर की बात करेंगे खिमसर पे किसकी टकर हैं आपको बता दे हनुमान बेनिवाल और तेजपाल मिर्दा मैदान में हैं हनुमान बेनिवाल को शायद उनका जेकर उनके बारे में बात करना सबको बहुत अच्छे पार्टी के साथ गडबंदन करके मैदान में और वहां की इर्दगेर्थ कि अगर बात करें तो उस सीट पर इंपक्ट भी और दूसरी सीटों पे आरेलपी का इंपक्ट देखने को मिल सब्सक्राइब लेकिन इनके किस्मत का फैसला कोन करेगा वोटर्स जरा देख लेते हैं पुरुष मदाता इस सीट पर एक लाग 47,609 है महिला मदाता एक लाग 34,836 है फ्रांस जेंडरी सीट पर नहीं है कुल वोटर्स की बात करें तो दो लाग 82,445 और पोलिंग बूत 264 इस पर बनाए गए इसके बाद बात करेंगे नागोर में टककर की नागोर विधानसबा सीट आपको बता दे डॉक्टर जोती मिर्धा और उनके सामने हिरेंदर मिर्धा का मुकाबला और आपको बता दे जोती मिर्धा भारते जंता कॉंग्रेस से भारते पार्टी में गई थी और उसके बाद हिरंदर मिर्दा का मुकाबला वैसे ही कह रहे थे कि अलप संक्या यहाँ पर लड़ाए जाने से यह तमाम चीज़ थी अब इस बार वो इंडिपेंडनेंट लड़ रहे हैं इसले यहां के समीकरण बहुत कुछ होंगे और सबसे मैटकून बात है कि भारते जनता पार्टी दसो सीटों पर कुछ कमाल करना चाती थी और यही वज़ा थी कि जो जाट वोटर्स यह जाट बड़े नेताओं को अपने साथ साधना चाती थी हलाकि इनके वोटर्स के संख्या आप तो जो जो भी जीतेगा का जा रहा है भाई जीतेगा तो मिर्दाई है जीतेगा तो मिर्दाई है ठीक है लेकिन वोटर्स कितने हैं वोटर्स जरा देके 1,49,947 पुरूष वोटर है महिला वोटर्स एक लाग 30,366 हैं ट्रांसजेंडरी सीट पर पांच हैं कुल वोटर्स यहां दो लाग 17,318 हैं और कुल पोलिंग भूट यहां 243 बनाए गए अगली सीट का रूख करते हैं चितोर गण यह भी एक बेहत वैत्पून सीट है नर्पत सिंग राजवी यहां पर टिकेट कटा पहले नर्पत सिंग राजवी का विद्यादर नगर से फिर उनको यहां पर बेजा गया तो चंद्रवान आक्या कह यहां से टिकेट कटा था और नर्पत सिंग राजवी यही वज़े थी कि इस पर सोचा गया और फिर भैरो सिंग शेखावत जी का जिसे कहते हैं सौ साल जन्व सताबदी का साल था तो ऐसा कुछ नहीं किया जा सकता था इसलिए उनके सामने सुरिंदर सिंग जाडवत को मैदान में सौरिंदर सिंग जाडवत भी आखरी के सुचियों में नाम आया क्योंकि और भी विकल्ट से यागिन आखिर कार टकर कॉन दे सकता है सौरिंदर सिंग जाडवत के बीच में उन्होंने अल्टिमेटम दे दिया था सभा करके कि हम कल तै करेंगे अगर कल दो बज़े तक तै पर नहीं हुआ तो फिर हम तैकर लेंगे, जैसे यहां से चंदवान आक्या ने तैकर लिया कि नहीं, मैं जनता की तरप से मैदान में रहूंगा सब ग You एक पशोपन मैला वोटर ईस सीट पर एक लाग ठीज साजी जेदर आठीन चपर गिणेगो पर है", SAN सेट पर पोलिंग भूत बनाए गए हैं 287 और देखिए इसके अलावा तिजारा जो आपको बता देंगी ये भी एक होट सीट रही है चर्चा में रही है पहले दिन से लेकर अब तक बाबा बालक नाथ जिनको लिए कहा जा रहा था कि वो बैरोड से चुनाओ लड़ सकते हैं वो मना करते आए और फिर तेजारा से उनको चुनाओ में उतारा गया खड़ा मुकाबला अचा रोचक बात यह है कि इम्रान खान उससे पहले बसपा के लिए चुनाओ प्रचार कर रहे थे और फिर कॉंग्रेस से लंबे समय में संपर्क में थे बाद में इस तक्कर को और क अपसान को पार लेकिन चलिए दर्चक देखे लेते हैं जो फैसला करेंगे और हम इसको क्योंकि यहां पूरा पॉरा पॉर्राइजेशन करने की कोशिश की गई हम अपने वोटर्स को बताते वक्त कोई पॉर्राइजेशन नहीं करेंगे अमदारें पॉरुष वोटर्स यहां 13805 हैं माईला वोटर्स एक लाग 22884 हैं ट्रांजेंडर यहां 1 हैं कुल वोटर्स यहां 26660 हैं और पोलिंग भूत यहां बनाए गए 2040 अब देखे एक और मेत्पून सीट साचोर जहां से कॉंग्रेस के मंतरी आते थे और साचोर में उतारे गए जो सांसद है देव जी पटेल अब देखे एक जो साचोर की जो तक्कर है वो सियासी है आपको बता दें कि बीजेपी के देव जी पटेल सांसद यहां से चुनाव उतारे गए और कॉंग्रेस के सुक्राम विश्णोई मंतरी हैं और कहा जारा था एंटी इंकमेंसी तमाम चीजे लेकिन आखिरकार इनको उतारा गया तमाम और नाम थे लेकिन अब टक्कर काटे की क्योंकि यहां पर भी बारते जन्ता पार्टी के नाराज जो लोग हैं वो मैदान में हैं बिठाने की कोशिश तमाम चीजे अब जरा वोटर्स को देख लेते हैं वोटर्स कितने हैं इस सीट पर साचोर में पुरुष वोटर्स है 1,667,007 महिला वोटर्स है 1,48,197 ट्रांसजेंडर इस सीट पर शायद हम से कुछ मिस्टेक हुई है इसको हम चेक करेंगे कुल वोटर्स यहां 3,15,200 69 और पोलिंग भ अब एक और मेटपून सीट जापे आमेर जैपूर इलाके की और देखे सबसे बड़ी बात है कि आमेर में डॉक्टर सतीश पूनिया पहले भी वो विदायक महां से रहे और इससे बड़ी बात है कि उप्रदेश अध्यक्ष रहे थे अब उनके सामने प्रशान शर्मा अब एसा नहीं हुआ केवल राजेंदर सिंग राठोर की सीट बदली गई सतीश पूनिया का भी नाम था उनकी नहीं बदली गई आमेर सीट में कड़ा मुकावला सतीश पूनिया वर्सेस प्रशान शर्मा जीत का मारजन इस सीट पर पिछली बार भी काफी खम था और उस म पूल बोटास यहां 2,89,517 हैं और इस सीट पर पोलिंग बोत जो बनाए गए हैं वो बनाए गए हैं तो सीट करते हैं उन इस सीटों की जहां कांटे की टकर नहीं बल्कि होट सीट है और शुरुबात करते हैं सरदार पुरा सीट से जहां मुक्यमंतरी अश्योग गहलोथ महिंदर सिंगरा ठोड के बीच में मुकाबला है अलंकि इस सीट पर जब आप जाएंगे इस सीट के इतिहास पर जाएंगे तो फिर आपको एहसास होगा कि यहां बीजेपी बार बार कैंडिडेट को बदलती है यह बिलकुल उसी अंदाज में जैसे जालरा पाटन के अंद अगर केंडिडेट कोंग्रिस बदलती है यह बहीं आपको आप बताते हैं कि यहां वोटर्स कितनी हैं वोटर्स की संक्या क्या यह ज़रा देखिए सरदार पुरा में अगर पुरुष वोटर्स की बात की जाए तो 131,131 हैं जबकि महिला वोटर्स की बात की जाए तो 1,26,049 हैं ट्रांजेंडर इस सेट पर 21 हैं जबकि अगर कुल वोटर्स की बात की जाए तो 2,57,191 वोटर्स की बात की जाए तो 2,57,191 वोटर्स की बात तस्वीरें यहां पर तैही ही होती है बिल्कुल सरदारपुरा के वोटर्स की तस्वीरें आपको बता रहे हैं पोलिंग डूट विजेंदर दोसो पच्छस पोलिंग डूट जी, जहालरा पाटन को खरा देखते हैं क्योंकि जहालरा पाटन दूसरी होट सीट है अदिती यहां मुकावला किस-kis के बीछ में है अलांकि वहां कितना इससे फर्क पड़ता है कि मुकावला किस के बीछ में एक अलग सवाब है लेकिन यहाँ बीजेपी से पूर मुख्यमंत्री वस्तुना राज्य को मैदान में उतारा गया है जबकि कॉंग्रेस के रामलाल चोहान यहाँ मैदान में है लेकिन यहाँ वोटर कितने हैं इसको एक बार सरा देख लेते हैं लेकिन वोटर्स अब तक आएं देख लिए जालावार पार्टन के वोटर्स विजेद्र 298 टोटल पोलिंग बूट हैं बाकि वोटर्स पुरुष महिला ट्रांजेंडर कुल वोटर्स बिल्कुल अगर पुरुष मदाता की बात की जाए तो 51,590 वोटर्स हैं अब इसमें से कितने वोट कास्ट करने जाएंगे हम तो यही कहेंगे कि सोफी जी जाहिए और इस महापर में अपनी बड़ी भूमिका को निभाईए वही नादवारा सीट पर टकर है डॉक्टर सीपी जोशी कॉंग्रेस के विश्व राद सिंग मेवार बीजेपी से चुनाव मैदान में है यानी सीपी जोशी वर्सेज विश्व राद सिंग मेवार और ये भारतिय जद्धा पार्टी में अभी शामिल हुए थे और उसके बाद दोनों के बीच के टकर है अब इनके मुईशे का पैसला ये करेंगे क्योंकि इस सीट पर कुल वोटर्स की बाद करें इस सीट पर आठ ट्रांजेंडर है और कुल पोलिंग बूत जो इस सीट पर है वो 237 पोलिंग बूत बनाए गए है टॉक बहुत होट सीट रही है खास सौट पर 2018 से विजय इंद्र इसे टॉक में जो कड़ी टककर है सचन पालेट के सामने बीजप्ती से अजीत सिंग मेता पिछली बार यूनुस कांते जो इस बार इंडिपेडनेंट लड़ रहे हैं लेकिन इस बार अजीत सिंग मेता कहते हैं पूरी RSS अजीत सिंग मेता को चुनाओ में जिताने लड़ाने तमाम चीज़ों के लड़ जाती है और 2013-2018 तक अजीत मेता यहां से विधायक रहे भी चुके हैं चलिए लेकिन यहां का वोटर कितना हैं यह हम आपको बता रहे हैं पॉलिंग बूत इसमें 250 हैं अधीती कुल वोटर यहां 2,52,828 हैं उनमें से अगर पॉलिंग बूत करें तो 1,29,445 हैं जबकि महिला वोटर से 1,23,389 हैं इस सीट पर फ्रांस जेंडर चार हैं और यह वो पॉलिंग बूत है जहां से यह सब वोट करके अपने प्रत्याशी को विधा सभा में उंग्चा देंगे और एक और होट सीट तारनगर का जिक्र करेंगे तारनगर जहां से राजेंद्र सिंग राठोड और नरेंद्र बुडानिया का मुकाबला है तारनगर सीट जैसे 2008 में हुआ था फ्लिप ठीक वैसे इस बार हुआ लेकिन तारनगर सीट पर काफी टककर है अपना चुडाओ प्रचार वहाँ पर कर रहे है अला कि पूरे सीकर और शिकावटी बेल्ट पर उनका इंपेक्ट रहता है लेकिन नरेंद्र बुडानिया को भारतियन तार पाठीन होता रहे है लेकिन इन दोनों की किस्मत का फैसला कौन करेगा ये वोल्टास हम आपको बताते हैं कि जो किस्मत का फैसला करेंगे पोलिंग बूद 299 जिनके जरिये फैसला होगा कुल वोल्टास यहां 3,5,332 हैं उनमें से अगर पुरुश वोल्टास की बात करें तो 1,60,416 हैं महिला वोल्टास 1,44,913 हैं इस सेट पर 3 ट्रांसजेंडर हैं और ये दरसल तारणगर के वो वोल्टास जो नरेंद्र बुडानिया या फिर राजेंद्राठो जिसको भी चाहेंगे जिताकर विधान सभा भेसे और अब जब इतनी टककर वाली होट सीटों की बात करें तो लक्षमंगर ये चूट नहीं सकता क्योंकि यहां से कॉंग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष गोवन सिंग डुटासरा और सामने सुभाश महरिया में एक कड़ा मुकाबला नजर आ रहा है जाए एक तरफ डीजे पे हमने गोवन सिंग डुटासरा को डांस करते देखा तो वहीं बड़ा रोचक तरीका सुभाश मेरिया का भी राब काटे की टककर है अब इनका फैसला कॉल करें दोनों जानते हैं कि किस तरीके किस सियासत एक दूसरे के खिलाब उनको करनी है लेकिन ये दरसल वो आंकड़ा है जो इनकी तस्वीर को विधासभाग के अंदर पहुंचाएंगे या नहीं पहुंचाएंगे 17,140 वोटर हैं जो करते हुए नजर आएगे ति किस सीट पानी जाती है एक माना जाता है लंबे समय से उनके साथ थी तो यहां पर दियाकुमारी और यह हाइलाइट है कि दियाकुमारी के सामने सीता राम अगरवाल दोनों की टक्कर है और लगातार चुनापन चाहिए सीता राम अगरवाल जाएंगे या दियाकुमारी जाएंगे और अधिती कमाल के बात यह है कि एक के नाम में सीता राम है और दूसरे राम के बंशज कहते हैं बिलकुल देगे और यह तमाम वो सीते हैं जहां पे टक्कर है अब जोटवारा क्यूंकि विद्या दटंगर का जिकर आए तो जोटवारा का जिकर आएगा और यह वो सीते हैं जिस पे दोनों ही पार्टियों की राजशनीती एकदम कुल कर सामने नजर आती है जोटवारा सीट का कड़ा मुकाबला राजवर्दन सिंह राटोर कैबिनेट मंत्री रह चुके हैं सांसद है और उनके सामने अभिशेग चौदुरी मैदान है अभिशेग चौदुरी को जब उतारा तो ऐसा लग रहा था कहीं न कहीं कॉंग्रेस बहुत आखरी नाम उतारा और सबसे पहला नाम राजवर्दन सिंह राटोर का बीज़पी की पहली लिस्ट में आया था सांसद है और अब विदान सबा का चुनाव लड़ रहे हैं इनकी किस्मत का फैसला कौन करें इनकी किस्मत का फैसला मुझे लगता है आशू सिंग सुरपुरा करेगा बिल्कुल और उस पे सबकी नजर है और उस पे दोनों ही पार्टियों के साथ-साथ जिस तरह का अनालिस से चल रहा और शायद लग रहा आपकी भी नजर उस पटिकी हुए बिल्कुल लेकिन वोटर सचाहिए है कि आशू सिंग सुरपुरा को भी जो इस मैदान में लाए हैं दोड में लाएंगे या नहीं लाएंगे या जिताएंगे हराएंगे वो ये दरसल आगड़ा है पोलिंग बूत यहाँ पर 360 हैं आप जरा वोटर्स की संख्या देखिए वोटर्स हैं 4,28,060 यह शायद उस विधायसभा सीट में से एक जाएंगे सबसे ज्यादा वोटर है 2,22,393 पुरुश वोटर है उसमें महिला वोटर 2,5,673 है एक ट्रांसजेंडर है और भारी भरकम वोटर्स और भारी भरकम चेहरे एक और जबरदस सीट की चर्चा करते हैं सवाई मादूपूर और जब सवाई मादूपूर पर फर्स्ट इंडिया ने फ्लैश किया ब्रेक किया कि यहां से सांसद किरोडी मीना लड़ेंगे तो फोन का अंबार जैसे लग गया था तो आपको बताते हैं कि किरोडी लाल मीना राजसबास सांसद उनको यहां से उतारा गया है और इनके सामने दानिश अबरार मुक्किमंत्री सलाकार रह चुके हैं अबरार का अपने आप रोज के किस्से हैं सचिन पाइलट से लेकर अशोग गैलोट तक के खेमे का बेराल आज इन दोनों की सीर पे आशा मीना भी कड़ी हैं शायद उन्होंने गड़े दोनों का ही बिगार दिया है या कह सकते हैं कि मीना साब का बिगड़ता नजर आ रहा है लेकिन फिर भी इनका फैसला कौन करेगा विजए इनका पैसला वोटस करेंगे और वोटस कितने हैं सवाई मादोपुर में वोटस हैं 1,35,773 पुरुष और महिला वोटस हैं 1,20,551 ट्रांसजेंडर 5 हैं कुल वोटस 2,56,329 हैं और पोलिंग बूत यहां बनाई है 2,42 इन दो चेहरों के साथ एक चेहरा और जोड़िये आश चमीना खुद भावनाओं के साथ खुद को भुनाने में कितनी कामियाब होगी यह वो आखड़ा है जो सस्वीर को साफ़ और इस समय तीनों की नब्स काफी तेज होंगी एक और रोचक सीट पर आपको पूरा आखड़ा बताते हैं कोटा उत्तर दोनों ही पार्टियों के लिए बहुत ही अस्वंजस की स्थिति आ पर थी प्रत्याशी तयार थे लेकिन फैसला मोहर लगने की बात थी कोटा उत्तर सीट पर टककर शांती दारिवाल और प्रलाद पता था कि ये दोनों ही उत्रेंगे लेकिन देर लगी दोनों के नाम अनाउंस होने में बेहद रोचक सीट है कोटा उत्तर अच्छा इसमें कुछ चीज़े हैं जो मैं जोड़ना चाहूं शायद शांती धारिवाल मुक्यमंतरी अशोग एलोथ के कोटा से आए हैं और प्र वीर को साफ करेंगे वो दरसल ये वोटास हैं पॉलिंग बूद 236 हैं पुरुष मदाता एक लाग 30,153 हैं महिला मदाता इस सीट पर एक लाग 25,449 हैं तेरा ट्रांसजेंडर हैं कुल वोटास के अगर इस सीट पर बात की जाये तो दो लाग 55,605 हैं जो कोटा में उत्तर देंगे कि वहाँ अगले विधाय कौन हो बिल्कुल लगातार काटे की टककर वाली सीट हम आपके सामने लेकर आ रहे हैं और आप खिमसर की बात करेंगे खिमसर पे किसकी टककर है आपको बता दें हनुमान बेनिवाल और तेजश पाल मिर्दा मैदान में हैं हनुमान, बेनिवाल, खुशायद, उनका जेकर, उनके बारे में बात करना, सबको बहुत अच्छे सा पता है, लगातार चुनाओ प्रजार में काफी कुछ और चर्चित वो रहे हैं, लेकिन बेहत मैत्मून सीट है, 700 RLP के एकलोते, उसके बार, तमाम तरीके की कहानी, लेकिन फिलाल, हनुमान बेनिवाल के साथ तेज, पाल, मिर्दा, मैदान में उतरें, अच्छा, एक और चीज़ है, वो डांस के लिए भी लोग प्रिय हुए इस चुनाओ में, और चाटा मारने के लिए लोग प्रिय हुए, दाटने के लिए लोग प्रिय हुए, अलंकि इसीट प अगर बात करें तो उस सीट पर इंपक्ट भी और दूसरी सीटों पर RLP का इंपक्ट देखने को मिल सकते हैं ठीक है लेकिन इनके किस्मत का प्रैसला कौन करेगा वोटर्स जरा देख लेते हैं पुरुश मदाता इस सीट पर 1,47,609 है महिला मदाता 1,34,836 है फ्रांस जेंडर री सीट पर नहीं है कुल वोटर्स की बात करें तो 2,82,445 और पोलिंग बूत 264 इस पर बनाए गए इसके बाद बात करेंगे नागौर में टक्कर की नागौर विधानसबा सीट आपको बता दे डॉक्टर जोती मिर्धा और उनके सामने हिरेंदर मिर्धा का मुकाबला और आपको बता दे जोती मिर्धा भारते जन्ता कॉंग्रेस से भारते जन्ता पार्टी में गई थी और उसके बाद हिरेंदर मिर्धा का मुकाबला वैसे ही कह रहे थे कि अल्प संक्या यहाँ पर लड़ाए जाने से यह तमाम चीज़ थी अब इस बार वो इंडिपेंडेंट लड़ रहे हैं इसलिए यहां के समीकरण बहुत कुछ होंगे और सबसे मैटपून बात है कि भारते जनता पार्टी दसो सीटों पर कुछ कमाल करना चाहती थी और यही वज़ा थी कि जो जाट वोटर्स यह जाट बड़े नेताओं को अपने साथ साधना चाहती थी हलाकि इनके वोटर्स के संक्या आप तो पूचे अलगि निसे जो भी जीतेगा का जा रहा है जीतेगा तो मिटाई जीतेगा तो मिटाई ठीक है लेकिन वोटर्स कितने हैं वोटर्स जरा देके 149,947 पुरुश वोटर है महिला वोटर्स 13366 है ट्रांसजेंडरी सीट पर पांच है कुल वोटर्स यहां 2,7,318 और कुल पॉलिंग भूट यहां 243 पनाए गए अगली सीट का रूख करते हैं चितोर गण यह भी एक बेहत वैत्पून सीट है नर्पत सींग राझवी यहां पर टिकेट कटा पहले नर्पत सींग राझवी का विद्यादर नगर से फिर उंको यहां पर बेजा गया जीत कहते हैं सौसाल जण सताबधी का साल था तो ऐसा कूछ नहीं किया जा सकता था इसलिए उनके सामने सुरेंदर सिंग जाडवत को मैदान में, सुरेंदर सिंग जाडवत भी आखरी की सुचियों में नाम आया, क्योंकि और भी विकल्ग थे, लेकिन आखिर का टक्कर कॉन दे सकता है, सुरेंदर सिंग जाडवत को मैदान में, अगर कल दो बज़े तक तै नहीं हुआ तो फिर हम तै कर लेंगे जैसे यहां से चंडरबान आक्या ने तै कर लिया कि नहीं मजंता की तरफ से मैदान में रहूँगा इन सब के बीच में मुकाबले में चंडरबान आक्या कितना रहेंगे वो तो परिणाम बताएंगे लेकिन जो वोटास हैं वो किसके साथ हैं वो तीन तारीख को पता चलेगा हैं कितने ये हम बता देते हैं पुरुष वोटार हैं 1,35,656 मैला वोटार इस सीट पर 1,34,446 त्रांग जेंडर हैं तीन कुल वोटास यहां है 2,70,105 और इस सीट पर पोलिंग भूट बनाए गए हैं 217 और देखिए इसके अलावा तिजारा जो आपको बता देंगी ये भी एक होट सीट रही है चर्चा में रही है पहले दिन से लेकर अब तक बाबा बालकनाथ जिनकों लेक कहा जा रहा था कि वो बैरोर से चुनाओ लड़ सकते हैं वो मना करते आए और फिर तेजारा से उनको चुनाओ में उतारा गया खड़ा मुकाबला अचा रोचक बात यह है कि इमरान खान उससे पहले बसपा के लिए चुनाओ प्रचार कर रहे थे और फिर कॉंग्रेस से लंबे समय में संपर्क में थे बाद में इस तक्कर को और कड़ी बनाने के लिए इमरान खान को जोड़ा गया कॉंग्रेस के साथ और अब दोनों के बीच पे कड़ा मुकाबला और सीधा सीधा पॉलराइजेशन वाला यहाँ पर इन्होंने एक बयान दिया था बावारक नातने कि यह कोई कॉई बीज़पी का मैच नहीं है भारत पाकिस्तान का मैच लेकिन चलिए दर्चक देखे लेते हैं जो फैसला करेंगे और हम इसको क्योंकि यहाँ पूरा पॉलराइजेशन करने की कोशिश की गई हम अपने वोटरस को बताते वक्त कोई पॉलराइजेशन नहीं करेंगे अमदारें पॉरुच वोटर यहां 13805 हैं महिला वोटरस 122854 हैं ट्रांजेंडर यहां एक हैं पूल वोटरस यहां 261660 हैं और पॉलिन बूत यहां बनाएगे हैं 207 अब देखे एक और मेत्पून सीट साचोर जहां से कॉंग्रेस के मंतरी आते थे और साचोर में उतारे गए जो सांसद है देव जी पटेल अब देखे एक जो साचोर की जो तक्कर है वो सियासी है आपको बता दें कि बीजेपी के देव जी पटेल सांसद यहां से चुनाम उतारे गए और कॉंग्रेस के सुक्राम विश्णोई मंतरी है और कहा जाण था एंटी इंकमेंसी तमाम चीजे लेकिन आखिर कारेन को उतारा गया तमाम और नाम थे लेकिन अब टक्कर काटे की क्यूंकि यहां पर भी भारते जनता पाटी के नाराज जो लोग है वो मैदान में हैं बिठाने की कोशिश तमाम चीज़े हुई लेकिन ऐसे में फिलाल वोटर्स क्या तेय करेंगे आप बताई उनसट और पोलिंग भूत है 321 इस सीट को जरा करेक्ट कीजिगे इसमें ट्रांसजेंडर के संख्या चायद हम कॉपी कर गए है और इसलिए इसको बाद में एक बार फिर से आपको बताएंगे इस सीट पर ट्रांसजेंडर कितनी है और देखे अब एक और मेत्पूम सीट जहां पे आमेर जैपूर इलाके की और देखे सबसे बड़ी बात है कि आमेर में डॉक्टर सतीश पूनिया पहले भी वो विदायक मां से रहे और इससे बड़ी बात है कि वो प्रदेश अध्यक्ष रहे थे अब उनके सामने प्रशा से रहे भीच्ञान शर्मा पहले भी चुनल जड़े थे सतीश पूनिया लड़े थे अलाकि इमाना जाँ थे कि सतीश पूनिया की सtheyथ बदली जासकती है लेकिन ऐसा नहीं हूआ के वल राजेंदर सí害 राठोट की से सतीश पुनिया का भी नाम था उनकी नहीं बदली गई आमेर सीट में कड़ा मुकावला सतीश पुनिया वर्सेस प्रशांत शर्म जीत का मार्जन इस सेट पर पिछली बार भी कापी कम था और उस मार्जन को बढ़ाया घटाया जा सकता है इन वोटर्स को अपने पक्ष में कर पर पोलिंग बोत जो बनाए गए है वो बनाए गए है तो सुख आप करते हैं उन सीटों की जहां कांटे की टकर नहीं बलकि होट सीट है और शुरुआत करते हैं सरदार पुरा सीट से जहां मुकेमंतरी अशोग गहलोद पनाम महिंदर सिंग्रा ठोड के बीच में मुकाव पाटन के अंदर केंडिडेट कॉंग्रिस बदलती आई वहीं आपको अब बताते हैं कि यहां वोटर्स कितनी हैं वोटर्स की संख्या क्या यह सरदार देखिए सरदार पुरा में अगर पुरुष वोटर्स की बात की जाए तो 1,31,131 हैं जबकि महिला वोटर्स की बात की जाए तो 1,26,049 हैं ट्रांजेंडर इस सीट पर 21 हैं जबकि अगर कुल वोटर्स की बात की जाए तो 2,57,191 वोटर्स हैं ये दर असल बूहा करा है जिसमें से मान कर चलिए जहां तक मुझे लगता है कि एक लाग असी अजार से शायद हो सकते है दू लाग के आसपास वोट यहां पड़े लेकिन वो यहां तै कर देंगे और लगबर तस्वीरें यहां पर तै ही होते हैं बिल्कुल सरदारपुरा के वोटर्स की तस्वीरें आपको बता रहे हैं पोलिंग डूट विजेंदर दोसो पच्चस पोलिंग डूट जी जालरा पाटन को ज़रा देखते हैं क्योंकि जालरा पाटन दूसरी होट सीट है अधिती यहां मुकावला किस किस के बीच में है अलांकि वहाँ कितना इस से फर्क पड़ता है कि मुकावला किस के बीच में एक अलग सवाल है लकिन यहां बीजेपी से पूर मुक्यमंत्री वस्तुना राज्जे को मैदान में उतारा गया है जबकि कॉंग्रेस के रामलाल चोहान यहां मैदान में है, लेकिन यहां वोटर कितने हैं, इसको एक बार ज़रा देख लेते हैं जबकि वोटर्स अब तक आएं, देख लिए जालावार पार्टन के वोटर्स, विजेद्र, 298 टोटल पोलिंग बूथ हैं, बाकि वोटर्स, पुरुष, महिला, ट्रांजेंडर, कुल वोटर्स करने चाहेंगे, हम तो यही कहेंगे कि 100 टी चाहिए, और इस महापर में अपनी बड़ी भूमिका को निभाइए, वही नादवारा सीट पर टकर है, डॉक्टर सीपी जोशी, कॉंग्रेस के विश्व राद सिंग मेवार, बीजेपी से चुनाव मैदान में है, यानि सीपी कुल वोटर्स की बाद करें, 23,539, उनमें से पुरुश 1,22,449 है, महिला वोटर्स की बाद करें तो 1,16,082 है, इस सीट पर 8 ट्रांजेंडर है, और कुल पोलिंग बूट जो इस सीट पर है, वो 237 पोलिंग बूट बनाए गए है टॉक बहुत होट सीट रही है, खास सौट पर 2018 से विजय इंदर, इसे टॉक में जो कड़ी टककर है, सचन पाइलेट के सामने, BJP से अजीत सिंग मैता, पिशली बार, युनूस कांते जो इस बार इंडिपेंडनेंट लड़ रहे हैं, लेकिन इस बार, अजीत सिंग मैता कह पनाओं में, जिताने, लड़ाने, तमाम चीजों के लड़ जाती है, वोटर्स विधा सभा में उंचा देंगे, और एक और होट सीट तारनगर का जिक्र करेंगे, तारनगर जहां से राजेंद्र सिंग राठोड और नरेंद्र बुडानिया का मुकाबला है, तारनगर सीट जैसे 2008 में हुआ था, फ्लिप ठीक वैसे इस बार हुआ, लेकिन तारनगर सीट पर काफी टककर है, माना चाहरा और लगाता राजेंद्रा ठोड अप्रा चुनाओ प्रचार वहाँ पर कर रहे है, अला कि पूरे सीकर और शिखावटी बेल्ट पर उनका इंपेक्ट रहता है, लेकिन नरेंद्र बुडानिया को भारतियन तार पाटीन होता रहा है, लेकिन इन दोनों की किस्मत का फैसला कौन करेगा? यह वोटरस हम आपको बताते हैं कि जो किस्मत का फैसला करेंगे, पोलिंग बूद 299 जिनके जरिये फैसला होगा, कुल वोटरस यहां 3,5,335 है, उनमें से अगर पुरुश वोटर की बात करें तो 1,6,416 है, मैला वोटरस 1,44,9 213 हैं, इस सेट पर 3 ट्रांसजेंडर हैं, और यह दरसल तारणगर के वोटरस जो नरेंद्र मुडानिया या फिर राजेंद्राठो, जिसको भी चाहेंगे, जिताकर विजहांसभा है से. और अब जब इतनी टककर वाली होट सीटों की बात करें तो लक्षमंगर यह चूट नहीं सकता, क्योंकि यहां से कॉंग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष गोवन सिंग डुटासरा और सामने सुभाश महरिया में एक कड़ा मुकाबला नजर आ रहा है, जाए एक तरफ डीजे पर हमने गोवन सिंग डुटासरा को डांस करते देखा, तो वहीं बड़ा रोचक तरीका सुभाश मेरिया का भी रा, काटे की टककर है, अब इनका फैसला कॉल करें। पुरुष मत दाता है, और एक लाग पैंतिस हजार एक सो सैंटीस महिला मत दाता है, ट्रांजेंडर इस सेट पर नहीं है, जो भी परहसला होगा, वो दो सो असी बूतो पर दो लाग अठतर हजार एक सो चालीस वोटर हैं, जो करते हुए नजर आएगे। मैदान में उत्रे। बहुत पुराने सीताराम अगरवाल कॉंग्रेसी हैं, इसके अलावा भी जिस तरीके से उन्होंने काम किया, लेकिन क्योंकि विद्यादर नगर भारते जंदा पार्टी के की सीट पानी जाती है, एक माना जाता है लंबे समय से उनके साथ ही, तो यहां कितने वोटास हैं, जो पैसला करेंगे, गुल वोटास हैं, तीनलाव एक तालिस हजार चेसो उन्चास, भारी भरकम वोटास हैं, दोस्तो तिरासी वोट पोलिंग बूद पर, वो वोट डाल सकते हैं, उनमें पुरुष मद्दाता की संख्या, एक लाग सताथ हजार चेसो 96 हैं, जबकि महिला वोटास यहां, एक लाग 63,951 हैं, इस सीट पर तो ट्रांसजेंडर हैं, और विद्या दरनगर में, सीता, सीताराम अगरवाल जाएंगे, या दिया कुमारी जाएंगे, और अधिती कमाल के बात यह हैं, कि एक के नाम में सीताराम हैं, और दूसरे राम क बनशज कहते हैं, बिलकुल देगे, और यह तमाम वो सीटे हैं, जहां पे टककर है, अब जोटवारा, क्यूंकि विद्या दरनगर का जिकरा है, तो जोटवारा का जिकराएगा, और यह वो सीटे हैं, जिस पर दोनों ही पार्टियों की राजशनीती एकदम कुलकर सामने न आटोड़ा, बीजेपी की पहली लिस्ट में आया था, सांसद हैं, और अब विदान सभा का चुनाव लड़ रहे हैं, इनकी किस्मत का फैसला कौन करेगा, इनकी किस्मत का फैसला मुझे लगता है, आश्यू सिंग सुरपूरा करेगा, बिलकुल, और उस पे सबकी नजर है और उस पे दोनों ही पार्टियों के साथ-साथ, जिस तरह का अनायलिसिस चल रहा है, और शायद लग रहा है, आपकी भी नजर उस पर टिकी हुए, बिलकुल, लेकिन वोटर सचाही है है कि आश्यू सिंग सुरपूरा को भी जो, इस मैदान में लाए हैं, दोड में लाएं सबसे ज्यादा वोटर हैं, दो लाख 22,393 पुरुष वोटर है, उस में महिला वोटर दो लाख 5,673 है, एक ट्रांसजेंडर है, और भारी भरकम वोटर्स और भारी भरकम चेहरे एक और जबरदस सीट की चर्चा करते हैं सवाई मादूपूर, और जब सवाई मादूपूर पर फर्स्ट इंडिया ने फ्लैश किया, ब्रेक किया कि यहां से सांसद किरोडी मीना लड़ेंगे तो फोन का अंबार जैसे लग गया था, तो आपको बताते हैं किरोडी लाल मी पर जब से लेका रशोग गैलोट तक की खेमे का, बेराल आज इन दोनों की सीट पे आशा मीना भी कड़ी हैं, शायद उन्होंने गणे दोनों का ही बिगार दिया है, यह कह सकते हैं कि मीना साब का बिगरता नजर आ रहा है, लेकिन फिर भी इनका फैसला कौन करेगा, वोटस कितने हैं, सवाई मादोपुर में वोटस हैं, 1,35,773 पुरुष और महिला वोटस हैं, 1,20,551 ट्रांसजेंडर पांच हैं, कुल वोटस 2,56,339 हैं और पोलिंग बूत यहां बनाई है, 242 इन दो चेहरों के साथ एक चेहरा और जोड़िये आशा मीना का, क्योंकि इन जो उस तस्वीर को साथ हैं, और इस समय तीनों की नबस काफी तेज होंगी, एक और रोचक सीट पर आपको पूरा आखड़ा बताते हैं, कोटा उत्तर, दोनों ही पार्टियों के लिए बहुत ही अस्वंजस की स्थिति आ पर थी, प्रत्याशी तयार थे, लेकिन फैसला मो जोड़ना चाहूं, शायद शांती धारिवाल मुख्यमंतरी अशोग एलोत के कोटा से आए हैं, और प्रलाद गुंजल को टिकट कैसे मिला, इस उत्तर को ढूनने में, वहां कई बड़े चैरों के ना मिर्दगर्द घूमते नसला हैं, कई लोगों के कोटा से आ सकते हैं, ठीक है, लेकिन जो तस्वीर को साफ करेंगे, वो दरसल ये बोटास हैं, पॉलिंग बूद 236 हैं, पुरुष मदाता 1,30,153 हैं, महिला मदाता इस विर पर 1,25,449 हैं, 13 ट्रांसजेंडर हैं, कुल बोटास के अगर इस सीट पर बात की जाये तो 2,55,605 हैं, जो कोटा में उ जब खिमसर की बात करेंगे, खिमसर पे किस की टककर हैं, आपको बता दे, हनुमान, बेनिवाल और तेजपाल मिर्दा मैदान में हैं, हनुमान, बेनिवाल को शायद उनका जेकर, उनके बारे में बात करना, सबको बहुत अच्छे सा पता है, लगातार चुनाओ प्रजार म काफी कुछ और चर्चित वो रहे हैं, लेकिन बेहत मैद्पून सीट है, सांसद आरेलपी के एक जोते, उसके बाद, तमाम तरीके की कहानी, लेकिन फिलाल, हनुमान, बेनिवाल के साथ, तेजपाल मिर्दा मैदान में उतरे हैं, अच्छा, एक और चीज़ है, वो डांस के लेकिन बेहत मैदान में और आजाद पार्टी के साथ, गडबंदन करके मैदान में और वहाँ की इर्दगेर्थ की अगर बात करें तो उस सीट पे इंपक्ट भी और दूसरी सीटों पे आरेलपी का इंपक्ट देखने को मिल सक्टाएं, लेकिन इनके किसमत का फैसला कोन कर हैं, महिला मदाता है, एक लाग 34,836 है, फ्रांस जेंडर रिसीट पर नहीं है, कुल वोटर्स की बात करें तो दो लाग 82,445 और पोलिंग बूत 264 इस पर बनाए गए है, इसके बाद बात करेंगे नागोर में टक्कर की, नागोर विदान सबा सीट आपको बता दे, डॉक् और उसके बाद हिरंदर मिर्दा का मुकाबला, वैसे ही कह रहे थे कि अलप संक्या यहाँ पर लड़ाए जाने से यह तमाम चीज़ थी, नॉर्मली यहां से यह सीट अभीबु नहमान या मुस्लिम कोटे से आते है, लिकिन अब इस बार वो इंडिपेंडनेंट लड़ रह है जीतेगा तो मिर्दाई, जीतेगा तो मिर्दाई, ठीक है लेकिन वोटर्स कितने हैं, वोटर्स जरा देके 149,947, पुरुष वोटर है, महिला वोटर्स 13366 है, ट्रांसजेंडरी सीट पर 5 है, कुल वोटर्स यहां 27318 है और कुल पोलिंग भूत यहां 243 बनाएगा, अगली सीट का रूख करते हैं, चितोर गण, ये भी एक बेहत बहत पून सीट है, नर्पत सिंग राजवी, यहां पर टिकेट कटा पहले नर्पत सिंग राजवी का विद्यादर नगर से, फिर उनको यहां पर बेजा गया, तो चंदरवान आक्या, कह यहां से टिकेट कटा नर्पत सिंग राजवी, नर्पत सिंग राजवी, यही वज़े थी कि इस पर सोचा गया, और फिर भैरो सिंग शेखावाजी का जिसे कहते हैं, सौ साल जन्व सताबदी का साल था, तो ऐसा कुछ नहीं किया जा सकता था, इसलिए उनके सामने सुरिंदर सिंग जाडवत को म मैदान में, सुरिंदर सिंग जाडवत भी आखरी की सुचियों में नाम आया, क्योंकि और भी विकल्ट से, लेकिन आखिर कार्ट टकर कौन दे सकता है, सुरिंदर सिंग जाडवत को मैदान में रहूँगा। पुरुष वोटर हैं, 1,35,656, महिला वोटर इस सीट पर 1,34,446, फ्रांग जेंडर हैं, 3, कुल वोटर सियां हैं, 2,70,105 और इस सीट पर पोलिंग भूद बनाए गए हैं, 277 झाल एावड़ग में में और अीन, क्यों हैं, 3,9,105, लोटर हैं, 236, टंट भी में डावब वोटर हैं, 2,35,60, वोटर हैं, 3,ñas प्रावफ जामें, 2,35, वोटर हैं, 276, 156, वोटर हैं, 2,35, 50,50, वोटर हैं, 3,1,遍, 107, वोटर प्रोंद प्राव झावश बनाट जे सीट क झाल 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 पर जाएंगे इस सीट के इतिहास पर जाएंगे तो फिर आपको एहसास होगा कि यहाँ बीजेपी बार-बार केंडिडेट को बदलती आएंगे बिलकुल उसी अंदाज में जैसे जालरा पाटन के अंदर केंडिडेट कॉंग्रिस बदलती आएंगे वहीं आपको अब बताते हैं कि यहाँ वोटर्स कितनी हैं वोटर्स की संक्या क्या यह सरा देखिए सरदारपूरा में अगर पुरुष वोटर्स की बात की जाये तो 131,131 है जबकि महिला वोटर्स की बात की जाये तो 1,26,049 है ट्राशेंडर एशц ChiD पर 21 है जबकि अगर कूल वोटर्स की बात की जाये तो 2,57,0191 वोटर्स है ये दरसल बुहा कड़ा है जिसमें से मान कर चलिए जहां तक मुझे लगता है कि 1,80,000 से शायद हो सकते है 2,00 के आसपास वोट यहां पड़े लेकिन वो यहां तै कर देंगे और लगबर तस्वीरें यहां पर तै ही होते है बिल्कुल सरदारपुरा के वोटर्स की तस्वीरें आपको बता रहे है पोलिंग डूट विजेंदर 225 पोलिंग डूट जी जालरा पाटन को ज़रा देखते हैं क्योंकि जालरा पाटन दूसरी होट सीट है अधिती यहां मुकावला किस किस के बीच में है अलांकि वहां कितना इस से फर्क पड़ता है कि मुकावला किस के बीच में एक अलग सवाल है लकिन यहां बीजेपी से पूर मुक्यमंत्री वस्तुना राज्ये को मैदान में उतारा गया है जबकि कॉंग्रेस के रामलाल चोहान यहां मैदान में है लेकिन यहां वोटा कितने है इसको एक बार जरा देख लेते है देखे वोटर्स अब तक आएं देख लिजेए जालावार पार्टन के वोटर्स विजेद्र 298 टोटल पोलिंग बूथ है बाकि वोटर्स पुरुष महिला ट्रांजेंडर कुल वोटर्स इस सीट पर चार ट्रांजेंडर है जबकि अगर कुल मादादा की बात की जाए तो 29810 इस सीट पर कुल वोटर्स है हम इसमें से कितने वोट कास्ट करने जाएंगे हम तो यही कहेंगे कि 100 पीजी जाहिए और इस महापर में अपनी बड़ी भूमिका को निभाईए वहीं नाद्वारा सीट पर टक्कर है डॉक्टर सीपी जोशी कॉंग्रेस के विश्व राद सिंग मेवार BJP से चुनाव मैदान में है यानि सीपी जोशी वर्सेज विश्व राद सिंग मेवार और ये भारतिय जद्धा पार्टी में अभी शामिल हुए थे और उसके बाद दोनों के बीच के टक्कर है अब इनके मविश्व का पैसला ये करेंगे क्योंकि इस सीट पर कुल वोटर्स की बाद करें दोलाक 38,539 हैं उनमें से पुरुष एक लाग 22,449 हैं मईला वोटर्स की बाद करें तो एक लाग 16,082 हैं इस सीट पर आठ ट्रांसजेंडर हैं और कुल पोलिंग बूत जो इस सीट पर है वो 237 पोलिंग बूत बनाए गए है टॉंक बहुत हॉट सीट रही है खास सौट पर 2018 से विजय इंद्र इसे टॉंक में जो कड़ी टककर है सचन पालेट के सामने बीजप्ती से अजीत सिंग मैता पिछली बार युनुस कांते जो इस बार इंडिपेंटन लड़ रहे हैं लेकिन इस बार अजीत सिंग मैता कहते हैं पूरी RSS अजीत सिंग मैता को सिंग राठोड और नरेंद्र बुडानिया का मुकाबला है तारा नगर सीट जैसे 2008 में हुआ था फ्लिप ठीक वैसे इस बार हुआ लेकिन तारा नगर सीट पर काफी टककर है माना चाहरो लगाता राजेंडा ठोड अपना चुडाओ प्रचार वहाँ पर कर रहे है अला कि पूरे सीकर और शिखावटी बेल्ट पर उनका इंपेक्ट रहता है लेकिन नरेन बुडानिया को भारतियन ताप पाटी न उता रहा है लेकिन इन दोनों की किस्मत का फैसला कौन करेगा ये वोटरस हम आपको बताते हैं कि जो किस्मत का फैसला करेंगे पोलिंग बूद 299 जिनके जरिये फैसला होगा कुल वोटरस यहां 3,5,332 हैं उनमें से अगर पुरुश वोटर की बात करें तो 1,60,416 हैं मैला वोटरस 1,44,913 हैं इस सेट पर 3 ट्रांसजेंडर हैं और ये दरसल तारणगर के वोटरस जो नरेंद्र वुडानिया या फिर राजेंद्र आठो जिसको भी चाहेंगे जिताकर विजहांसभा भेसे और अब जब इतनी टक्कर वाली होट सीटों की बात करें तो लक्षमंगर ये चूट नहीं सकता क्योंकि यहां से कॉंगरस के प्रदेश अध्यक्ष गोवन सिंग डुटासरा और सामने सुभाश महरिया में एक कड़ा मुकाबला नजर आ रहा है जाए एक तरफ डीजे पे हमने गोवन सिंग डुटासरा को डांस करते देखा तो वहीं बड़ा रोचक तरीका सुभाश मेरिया का भी राब काटे की टक्कर है अब इनका फैसला कॉल करें दोनों जानते हैं कि किस तरीके किस सियासत एक दूसरे के खिलाब उनको करनी है लेकिन ये दरसल वो आंकड़ा है जो इनकी तस्वीर को विधासभाग के अंदर पहुंचाएंगे या नहीं पहुंचाएंगे वेराल 288 पुल पॉलिंग वोट हैं जहां वोटर अपने वोट का इसमाल कर सकते हैं वोटर सियां 2,78,140 हैं उनमें से 1,43,003 पुरुश मद दाता हैं और 1,35,137 महिला मद दाता हैं ट्रांजेंडर इस सेट पर नहीं है जो भी परसला होगा वो 288,140 वोटर हैं जो करते हुए नजर आएगे बिल्कुल और विध्यादर नगर जब पहली लिस्ट पर दिन तब पार्टी के आई थी तो विध्यादर नगर उसके बाद तक भी चर्चा में रहा था और विध्यादर नगर से बात करेंगे दिया कुमारी सांसाथ दिया कुमारी को यहाँ पर उतारा गया और उनके सामने कॉंग्रेस के सीता राम अगरवाल मैदान में उत्रे बहुत पुराने सीताराम अगरवाल कॉंग्रेसी हैं इसके अलावा भी जिस तरीके से उन्होंने काम किया लेकिन क्योंकि विद्यादर नगर भारते जंदा पार्टी के की सीट पानी जाती है एक माना जाता है लंबे समय से उनके साथी तो यहां पर दिया कुमारी और यह सला करेंगे गुल वोटास हैं यहां तीन लाग एक तालिस हजार चेसो उन्चास भारी वरकम वोटास हैं दोसो तिरासी वोट पोलिंग बूद पर वोट डाल सकते हैं उनमें पुरुष मद्दाता की संख्या एक लाग सताथ हजार चेसो शियानवे है जबकि महिला वोटास बु्रासियां एक लाग 63 legislaf 51 है इस सीट पर तो ट्राइंटर है और विद्यादर्नगर में सीता सीता राम अग्रबाल जाएंगे या दियाक मारी जाएंगे 16lished आई और आदितृ खबाल की बात यह है कि एक के नाम में ईनाम में सीता राम है और दूसरे राम के वंशज कहते ह और यह तमाम वो सीटे हैं जहां पे टकर है, अब जोटवारा, यह वो सीटे हैं जिस पे ढोई पार्टियों के राजगित की राजणी Niati, तो कुलकर सामने नज़रा आती है जोटवारा सीट का खड़ा मुकाबला राजवर्दन सिंग राठोड कैबिनेट मंत्री रह चुके हैं सांसद है और उनके सामने अभिशेग चौधरी मैदान है अभिशेग चौधरी को जब उतारा तो ऐसा लग रहा था कहीं न कहीं कॉंग्रेस बहुत आखरी नाम उतारा और सबसे पहला नाम राजवर्दन सिंग राठोड़ का बीज़पी की पहली लिस्ट में आया था सांसद है और अब विदान सभा का चुनाव लड़ रहे हैं इनकी किस्मत का फैसला कौन करेगा इनकी किस्मत का फैसला मुझे लगता है आशू सिंग सुरपुरा करेगा बिल्कुल और उस पे सबकी नजर है और उस पे दोनों ही पार्टियों के साथ-साथ जिस तरह का अनायलिस सेल रहा है और शायद लग रहा है आपकी भी नजर उस पर टिकी हुई बिल्कुल लेकिन वोटर सचाहिए ही है कि आशू सिंग सुरपुरा को भी जो इस मैदान में लाए हैं दोड में लाएंगे या नहीं लाएंगे या जिताएंगे हराएंगे वो ये दरसला अकड़ा है पोलिंग बूत यहाँ पर 360 है आप जरा वोटर्स की संख्या देखिए वोटर्स हैं 4,28,066 ये शायद उस विधायसभा सीट में से एकजाएंगे सबसे ज्यादा वोटर है दो लाख 22,393 पुरुश वोटर है उसमें महिला वोटर दो लाख 5,673 है एक ट्रांसजेंडर है और भारी भरकम वोटर्स और भारी भरकम चेहरे एक और जबरदस सीट की चर्चा करते हैं सवाई मादूपूर और जब सवाई मादूपूर पर फर्स्ट इंडिया ने फ्लैश किया ब्रेक किया कि यहां से सांसद किरोडी मीना लड़ेंगे तो फोन का अंबार जैसे लग गया था तो आपको बताते हैं कि किरोडी लाल मीना राजसबास सांसद उनको यहां से उतारा गया है और इनके सामने दानिश अबरार मुक्किमंत्री सलाकार रह चुके हैं दानिश अबरार का अपने आप रोज के किस्से हैं सचिन पाइलट से लेकर रशोग गैलोग तक के खेमे का बैराल आज इन दोनों के सीर पे आशा मीना भी करी हैं शायद उन्होंने गरे दोनों का ही बिगार दिया है यह कह सकते हैं कि मीना साब का बिगरता नजर आ रहा है लेकिन फिर भी इनका फैसला कौन करेगा विजे इनका पैसला वोटर्स करेंगे और वोटर्स कितने हैं सवाई मादोपुर में वोटर्स हैं 1,35,773 पुरुष और महिला वोटर्स हैं 1,20,551 ट्रांसजेंडर 5 हैं कुल वोटर्स 2,56,329 हैं और पोलिंग बूत यहां बनाई है 242 इन दो चेहरों के साथ एक चेहरा और जोड़ में कितनी कामियाब होगी यह वो आखड़ा है जो सस्वीर को साथ और इस समय तीनों की नब्स काफी तेज होंगी एक और रोचक सीट पर आपको पूरा आखड़ा बताते हैं कोटा उत्तर दोनों ही पार्टियों के लिए बहुत ही अस्वंजस की स्थिति आ पर थी प्रत्य पर रोचक सीट है कोटा उत्तर अच्छा इसमें कुछ चीज़े हैं जो मैं जोड़ना चाहूं शायद शांती धारिवाल मुक्यमंत्री अशोग एलोत के कोटा से आए हैं और प्रलाद गुंजल को टिकट कैसे मिला इस उत्तर को ढूनने में वहां कई बड़े चैरों के ना 13153 है महिला मदाता इस सीट पर 125,449 है 13 ट्रांसजेंडर है कुल वोटर्स के अगर इस सीट पर बात की जाये तो 255,605 है जो कोटा में उत्तर ये देंगे कि वहां अगले विधाय कौन हो बिलकुल लगातार काटे की टक कर वाली सीट हम आपके सामने लेकर आ रहे हैं और आप खिमसर की बात करेंगे खिमसर पे किसकी टक कर है आपको बता देए हनुमान बेनिवाल और तेजश पाल मिर्दा मैदान में है लेकिन बेहत मेहत्पून सीट है सांसद RLP के एकलोते उसके बार तमाम तरीके की कहानी लेकिन फिलाल हनुमान बेनिवाल के साथ तेज पाल मिर्दा मैदान में उतरे अचा एक और चीज़ है वो डांस के लिए भी लोग प्रिय हुए इस चुनाव में और चाटा मारने के लिए लोग प्रिय हुए अलंकि इस सीट पर कौन जीतेगा कौन हारेगा क्योंकि जब हनुमान बेनिवाल सांसद बने तो इस सीट पर नारायन बेनिवाल चुनाव ठीक है लेकिन इनके किसमत का प्रैसला कौन करेगा वोटर्स जरा देख लेते हैं पुरुष मदाता इस सीट पर 147,609 है महिला मदाता 1,34,836 है फ्रांस जेंडर इस सीट पर नहीं है कुल वोटर्स के बात करें तो 2,82,445 है और पॉलिंग बूत 264 इस पर बनाए गए गए इसके बाद बात करेंगे नागौर में टककर की नागौर विधानसबा सीट आपको बता दे डॉक्टर जोती मिर्धा और उनके सामने हिरेंगर मिर्धा का मुकाबला और आपको बता दे जोती मिर्धा भारते जंता कॉंग्रेस से भारते पार्टी में गई थी और उसके बा और सबसे मैध्मून बात है कि भारत्य जंता पार्टी दसो सीटों पर कुछ कमाल करना चाहती थी और यही वज़ा थी कि जो जाट वोटर्स ये जाट बड़े नेताओं को अपने साथ साधना चाहती थी हलाकि इनके वोटर्स के संख्या आप से जो भी जीतेगा का जा रहा है जीतेगा तो मिर्दाई जीतेगा तो मिर्दाई ठीक है लेकिन वोटर्स कितने हैं वोटर्स जरा देके 149,947 पुरूश वोटर है मैला वोटर्स 13,366 है ट्रांसजेंडरी सीट पर पांच है कुल वोटर्स यहाँ 27,318 है और कुल पोलिंग भूट यहाँ 243 पनाएगा अगली सीट का रूख करते हैं चितोरगण यह भी एक बेहत वैत्पून सीट है नर्पत सिंग राजवी यहाँ पर टिकेट कटा पहले नर्पत सिंग राजवी का विद्यादर नगर से फिरों को यहाँ पर बेजा गया तो चंदरबान आक्या का यहाँ से टिकेट कटा था और लेकिन बीच में आप एक कड़ी भूल गए बयान वह बहुत इंटरस्टिंग था जो इन्हों ने दिया था बिल्कुल और यह पहले लड़ चुके नर्पत सिंग राजवी चितोर से चुना लड़ चुके यही वज़े थी कि इस पर सोचा गया और फिर भैरो सिंग सकता है उन्होंने अल्टिमेटम दे दिया था सभा करके कि हम कल तै करेंगे अगर कल दो बचे तक तै नहीं हुआ तो फिर रम तै कर लेंगे जैसे यहां से चंदरबान आक्या ने तै कर लिया कि नहीं मैं जनता की तरफ से मैदान में रहूंगा इन सब के बीच में मुकाब 246 फ्रांग जेंडर हैं तीन कुल वोटास यहां है दो लाग सतर हजार एक सो पांच और इस सेट पर पोलिंग भूत बनाए गए हैं दो सो सतर तर और देखिए इसके अलावा तिजारा जो आपको बता देंगी ये भी एक होट सीट रही है चर्चा में रही है पहले दिन से लेकर अब तक बाबा बालक नाथ जिनको लिए कहा जा रहा था कि वो बहरोड से चुनाओ लड़ सकते हैं वो मना करते आए और फिर तेजारा से उनको चुनाओ में उतारा गया खड़ा मुकाबला अचा रोचक बात यह है कि इम्रान खान उससे पहले बसपा के लिए चुन लेकिन चलिए दर्चक देख लेते हैं जो फैसला करेंगे और हम इसको क्योंकि यहां पूरा पॉर्राइजेशन करने की कोशिश की गई हम अपने वोटर्स को बताते हैं वक्त कोई पॉर्राइजेशन नहीं करें हम अधारें पुरुष वोटर्स यहां 13805 है महिला वोटर् प्रांजेंडर यहां एक हैं, पुल वोटर्स यहां 26660 हैं और पॉलिन भूत यहां बनाएगे हैं 207 अब देखे एक और मैत्पून सीट साचोर जहां से कॉंग्रेस के मंतरी आते थे और साचोर में उतारे गए जो सांसद है देव जी पटेल अब देखे यह जो साचोर की जो तक्कर है वो सियासी है आपको बता दें कि बीजेपी के देव जी पटेल सांसद यहां से चुनाव उतारे गए और कॉंग्रेस के सुक्राम उश्णोई मंतरी हैं और कहा जारा था एंटी इंकमेंसी तमाम चीजे लेकिन आखिर कार इनको उतारा गया तमाम और नाम थे लेकिन अब टक्कर काटे की क्योंकि यहां पर भी बारते जन्ता पार्टी के नाराज जो लोग हैं वो मैदान में हैं बिठाने की कोशिश तमाम चीजे अब जरा वोटर्स को देख लेते हैं वोटर्स कितने हैं इस सीट पर साचोर में पुरुष वोटर्स है 1,67,7 महिला वोटर्स है 1,48,197 ट्रांसजेंडर इस सीट पर शायद हमसे कुछ मिश्टेक हुई है इसको हम चेक करेंगे कुल वोटर्स यहां 3,15,200 69 और पोलिंग अब एक और मैथपून सीट जापे आमेर जैपूर इलाके की और देखे सबसे बड़ी बात है कि आमेर में डॉक्टर सतीश पूनिया पहले भी वो विदायक मां से रहे और इससे बड़ी बात है कि वो प्रदेश अध्यक्ष रहे थे अब उनके सामने प्रशान शर्मा जा सकती है लेकिन ऐसा नहीं हुआ केवल राजेंदर सिंग राठोड की सीट बदली गई सतीश पूनिया का भी नाम था उनकी नहीं बदली गई आमेर सीट में कड़ा मुकावला सतीश पूनिया वर्सेस प्रशान शर्मा जीतका मार्जन इस सेट पर पिछली बार भी कापी जेंडर यहां एक हैं कुल वोटास यहां दो लाक नवासी अजार पांसो सत्रा हैं और इस सेट पर पोलिंग बोत जो बनाए गए हैं वो बनाए गए हैं दो सो जुरुआत करते हैं उन सेटों की जहां काटे की टकर नहीं बलकि होट सीट है और जुरुआत करते हैं सरदार पुरा सीट से जहां मुक्यमंतरी अशोग गहलोथ पनाव महिंदर सिंग्रा ठोड के बीच में मुकाबला है अलगि इस सीट पर जब आप जाएंगे इस सीट के केंडिडेट को बदलती है बिलकुल उसी अंदाज में जैसे जालरा पाटन के अंदर केंडिडेट कॉंग्रिस बदलती है वहीं आपको अब बताते हैं कि यहां वोटर्स कितनी हैं वोटर्स की संक्या क्या यह सरदार देखिए सरदार पुरा में अगर पुरुष वोटर्स की बात की जाए तो 131,131 है जबकि महिला वोटर्स की बात की जाए तो 1,26,049 है ट्रांजेंडर इस सीट पर 21 है जबकि अगर कुल वोटर्स की बात की जाए तो 2,57,191 वोटर्स की बात की जाए तो 2,57,191 वोटर्स की बात की जिसमें से मान कर चलिए जहां तक मुझे लगता है कि 1,80,000 से शायद हो सकते है 2,00 के आसपास वोट यहाँ पड़े लेकिन वो यहाँ तै कर देंगे और लगबर तस्वीरें यहाँ पर तै ही होते है बिलकुल सरदारपुरा के वोटर्स की तस्वीरें आपको बता रहे हैं पोलिंग डूट विजेंदर, 225 पोलिंग डूट जी, जालरा पाटन को ज़रा देखते हैं क्योंकि जालरा पाटन दूसरी होट सीट है अधिती यहाँ मुकावला किस-किस के बीच में है अलांकि बहां कितना इस से फर्क पड़ता है कि मुकावला किस के बीच में एक अलग सवाल है लेकिन यहाँ बीजेपी से पूर मुख्यमंतरी वस्तुना राज्ये को मैदान में उतारा गया है जबकि कॉंग्रेस के रामलाल चोहान यहाँ मैदान में है लेकिन यहां वोटर कितने हैं? इसको एक बार ज़रा देख लेते हैं देखे वोटर अब तक आएं देख लिए जालावार पार्टन के वोटर विजेद्र 298 टोटल पोलिंग बूथ हैं बाकी वोटर पुरुष महिला ट्रांजेंडर कुल वोटर अगर पुरुष मद्दादा की बात की जाए तो 215,590 वोटर अब इसमें से कितने वोट कास्ट करने जाएंगे? हम तो यही कहेंगे कि 100 पीजी जाहिए और इस महापर में अपनी बड़ी भूमिका को निभाईए वही नादवारा सीट पर टक्कर है डॉक्टर सीपी जोशी कॉंग्रेस के विश्व राद सिंग मेवार बीज़पी से चुनाव मैदान में है यानि सीपी जोशी वर्सेज विश्व राद सिंग मेवार और ये भारतिय जद्दा पार्टी में अभी शामिल हुए थे और उसके बाद दोनों के बीच के टक्कर है अब इनके मुईशे का पैसला ये करेंगे क्योंकि इस सीट पर कुल वोटर्स की बाद करें दोलाक 38,539 हैं उनमें से पुरुष एक लाग 22,449 हैं मैला वोटर्स की बाद करें तो एक लाग 16,82 हैं इस सीट पर आठ ट्रांजेंडर हैं और कुल पोलिंग बूत जो इस सीट पर हैं वो 237 पॉलिंग बूत बनाए गए हैं तॉक बहुत होट सीट रही है खास सौट पर 2018 से विजय इंदर इसे टॉक में जो कड़ी टकर है सचन पालेट के सामने बीज़प्ती से अजीत सिंग मैता पिछली बार यूनुस कांते जो इस बार इंडिपेंडनेंट लड़ है भी चुके हैं चलिए लेकिन यहां का वोटर कितना है यह हम आपको बता रहे हैं पॉलिंग बूत इसमें 250 हैं अधीती कुल वोटास यहां 2,52,888 हैं उनमें से अगर पुरुष्ट वोटर के बात करें तो 1,29,445 है जबकि महिला वोटास से 1,23,389 हैं इस सीट पर प्रां का जिकर करेंगे तारा नगर जहां से राजेंद्र सिंह राठोड और नरेंद्र बुडानिया का मुकाबला है तारा नगर सीट जैसे 2008 में हुआ था प्लिप ठीक वैसे हिस बार हुआ लेकिन तारा नगर सीट पर काफी टक्कर है माना चारा वो लगाता राजेंद्र राठो कि जो किस्मत का फैसला करेंगे पोलिंग बू 299 जिनके जरीय फैसला होगा कुल वोटरस यहां 3,5,332 हैं उनमें से अगर पुरुश वोटर की बात करें तो 1,60,416 हैं मैला वोटरस 1,44,913 हैं इस इट पर 3 ट्रांसजेंडर हैं और ये दरसल तारणगर के वो वोटरस जो नर और अब जब इतनी टक्कर वाली होट सीटों की बात करें तो लक्षमंगर ये चूट नहीं सकता क्योंकि यहां से कॉंगरस के प्रदेश अध्यक्ष गोवन सिंग डोटासरा और सामने सुभाश महरिया में एक कड़ा मुकाबला नजर आ रहा है जाएंग तरफ डीजे पे ह हमने गोवन सिंग डोटासरा को डांस करते देखा तो वहीं बड़ा रोचक तरीका सुभाश मेरिया का विरा काटे की टक्कर है अब इनका फैसला कॉल करें दोनों जानते हैं कि किस तरीके कि सियासत एक दूसरे के खिलाप उनको करनी है लेकिन ये दरसल वो आंकड़ा है जो इनकी तस्वीर को विधासभाग के अंदर पहुंचाएंगे या नहीं पहुंचाएंगे बैराल दोस्वासी पुल पॉलिंग बोट हैं जहां बोटर अप बोटो पर दो लाग 78,140 वोटर हैं जो करते हुए नजर आएगे बिलकुल और विध्यादर नगर जब पहली लिस्ट भर दिन तब पार्टी के आई थी तो विध्यादर नगर उसके बाद तक भी चर्चा में रहा था और विध्यादर नगर से बात करेंगे दिया कुमारी स साथ दिया कुमारी को यहाँ पर उतारा गया और उनके सामने कॉंग्रेस के सीता राम अगरवाल मैदान में उत्रे बहुत पुराने सीता राम अगरवाल कॉंग्रेसी हैं इसके अलावा भी जिस तरीके से उन्होंने काम किया लेकिन क्योंकि विध्यादर नगर भारते लंबे समय से उनके साथ थी तो यहां पर दिया कुमारी और यह हाइलाइट है कि दिया कुमारी के सामने सीता राम अगरवाल दोनों की टक्कर है और लगातार चुना पुछार चुना पुछार और इस पर नहीं चे तोड़गर में भी नजर आएगा बैराल यहां कितने वोट यहां 163,951 है इस सीट पर दो ट्रांसजेंडर है और विद्या दर्नगर में सीता राम अगरवाल जाएंगे या दिया कुमारी जाएंगे और अदिती कमाल के बात यह है कि एक के नाम में सीता राम है और दूसरे राम के बंशज कहते हैं बिलकुल देगे और यह तमाम वो स सीटे हैं जहां पर टककरें अब जोटवारा क्यूंकि विद्या दर्नगर का जिकरा है तो जोटवारा का जिकराएगा और यह वो सीटे हैं जिस पर दोनों यह पार्टियों सभा का चुनाव लड़ रहे हैं इनकी किस्मत का फैसला कौन करें इनकी किस्मत का फैसला मुझे लगता है आश्यू सिंग सुरपुरा करेगा बिल्कुल और उस पे सबकी नजर है और उस पे दोनों ही पार्टियों के साथ साथ जिस तरह का अनालिसिस चल रहा है और शायद ल इनक्या देखिए वोटर से हैं चार लाख 28,000 सरसक यह शायद उस विधायसभा सीट में से एक जाए सबसे ज्यादा वोटर हैं दो लाख 22,393 पुरुष बोटर है उसमें महिला वोटर दो लाख 5,673 है एक ट्रांसजेंडर है और भारी भरकम बोटर्स और भारी भरकम चेहरे एक और जबरदस सीट की चर्चा करते हैं सवाई मादोपुर और जब सवाई मादोपुर पर फर्स्ट इंडिया ने फ्लैश किया ब्रेक किया कि यहां से सांसद किरोडी मीना लड़ेंगे तो फोन का अंबार जैसे लग गया था तो आपको बताते हैं कि किरोडी लाल मीना राजसबास सांसद उनको यहां से उतारा गया है और इनके सामने दानिश अबरार मुक्किमंत्री सलाकार रह चुके हैं दानिश अबरार का अपने आप रोज के किस्से हैं सचिन पाइलट से लेकर रशोग गैलोग तक के खेमे का बेराल आज इन दोनों की सीर पे आशा मीना भी कड़ी है शायद उन्होंने गड़े दोनों का ही बिगार दिया है यह कह सकते हैं कि मीना साब का बिगरता नजर आ रहा है लेकिन फिर भी इनका फैसला कौन करेगा विजे इनका फैसला वोटस करेंगे और वोटस कितने हैं बनाई है 242 इन दो चेहरों के साथ एक चेहरा और जोड़िये आशा मीना का क्योंकि इन दो चेहरों को जिताने हराने या फिर आशा मीना खुद भावनाओं के साथ खुद को भुनाने में कितनी कामियाब होगी ये वो आँखडा है जो सस्वीर को साथ। लेकिन फैसला मोहर लगने की बात थी कोटा उत्तर सीट पर टककर शांती दारिवाल और प्रलाद गुंजल पता था कि ये दोनों ही उत्रेंगे लेकिन देर लगी दोनों के नाम नाउंस होने में बेहद रोचक सीट है कोटा उत्तर अच्छा इसमें कुछ चीज़े हैं जो मै कि लोगों के कोटा से आ सकते हैं ठीक है लेकिन जो तस्वीर को साफ करेंगे वो दरसल ये बोटास हैं पॉलिंग बूद 236 हैं पुरुष मदाता एक लाग 30,153 हैं महिला मदाता इस सीट पर एक लाग 25,449 हैं तेरा ट्रांसजेंडर हैं कुल वोटास के अगर इस सीट पर की जाए तो 25,605 हैं जो कोटा में उत्तर ये देंगे कि वहां अगले विधाय कौन होगे बिलकुल लगातार काटे की टक्कर वाली सीट हम आपके सामने लेकर आ रहे हैं और आप खिमसर की बात करेंगे खिमसर पे किस की टक्कर है आपको बता दे हनुमान बेनिवाल और ते और चर्चित वो रहे हैं लेकिन बेहत मैत्पून सीट है सांसद आरेलपी के इकलोते उसके बार तमाम तरीके की कहानी लेकिन फिलाल हनुमान बेनिवाल के साथ तेज पाल मिर्दा मैदान में उत्र है अच्छा एक और चीज़ है वो डांस के लिए भी लोग प्रिया हुए इस चुनाव में और चाटा मारने के लिए लोग प्रिया है अलंकि सीट पर कौन जीतेगा कौन हारेगा क्योंकि जब हनुमान बेनिवाल सांसद बने तो इस सीट पर नारायन बेनिवाल चुनाव लड़ने लेकिन वो भूल सीट पर वापस आये और विदान सब्स चुनाव में वो मैदान में है और आजाद पार्टी के साथ गड़बंदन करके मैदान में और वहां की इर्दगेर्थ की अगर बात करें तो उस सीट पर इंपक्ट भी और दूसरी सीटों पर आरल पी का इंपक्ट देखने को मिल सकते हैं तीक है लेकिन इनके किसमत का वासला कौन कर इसके बाद बात करेंगे नागौर में टककर की नागौर विधानसबा सीट आपको बता दे डॉक्टर जोती मिर्धा और उनके सामने हिरेंदर मिर्धा का मुकाबला और आपको बता दे जोती मिर्धा भारते जंता कॉंग्रेस से भारते पार्टी में गई थी और उसके बा अब इस बार वो इंडिपेंडेंट लड़ रहे हैं इसले यहां के समीकरण बहुत कुछ होंगे और सबसे मैधकून बात है कि भारते जंता पार्टी दसो सीटों पर कुछ कमाल करना चाहती थी कि यही वज़ा थी कि जाट वोटर्स ही जाट बढ़े नेताओं को अपने साथ साधना चाहती थी हालाकि इनके वोटर्स के संख्या आप से जो भी जीतेगा का जा रहा है जीतेगा तो मिर्दाई है जीतेगा तो मिर्दाई है ठीक है लेकिन वोटर्स कितने हैं वोटर्स जरा देखे 1,49,947 पुरुश वोटर है महिला वोटर्स एक लाग 30,366 हैं ट्रांसजेंडरी सीट पर पांच हैं कुल वोटर्स यहां दो लाग 17,318 हैं और कुल पोलिंग भूट यहां 243 बनाए गए अगली सीट का रूख करते हैं चितोर गण यह भी एक बेहत बैदपून सीट है नर्पत सिंग राजवी यहां पर टिकेट कटा पहले नर्पत सिंग राजवी का विद्यादर नगर से फिर उनको यहां पर बेजा गया तो चंदरवान आख्या का यहां से टिकेट कटा था और लेकिन बीच में आप एक कड़ी भूल कई बयान वह बहुत इंटरस्टिंग था जो इन्हों ने दिया था बिल्कुल और यह पहले लड़ चुके हैं नर्पत सिंग राजवी चितोर से चुना लड़ चुके हैं यही वज़े थी कि इस पर सोचा गया और फिर भैरो हैं सौ साल जन्व सताबधी का साल था तो ऐसा कुछ नहीं किया जा सकता था इसलिए उनके सामने सुरेंदर सिंह जाडवत को मैदान में सुरेंदर सिंह जाडवत भी आखरी की सुचियों में नाम आया क्योंकि और भी विकल्ग थे याकिन आखिर कार्ट कर कौन दे सकता है स उन्होंने अल्टिमेटम दे दिया था सभा करके कि हम कल तै करेंगे, अगर कल दो बजे तक तै नहीं हुआ तो फिर हम तै कर लेंगे, जैसे यहां से चंदरवान आक्या ने तै कर लिया कि नहीं, मैं जनता की तरफ से मैदान में रहूँगा, इन सब के बीच में मुकाबले मे चंदरवान आक्या कितना रहेंगे, वो तो परिणाम बताएंगे लेकिन जो वोटास हैं, वो किसके साथ हैं, वो तीन तारीक को पता चलेगा हैं कितने ये हम बता देते हैं, पुरुष वोटार हैं, एक लाग पैंतीस हजार छे सो चपन, मैला वोटारी सीट पर एक लाग तिजारा जो आपको पता देंगे, ये भी एक होट सीट रही है, चर्चा में रही है, पहले दिन से लेकर अब तक, बाबा बालक नाथ जिनको ये कहा जा रहा था कि वो बैरोड से चुनाओ लड़ सकते हैं, वो मना करते आएं, और फिर तिजारा से उनको चुनाओ में उता तिजारा गयार कॉंग्रेस के साथ और अब दोनों के बीच में कड़ा मुकाबला और सीधा सीधा पॉलराइजेशन वाला यहाँ पर, इन्होंने एक बयान दिया था बाब बालक नाथ में, कि ये कोई कॉई बीज़पी का मैच नहीं है, भारत-पाकिस्तान का मैच लेकिन चलिए दर्चक देखे लेते हैं, जो फैसला करेंगे, और हम इसको क्योंकि यहाँ पूरा पॉलराइजेशन करने की कोशिश की गई, हम अपने वोटर्स को बताते हैं कोई पॉलराइजेशन नहीं करें, हम बतारें पुरुष वोटर्स यहाँ एक लाग अर्तिस 1660 हैं और पॉलिंग भूत यहाँ बनाएगे हैं 207. लेकिन अब तककर काटे की, क्योंकि यहाँ पर भी बारते जन्ता पार्टी के नाराज जो लोग हैं, वो मैदान में हैं, बिठाने की कोशिश तमाम चीज़े हुई, लेकिन ऐसे में फिलाल वोटर्स क्या तैय करेंगे, आप बताएगे। शायद हमसे कुछ मिश्टेक हुई है, इसको हम चेक करेंगे, कुल वोटर्स यहाँ 315,200,69 और पोलिंग भूत है, 321, इस सीट को जरा करेक्ट कीजिगे, इसमें ट्रांसजेंडर के संख्या, शायद हम कॉपी कर गएं और इसलिए, इसको बाद में एक बार फिर से आपको सतीश पूनिया, पहले भी वो विदायक मा से रहे, और इससे बड़ी बात है कि वो प्रदेश अध्यक्ष रहे थे, अब उनके सामने प्रशान शर्मा, कुछ भी नया नहीं है, लेकिन उमीदे कहीं न कहीं यहां से इस चुनाव से कुछ अलग तरीके किये हैं, प्रशान श प्रशान शर्मा, जीत का मारजन इस सेट पर पिछली बार भी काफी खम था और उस मारजन को बढ़ाया घटाया, जा सकता है इन वोटर्स को अपने पक्ष में करके, पुरुष वोटर्स इस सेट पर है एक लाग इक्यावन अजार एक सो ग्यारा, मैला वोटर है एक लाग 38,045, ट्रांस जेंडर यहाँ एक है, कुल वोटर्स इहाँ दो लाग, 89,517 है और इस सेट पर पोलिंग बोत जो बनाए गए है, वो बनाए गए है, दो सो जुरुआब करते हैं उन सेटों की जहां कांटे की टक्कर नहीं, बलकि होट सीट है, और शुरुआत करते हैं सरदा के इतिहास पर जाएंगे, तो फिर आपको एहसास होगा कि यहाँ बीजेपी बार-बार कैंडिडेट को बदलती है, बिलकुल उसी अंदाज में जैसे जालरा पाटन के अंदर कैंडिडेट कॉंग्रिस बदलती है, वहीं आपको अब बताते हैं कि यहाँ वोटर्स कितनी है वोटर्स की संक्या क्या है? बड़े, लेकिन वो यहाँ तै कर देंगे और लगबर तस्वीरें यहाँ पर तै ही होती है बिलकुल सरदार्पुरा के वोटर्स की तस्वीरें आपको बता रहे हैं पोलिंग डूत विजेंदर, 225 पोलिंग डूत जी, जालरा पाटन को जरा देखते हैं क्योंकि जालरा पाटन दूसरी होट सीट है अधिती विजेंदर, 298 टोटल पोलिंग बूत हैं बाकी वोटर्स, पुरुष, महिला, ट्रांजेंडर, कुल वोटर्स बिलकुल अगर पुरुष, मधदादा की बात की जाए तो 1,55590 वोटर्स हैं जबकि महिला वोटर्स की बात की जाए तो 1,464 वोटर, 216 इस seat पर 4 transgender हैं जबकि अगर कुल मदाता की बात की जाए, कुल वोटास की बात की जाए, तो 2,97,810 इस seat पर कुल वोटास है, अब इसमें से कितने वोटकास्ट करने जाएंगे, हम तो यही कहेंगे कि 100 पीजी जाएए और इस महापर में अपनी बड़ी भूमिका को वही नादवारा seat पर टक्कर है, डॉक्तर सीपी जोशी कॉंग्रेस के विश्वराद सिंग मेवार, बीजेपी से चुनाव मैदान में है, यानि सीपी जोशी वर्सेज विश्वराद सिंग मेवार, और ये भारतिय जद्दा पार्टी में भी शामिल हुए थे और उसके बा बात करें तो एक लाग 16,082 हैं, इस सीट पर आट ट्रांसजेंडर हैं, और कुल पोलिंग बूट जो इस सीट पर हैं, वो 237 पोलिंग बूट बनाए गए हैं टॉक बहुत हॉट सीट रही है, खास सौट पर 2018 से विजय इंदरू, इसे टॉक में जो कड़ी टककर है, सचन पाइलेट के सामने, बीजेप्ती से अजीत सिंग मेता, पिशली बार, युनुस खांते जो इस बार इंडिपेंडनेंट लड़ रहे हैं, लेकिन इस बार, अज अजीत मेता को चुनाओं में, जिताने, लड़ाने, तमाम चीजों के लड़ जाती है, वोटर्स अपने प्रत्याशी को विधा सभा में उंग्चा देंगे, और एक और होट सीट तारनगर का जिक्र करेंगे, तारनगर जहां से राजेंद्र सिंग राठोड और नरेंद्र बुडानिया का मुकाबला है, तारनगर सीट जैसे 2008 में हुआ था, फ्लिप ठीक वैसे इस बार नरेंद्र बुडानिया को भारतियंता पाटी नोता रहा है, लेकिन इन दोनों की किस्मत का फैसला कौन करेगा, ये विजेंद्र आपको बताते हैं कि जो किस्मत का फैसला करेंगे, पोलिंग बूद 299 जिनके जरिये फैसला होगा, कुल वोटरस यहां 3,5,300, 32 हैं उनमें स या फिर राजेंद्र आठो, जिसको भी चाहेंगे, जिताकर विजहांसभा है से और अब जब इतनी टककर वाली होट सीटों की बात करें तो लक्षमंगर ये चूट नहीं सकता, क्योंकि यहां से कॉंग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष गोवन सिंग डुटासरा और सामने सुभाश महरिया में एक कड़ा मुकाबला नजर आ रहा है, जाएंग तरब डीजे पर हमने गोवन सिंग डुटासरा को डांस करते देखा, तो वहीं बड़ा रोचक तरीका सुभाश मेरिया का भी रा, काटे की टककर है, अब इनका फैसला कॉल करें। पुरुष मत दाता है, और 1,35,137 महिला मत दाता है, ट्रांजेंडर इस सेट पर नहीं है, जो भी परसला होगा, वो 288,140 वोटर हैं, जो करते हुए नजर आएगे। मैदान में उत्रे, बहुत पुराने सीताराम अगरवाल कॉंग्रेसी हैं, इसके अलावा भी जिस तरीके से उन्होंने काम किया, लेकिन क्योंकि क्योंकि विद्यादर नगर भारते जर्दा पार्टी के की सीट पानी जाती है, एक माना जाता है लंबे समय से उनके साथ ही, तो यहां पर दिया कुमारी और यह हाइलाइट है, कि दिया कुमारी के सामने सीताराम अगरवाल दोनों की टककर है और लगातार चुनापर चार् सिर्फ इस पर नहीं चितोड़गर में भी नज़र आएगा, बेराल यहां कितने वोटास हैं, जो पैसला करेंगे, गुल वोटास हैं, यहां 3,41,649, भारी वरकम वोटास हैं, 283 वोट पोलिंग बूद पर, वो वोट डाल सकते हैं, उनमें पुरुष मदाता की संख्या, 1, 1,67,699 हैं, जब कि महीला वोटास यहां 1,63,951 हैं, इस सीट पर तो ट्रांसजेंडर हैं, और विद्या दरनगर में, सीता, सीताराम अगरवाल जाएंगे, या दिया कुमारी जाएंगे, और अधिती कमाल के बात यह हैं, कि एक के नाम में सीताराम हैं, और दूसरे राम के वन्शज कहते हैं, बिलकुल देगे, और यह तमाम वो सीटे हैं, जहां पे टक्कर है, अब जोटवाला, क्योंकि विद्या दरनगर का जिकरा है, तो जोटवाला का जिकराएगा, और यह वो सीटे हैं, जिस पर दोनों ही पार्टियों की राजनीती एकदम कुल कर सामने कॉंगरेस बहुत आखरी नाम उतारा, और सबसे पहला नाम राजवार्दन सिंग डाटोर का, बीज़ेपी की पहली लिस्ट में आया था, सांसद है, और अब विदान सभा का चुनाव लड़ रहे हैं, इनकी किस्मत का फैसला कौन करेगा, इनकी किस्मत का फैसला मुझे ल लाए हैं, दोड में लाएंगे या नहीं लाएंगे या जिताएंगे हराएंगे, वो ये दरसला आखड़ा है, बोलिंग बूत यहां पर 360 हैं, आप जरा वोटर्स की संख्या देखिए, वोटर्स हैं, चार लाख अटाइस हजार सरसक, ये शायद उस विदान सभा सीट में स सबसे ज्यादा वोटर हैं, दो लाख 22,393 पुरुष वोटर हैं, उसमें महिला वोटर दो लाख 5,673 हैं, एक ट्रांसजेंडर हैं, और भारी भरकम वोटर्स और भारी भरकम चेहरे, एक और जबरदस सीट की चर्चा करते हैं सवाई मादूपूर, और जब सवाई पर फर्स्ट इंडिया ने फ्लैश किया, ब्रेक किया कि यहां से सांसद किरोडी मीना लड़ेंगे तो फोन का अंबार जैसे लग गया था, तो आपको बता दें किरोडी लाल मीना राजसबास सांसद उनको यहां से उतारा गया है, और इनके सामने दानिश अबराद, मुक् आपका बिगरता नजर आ रहा है, लेकिन फिर भी इनका फैसला कौन करेगा, विजेन? अपिर आशा मीना खुद भावनाओं के साथ खुद को भुनाने में कितनी काम्याब होगी, यह वो आंकड़ा है, जो उस तस्वीर को साफ़ा है, और इस समय तीनों की नब्स काफी तेज होगी, एक और रोचक सीट पर आपको पूरा आंकड़ा बताते हैं, कोटा उत्तर, दोनों ही पार्टियों के लिए बहुत ही अस्वंजस की स्थिति आ पर थी, प्रत्याशी तयार थे, लेकिन फैसला मोहर लगने की बाद थी, कोटा उत्तर सीट पर टककर, शांती दारिवाल और प्रलाद गुंजल, पता था कि यह दोनों ही उत्तरेंगे, लेकिन देर लगी दोनों के नाम अनाउंस होने में, बेहद रोचक सीट है, कोटा उत्तर, अच्छा इसमें कुछ चीज़े हैं जो मैं जोड़ना चाहूं, शायद शांती दारिवाल मुक्यमंत्री अशोग एलोत के कोटा से आए हैं, और प्रलाद गुंजल को टिकट कैसे मिला, इस उत्तर को ढूंडने में, वहां कई बड़े चैरों के नाम इर्दगर्द घूंगते रसाल हैं, कई लोगों के कोटा से आ सकते हैं, ठीक है, लेकिन जो तस्वीर को साफ करेंगे, वो दर असल ये वोटास हैं, पॉलिंग बूद 236 हैं, पुरुष मदाता 1,30,153 हैं, महिला मदाता इस बिल्कुल लगातार काटे की टककर वाली सीट हम आपके सामने लेकर आ रहे हैं, और आप खिमसर की बात करेंगे, खिमसर पे किस की टककर हैं आपको बता दें, हनुमान बेनिवाल और तेजपाल मिर्दा मैदान में हैं, हनुमान बेनिवाल खुशायद उनका जेकर उनके ब बात करना सबको बहुत अच्छे सा पता है लगातार चुनाओ प्रजार में काफी कुछ और चर्चित वो रहे हैं लेकिन बेहत मैत्पून सीट है सांसद आरेलपी के एकलोते उसके बार तमाम तरीके की कहानी लेकिन फिलाल हनुआन बेनिवाल के साथ तेज पाल मिर्दा मैद लड़ने लेकिन वो मूल सीट पर वापस आये और विदानसवा चुनाओं में वो मैदान में है और आजाद पार्टी के साथ गडबंदन करके मैदान में और वहां की इर्दगेर्थ की अगर बात करें तो उस सीट पर इंपक्ट भी और दूसरी सीटों पे आरेलपी का 18445 और पोलिंग बूत 264 इस पर बनाए गए है इसके बाद बात करेंगे नागोर में टक्कर की नागोर विदानसवा सीट आपको बता दे डौक्टर जोती मिर्दा और उनके सामने हिरेंदर मिर्दा का मुकाबला और आपको बता दे जोती मिर्दा भारते जन्ता कॉंग्रेस से भारते जन्ता पार्टी में गई थी और उसके बाद हिरंदर मिर्दा का मुकाबला वैसे कह रहे थे कि अल्पसंख्या यहाँ पर लड़ाए जाने से यह तमाम चीज़ थी जाट वोटर्स जाट बड़े नेताओं को अपने साथ साधना चाहती थी हलाकि इनके वोटर्स के संख्या आप से लिए जो भी जीतेगा का जा रहा है जीतेगा तो मिर्दा ही जीतेगा तो मिर्दा ही ठीक है लेकिन वोटर्स कितने हैं वोटर्स जरा देके 149,947 पुरुष माइला वोटर्स एक लाग तीस अजार तीन सो चियासट हैं, ट्रांसजेंडरी सीट पर पांच हैं, कुल वोटर्स यहाँ दो लाग सतर अजार तीन सो अठारा हैं और कुल पोलिंग भूत यहाँ दो सो तिरतानीस बनाए गए अगली सीट का रूख करते हैं, चितोर गण, ये भी एक बेहत वैत्पून सीट है, नर्पत सिंग राजवी, यहाँ पर टिकेट कटा पहले नर्पत सिंग राजवी का विद्यादर नगर से फिर उनको यहाँ पर बेजा गया, तो चंदरबान आक्या का यहाँ से टिकेट कटा लेकिन बीच में आप एक कड़ी भूल कई बयान, वो बयान बहुत इंटरस्टिंग था जो इन्हों ने दिया था, बिल्कुल, और ये पहले लड़ चुके हैं, नर्पत सिंग राजवी, चितोर से चुना लड़ चुके हैं, यही वज़े थी कि इस पर सोचा गया, और फिर भेरो सिंग शेखावजी का, जिसे कहते हैं, सो साल, जन्व सताबदी का साल था, तो ऐसा कुछ नहीं किया जा सकता था, इसलिए उनके सामने सुरिंदर सिंग जाडवत को मैदान में, सुरिंदर सिंग जाडवत भी आखरी की सुचियों में नाम आया, क्योंकि और भी विकल से, लेकिन आखिर कार्ट टकर कौन दे सकता है, सुरिंदर सिंग जाडवत को मैदान में रहूंगा, इन सब के बीच में मुकाबले में, चंदरवान आक्या कितना रहेंगे, वो तो परिणाम बताएंगे, लेकिन जो वोटास हैं, वो किस के साथ हैं, वो तीन तारीक को पता 24,656, महिला वोटारी सीट पर 1,34,446, फ्रांक जेंडर हैं तीन, कुल वोटास यहां हैं 2,70,105 और इस सीट पर पोलिंग भूद बनाए गए हैं 217 और देखिए, इसके अलावा तिजारा, जो आपको बता देंगी, ये भी एक होट सीट रही है, चर्चा में रही है, पहले दिन से लेकर अब तक, बाबा बालक नाथ, जिनको इले कहा जा रहा था कि वो बैरोड से चुनाव लड़ सकते हैं, वो मना करते आएं, और फिर ति तककर को और कड़ी बनाने के लिए, इमरान खान को जोड़ा गया कॉंग्रेस के साथ, और अब दोनों के बीच में कड़ा मुकाबला, और सीधा सीधा पॉलराइजेशन वाला यहाँ पर, इन्होंने एक बयान दिया था बाब बालक नाथ में, कि ये कोई कॉंग्रेस बीज अब दारें, पुरुष वोटर यहाँ एक लाग 38,805 हैं, महिला वोटर एक लाग 22,854 हैं, ट्रांजेंडर यहाँ एक हैं, कुल वोटर यहाँ दो लाग 61,660 हैं, और पॉलिंग भूत यहाँ बनाए गया हैं 207 अब देखे, एक और मैत्पूल सीट साचोर, जहां से कॉंग्रेस के मंतरी आते थे, और साचोर में उतारे गए, जो सांसद है, देव जी पटेल, अब देखे, ये जो साचोर की तक्कर है, वो सियासी है, आपको बता दें कि बीजेपी के देव जी पटेल, सांसद यहां से चुनाव में उतारे गए, और कॉंग्रेस के सुक्राम विश्णोई, मंतरी हैं, और कहा जारा था, एंटी इंकमेंसी, तमाम चीजें, लेकिन आखिरकार इन पो उतारा गया, तमाम और नाम थे, लेकिन अब टक्कर काटे की, क्योंकि यहां पर भी, बारते जन्ता पार्टी लेकिन नाराज जो लोग हैं, वो मैदान में हैं, बिठाने की कोशिश तमाम चीजें हुई, लेकिन ऐसे में फिलाल वोटर्स क्या टेय करेंगे, आप बताएंगे, बिल्कुल अदीती नाराजगी का जिक्र किया, तो मुझे याद आए कि इस चुनाव में जो सबसे पहले गाड़ी तूटने की तस्वीर आई थी, वो सांचोर सीट से ही आई थी, अब जरा वोटर्स को देख लेते हैं, वोटर्स कितने हैं, इस सीट पर सांचोर में पुरुष वोटर्स है, एकलाग सट सट हाजार साथ, महिला वोटर्स से एकलाग 48,197, ट्रांसजेंडर इस सीट पर शायद हम से कुछ मिस्टेक हुई है, इसको हम चेक करेंगे, कुल वोटर्स यहाएं, तीन लाग 15,200, 69 और पोलिंग भूत हैं, 321, इस सीट को जरा करेक्ट कीजिएगे, इसमें ट्रांसजेंडर के संख्या, शायद हम कॉपी कर गए हैं और इसलिए, इसको बाद में एक भी वो विदायक महां से रहें, और इससे बड़ी बात है कि वो प्रदेश अध्यक्ष रहे थे, अब उनके सामने प्रशांत शर्मा, कुछ भी नया नहीं है, लेकिन उमीदे कहीं न कहीं, यहां से इस चुनाव से कुछ अलग तरीके किये हैं, प्रशांत शर्मा पहले भी से चुनाव लड़े थे, सतीश पूनिया लड़े थे, हालाकि यह माना जाह रहा था कि सतीश पूनिया की सीद बदली जा सकती है, लेकिन ऐसा नहीं हुआ, केवल राजेंदरु सिंग राठोड की सीद बदली गई, सतीश पूनिया का भी नाम था, उनकी नहीं बदली गई, पुरुश वोटर इस सीट पर है 1,51,111, मैला वोटर है 1,38,045, ट्रांसीटर यहां 1 है यहां 2,89,517 हैं और इस सीट पर पोलिंग बूत जो बनाए गए हैं эфф क्या बनाए गए हैं जहां कांटे की टक्कड नहीं बलकि हॉट सीट है और शुरुबात करते हैं सर्दार पुरा सीट से जहां मुक्यमंतरी अशोग गहलोग पनाम महिंदर सिंगरा टोर के बीच में मुकाबला है अलकि इस सीट पर जब आप जाएंगे इस सीट के इतिहास पर जाएंगे तो फिर आपको एहसास होगा कि यहां बीजेपी बार बार क कितने हैं वोटर्स की संक्या क्या यह जरा दिखिए सर्दार पुरा में अगर पुरुष वोटर्स की बात की जाए तो 13,131 हैं जबकि महिला वोटर्स की बात की जाए तो 1,26,049 हैं ट्रांजेंडर इस सीट पर 21 हैं जबकि अगर कुल वोटर्स की बात की जाए तो 2,57,191 91 वोटर है यह दरसल भूँआ खड़ा है जिसमें से मान कर चलिए जहां तक मुझे लगता है कि 180,000 से शायद हो सकते हैं 2,000,000 के आसपास वोट यहां पड़े लेकिन वो यहां तै कर देंगे और लगबल तस्वीरें यहां पर तै ही होते हैं बिल्कुल सरदारपुरा के वोटर्स की तस्वीरें आपको बता रहे हैं पोलिंग डूट विजेंदर, 225 पोलिंग डूट जी, जालरा पाटन को ज़रा देखते हैं क्योंकि जालरा पाटन दूसरी होट सीट है अधिती यहां मुकाबला किस-किस के बीच में है अलांकि वहां कितना इस से फर्क पड़ता है कि मुकाबला किस के बीच में एक अलग सवाल है लेकिन यहां बीजेपी से पूर मुख्यमंत्री वस्तुना राज्ये को मैदान में उतारा गया है जबकि कॉंग्रेस के रामलाल चोहान यहां मैदान में है लेकिन यहां वोटर कितने हैं इसको एक बार ज़रा देख लेते हैं जबकि वोटर जब तक आएं देख लिए जालावार पार्टन के वोटर विजेद्र 298 टोटल पोलिंग बूट हैं बाकि वोटर पुरुष महिला ट्रांजेंडर कुल वोटर बिल्कुल अगर पुरुष मदाता की बात की जाए तो 51,590 वोटर जबकि महिला वोटर की बात की जाए तो 1,44,216 हैं इस सेट पर 4 ट्रांजेंडर हैं जबकि अगर कुल मदाता की बात की जाए कुल वोटर की जाए तो 2,97,810 इस सेट पर कुल वोटर हैं हम इसमें से कितने वोट कास्ट करने जाएंगे हम तो यही कहेंगे कि 100 पीज दी जाहिए और इस महापर में अपनी बड़ी भूमिका को निभाइए इस सेट पर आठ ट्रांजेंडर हैं और कुल पोलिंग बूत जो इस सेट पर हैं वो 237 पोलिंग बूत बनाए गए हैं टॉक बहुत होट सीट रही है खास सौट पर 2018 से विजय इंदर इसे टॉक में जो कड़ी टककर है सचन पालेट के सामने बीजप्ती से अजीत सिंग मेता पिशली बार यूनुस कांते जो इस बार इंडिपेडनेंट लड़ रहे हैं लेकिन इस बार अजीत सिंग मेता कहते हैं पूरी आरेसस अजीत सिंग मेता को चुनाओं में जिताने लड़ाने तमाम चीजों के लड़ जाती है और 2013-2018 तक अजीत मैता हैं यहां से विधायक रहे भी चुके हैं चलिए लेकिन यहां का वोटर कितना हैं यह हम आपको बता रहे हैं पॉलिंग बूत इसमें 250 हैं अधीती कुल वोटर से यहां 2,52,888 हैं उनमें से अगर पॉलिंग बूत हैं जहां से यह सब वोट करके अपने प्रत्याशी को विधान सभा में उंग्चा देंगे और एक और होट सीट तारणगर का जिक्र करेंगे तारणगर जहां से राजेंद्र सिंग राठोड और नरेंद्र बुडानिया का मुकाबला है वैसे ही इस बार हुआ लेकिन तारणगर सीट पर काफी टककर है माना चारो लगाता राजेंद्र ठोड अपना चुडाओ प्रचार वहाँ पर कर रहे है अला कि पूरे सीकर और शिखावटी बेल्ट पर उनका इंपैक्ट रहता है कुल वोटरस यहां 3,5,332 है उनमें से अगर पूरुश वोटर की बात करें तो 1,60,416 है मैला वोटरस 1,44,913 है इस सेट पर 3 ट्रांसजेंडर है और ये दरसल तारा नगर के वोटरस जो नरेंद्र वुडानिया या फिर राजेंद्र आठो जिसको भी चाहेंगे जिताकर विजहांसभा फेसे और अब जब इतनी टक्कर वाली होट सीटों की बात करें तो लक्षमंगर ये चूट नहीं सकता क्योंकि यहां से कॉंगरस के प्रदेश अध्यक्ष गोवन सिंग डुटासरा और सामने सुभाश महरिया में एक कड़ा मुकाबला नजर आ रहा है जाएंग तरफ डीजे पे हमने गोवन सिंग डुटासरा को डांस करते देखा तो वहीं बड़ा रोचक तरीका सुभाश मेरिया का विरा काटे की टक्कर है अब इनका फैसला कॉल करें और दोनों के बीचे में मुकाबले हो चुके हैं दोनों जानते हैं कि किस तरीके कि सियासा देख दूसरे के खलाब उनको करनी है लेकिन ये दरसल वो आंकड़ा है जो इनकी तस्वीर को विधासभा के अंदर पहुंचाएंगे या नहीं पहुंचाएंगे बैराल 288 पुल पॉलिंग बोट हैं जहां बोटर अपने बोट का इसमाल कर सकते हैं वोटर सियां 2,78,140 हैं उनमें से 1,43,003 पुरुश मद दाता हैं और 1,35,137 महिला मद दाता हैं ट्रांजेंडर इस सेट पर नहीं है जो भी परसला होगा वो 280 बोटो पर 2,78,140 वोटर हैं जो करते हुए नज़र आएगे बिल्कुल और विद्यादर नगर जब पहली लिस्ट भार दिन तब पार्टी के आई थी तो विद्यादर नगर उसके बाद तक भी चर्चा में रहा था और विद्यादर नगर से बात करेंगे दिया कुमारी सांसाथ दिया कुमारी को यहाँ पर उतारा गया और उनके सामने कॉंग्रेस के सीता राम अगरवाल मैदान में उत्रे बहुत पुराने सीताराम अगरवाल कॉंग्रेसी हैं इसके अलावा भी जिस तरीके से उन्होंने काम किया लेकिन क्योंकि विद्यादर नगर भारतेशनता पाटी के की सीट पानी जाती है एक माना जाता है लंबे समय से उनके साथी तो यहां पर दिया कुमारी और यह हाइला यहां तीन लाग एक तालीस हजार चेसो उन्चास भारी वरकम वोटास हैं 283 वोट पोलिंग बूद पर वोट डाल सकते हैं उनमें पुरुष मद्दाता की संख्या एक लाग सताता जार चेसो शियानवे है जबकि महिला वोटास यहां एक लाग तरेसट हजार नोसो इक्या इस सीट पर दौं ट्रां जिंडर है और विद्या दरनगर में सीटाराम अगरवाल जाएंगे या दियाकुमारी जाएंगे और अदिति कमाल के बात यह है कि एक के नाम में सीटाराम है और दूसरे राम के बंशज कहते हैं बिलकुल देगे और यह तमाम वो सीटे हैं जहांपे टककर है अब जोटवाड़ा क्योंकि विद्या दर्टिंगर का जिकर आये तो जोटवाड़ा का जिकर आएगा और यह वो सीटे हैं जिसपे दोनों ही पार्टियों की राजशनीती एकदम कुलकर सामने नजर आती है सांसद है और उनके सामने अभिशेक चौदुरी मैदान है अभिशेक चौदुरी को जब उतारा तो ऐसा लग रहा था कहीं न कहीं कॉंग्रेस बहुत आखरी नाम उतारा और सबसे पहला नाम राजिवार्दन सिंग राटोर का बीज़पी की पहली लिस्ट में आया था किस्पत का फैसला कौन करेगा है? इनकी किस्मत का फैसलar मूझे लगता है आशेु सिंग सुर्पुरा करेगा है अब इस पर सबकी नजर है और उस पर दोनुख़ी पार्टियों के साथ साथ जिस तरह का अनेलिस से चल रहा है और शायद लग रहा है आपकी आपकी भी वोटस हैं 4,28,000 सरसक यह शायद उस विधायसभा सीट में से एक जाहें सबसे ज्यादा वोटर हैं 2,23,93 पुरुष वोटर हैं उसमें महिला वोटर 2,05,673 हैं एक ट्रांसजेंडर है और भारी भरकम वोटस और भारी भरकम चेहरे एक और जबरदस सीट की चर्चा करते हैं सवाई मादुपूर और जब सवाई मादुपूर पर फर्स्ट इंडिया ने फ्लैश किया ब्रेक किया कि यहां से सांसद किरोडी मीना लड़ेंगे तो फोन का अंबार जैसे लग गया था तो आपको बता दें कि किरोडी लाल मीना राजसबास सांसद उनको यहां से उतारा गया है और इनके सामने दानिश अबरार मुख्यमंत्री सलाकार रह चुके हैं दानिश अबरार का अपने आप रोज के किस्से हैं सचिन पाइलट से लेकर अशोग गैलोग तक के खेमे का बेराल आज इन दोनों की सीर पे आशा मीना भी कड़ी है शायद उन्होंने गणे दोनों का ही बिगार दिया है यह कह सकते है कि मीना साब का बिगरता नजर आ रहा है लेकिन फिर भी इनका फैसला कौन करेगा विजे इनका फैसला वोटर्स करेंगे और वोटर्स कितने हैं सबाइमादोपुर में वोटर्स हैं 1,35,777 पुरुष और महिला वोटर्स हैं 1,20,551 ट्रांसजेंडर 5 हैं कुल वोटर्स 2,56 1,329 हैं और पोलिंग बूत यहां बनाई है 2,42 इन दो चेहरों के साथ एक चेहरा और जोड़िये आशा मीना का क्योंकि इन दो चेहरों को जिताने हराने या फिर आशा मीना खुद भावनाओं के साथ खुद को भुनाने में कितनी कामयाब होगी ये वो आखड़ा है जो सस और इस समय तीनों की नबस काफी तेज होंगी एक और रोचक सीट पर आपको पूरा आखड़ा बताते हैं कोटा उत्तर दोनों ही पार्टियों के लिए बहुत ही अस्वंजस की स्थिति आ पर थी प्रत्याशी तयार थे लेकिन फैसला मोहर लगने की बात थी कोटा उत्तर स जाहूं शायद शांती धारिवाल मुक्यमंतरी अशोग एलोट के कोटा से आए हैं और प्रलाद गुंजल को टिकट कैसे मिला इस उत्तर को ढूंडने में वहां कई बड़े चैरों के नाम इर्दगिर्द घूंगते नसा हैं कई लोगों के कोटा से आ सकते हैं ठीक है लेकिन जो तस्वीर को साफ करेंगे वो दरसल ये वोटास हैं पॉलिंग बूद 236 हैं पुरुष मदाता एक लाग तीस हजार 153 हैं महिला मदाता इस सीट पर एक लाग पचीस हजार 449 हैं 13 ट्रांसजेंडर हैं कुल वोटास के अगर इस सीट पर बात की जाए तो 255,605 हैं जो कोटा में उत्तर ये देंगे कि वहां अगले विधाय कौन हो बिल्कुल लगातार काटे की टक्कर वाली सीट हम आपके सामने लेकर आ रहे हैं और आप खिमसर की बात करेंगे किस की टक्कर है आपको बता दे हनुमान बेनिवाल और तेज पाल मिर्दा मैदान में हैं हनुमान बेनिवाल को शायद उनका जेकर उनके बारे में बात करना सबको बहुत अच्छे सा पता है लगातार चुनाओ प्रजार में काफी कुछ और चर्चित वो रहे हैं लेकिन ब लगई है अलग्कि सीट पर कौन जीतेगा कौन हरीगा क्योंकि जब हनुमान बेनिवाल सांसत बने तो इसीट पर नाराएं बेनिवाल चुनाओ लड़ने लेकिन वो बूल सीट पर वापस आये और विदानसवाद चुनाओ में वो मैदान में है और आजाद पार्टी के 24,609 है महिला मत आता है 1,34,836 है फ्रांस जेंडर रेसीट पर नहीं है कुल वोटर्स की बात करें तो 2,82,445 है और पोलिंग बूत 264 इस पर बनाए गए इसके बाद बात करेंगे नागौर में टककर की नागौर विधानसबा सीट आपको बता दे डॉक्टर जोती मिर्धा और उनके सामने हिरेंदर मिर्धा का मुकाबला और आपको बता दे जोती मिर्धा भारते जन्ता कॉंग्रेस से भारते जन्ता पार्टी में गई थी और उसके बाद हिरेंदर मिर्धा का मुकाबला वैसे ही कह रहे थे कि अल्प संक्या यहाँ पर लड़ाए जाने से यह तमाम चीज़ थी अब इस बार वो इंडिपेंडनेंट लड़ रहे हैं इसे यहाँ के समीकरण बहुत कुछ होंगे और सबसे मैटपून बात है कि भारते जनता पार्टी दसो सीटों पर कुछ कमाल करना चाती थी और यही वज़ा थी कि जो जाट वोटर्स यह जाट बड़े नेताओं को अपने साथ साधना चाती थी हलाकि इनके वोटर्स के संख्या आप से जो भी जीतेगा का जा रहा है जीतेगा तो मिर्दा ही जीतेगा तो मिर्दा ही ठीक है लेकिन वोटर्स कितने हैं वोटर्स जरा देके 149,947 पुरूश वोटर है मैला वोटर्स 13,366 है ट्रांसजेंडरी सीट पर 5 है कुल वोटर्स यहाँ 2,17,318 है और कुल पॉलिंग बूट यहाँ 243 बनाए गए अगली सीट का रूख करते हैं चितोरगण यह भी एक बेहत वैत्पून सीट है नरपत सिंग राजवी यहाँ पर टिकेट कटा पहले नरपत सिंग राजवी का विद्यादर नगर से फिरों को यहाँ पर बेजा गया तो चंदरवान आक्या को यहाँ से टिकेट कटा था बीच में आप एक कड़ी भूल गए बयान वो बयान बहुत इंटरस्टिंग था जो इन्हों ने दिया था बिल्कुल और ये पहले लड़ चुके है नर्पत सिंग राजवी चित्तोर से चुना लड़ चुके है यही वज़े थी कि इस पर सोचा गया और फिर भैरो सिंग शेखावाज जी का जिससे कहते हैं सौ साल जञ्ख Сताबदी का साल था तो ऐसा कुछ नहीं किया जा सकता है लिए उनके सामने सुरंधसिंग जारवत को मैदानमें सुरंधर सिंग जारवत भी आखरी की सुचियों में नाम आया क्योंकि और भी विकल्ट से लेकिन आखिर कार्ट टैकर कौन दे सकता है सुरंदर से जाड़ावर्ट को गया नहीं विकल्ट के बीच में उन्होंने अल्टिमेटम दे दिया था सभा करके कि हम कल तै करेंगे अगर कल दो बचे तक तै नहीं हुआ तो फिर हम तै कर लेंगे जै इक लाग पैंतिस हजार शेसो चपन मैला वोटर इस सीट पर एक लाग चौतीस हजार चाफसो च्यालीस त्रांजेंडर हैं तीम कुल वोटास यहां है दो लाग सतर हजार एक्सो पांच और इस सीट पर पोलिंग भूद बनाए गये हैं दो सो सतथा और देखिए इसके अलावा तिजारा जो आपको बता देंगी ये भी एक होट सीट रही है चर्चा में रही है पहले जिन से लेकर अब तक बाबा बालकनात जिनकों लेक कहा जा रहा था कि वो बैरोड से चुनाओ लड़ सकते हैं वो मना करते आए और फिर तेजारा से उनको चुनाओ में उतारा गया खड़ा मुकाबला अचार रोचक बात यह है कि इमरान खान उससे पहले बसपा के लिए चुनाओ प्रचार कर और फिर कॉंग्रेस से लंबे समय में संपर्क में थे बाद में इस तक्कर को और कड़ी बनाने के लिए इमरान खान को जोड़ा गया कॉंग्रेस के साथ और अब दोनों के बीच में कड़ा मुकाबला और सीधा सीधा पोलराइजेशन वाला यहां पर इन्होंने एक बयान लेकिन चलिए दर्चक देखे लेते हैं जो फैसला करेंगे और हम इसको क्योंकि यहां पूरा पॉरा पॉलराइजेशन करने की कोशिश की गई हम अपने वोटास को बताते वक्त कोई पॉलराइजेशन नहीं करें अमदारें पॉरुष वोटार यहां 13805 है महिला वोटास 122854 है ट्रांजेंडर यहां 1 है कुल वोटास यहां 26660 है और पॉलिंग भूत यहां बनाएगे 207 अब देखे एक और मेधपुन सीट साचौर जहां से कॉंग्रेस के मंतरी आते थे और साचौर में उतारे गए जो सांसद है देव जी पटेल अब देखे एक जो साचौर की जो तक्कर है वो सियासी है आपको बता दें कि बीजेपी के देव जी पटेल सांसद यहां से चुनाम उतारे गए और कॉंग्रेस के सुक्राम उच्णोई मंतरी हैं और कहा जारा था एंटी इंकमेंसी तमाम चीजे लेकिन आखिर कार इनको उतारा गया तमाम और नाम थे लेकिन अब टक्कर काटे की क्योंकि यहां पर भी बारते जन्ता पार्टी के नाराज जो लोग हैं वो मैदान में हैं बिठाने की कोशिश तमाम चीजे अब ज़रा वोटर्स को देख लेते हैं वोटर्स कितने हैं सीट पर साचोर में पुरुष वोटर्स है एक लाग 767,007 महिला वोटर्स है उक लाग 48,197 ट्रांसजेंडर इस सीट पर शायद हमसे कुछ मिश्टेक हुई है इसको हम चेक करेंगे कुल वोटर्स यहां 3,15,200 69 और पोलिंग भूत है 321 इस सीट को ज़रा करेक्ट कीजिगे इसमें ट्रांसजेंडर के संख्या चायद हम कॉपी कर गए और इसलिए इसको बाद में एक बार फिर से आपको बताएंगे इस सीट पर ट्रांसजेंडर कितनी है और देखे अब एक और मैथपून सीट जापे आमेर जैपूर इलाके की और देखे सबसे बड़ी बात है कि आमेर में डॉक्टर सतीश पूनिया पहले भी वो विदायक मां से रहे और इससे बड़ी बात है कि वो प्रदेश अध्यक्ष रहे थे अब उनके सामने प्रशान शर सतेश पूनिया कि सीट बदली जा सकती है लेकिन ऐसा नहीं हुआ केवल राजेंदर सिंग राठोड की सीट बदली गई सतीश पूनिया का भी नाम था उनकी नहीं बदली गई आमेर सीट में कड़ा मुकावला सतीश पुनिया वर्सेस प्रशांत-शर्ब जीत का मारजन इस बोटास यहां दो लाख, नवासी αजार, पांसो सत्रा हैं, और इस सेट पर पोलिंग जो बनाए गये हैं, वो बनाए गये हैं, तो सो अलाकि शीटों की जहां कांटे की टकर नहीं, बल्कि होड सीट हैं। और शुरुबात करते हैं सर्दार पुरा सीट से जहां मुक्यमंत्री अशोग गहलोत पनाव महिंदर सिंग्रा ठोड के बीच में मुकाबला है अलकि इस सीट पर जब आप जाएंगे इस सीट के इतिहास पर जाएंगे तो फिर आपको एहसास होगा कि यहां बीजेपी बार- केंडिडेट को बदलती आए बिल्कुल उसी अंदाज में जैसे जालरा पाटन के अंदर केंडिडेट कॉंग्रिस बदलती आए वहीं आपको अब बताते हैं कि यहां वोटर्स कितनी हैं वोटर्स की संख्या क्या यह सरा देखिए सरदार पुरा में अगर पुरुष वोटर्स की बात की जाए तो 131,131 हैं जबकि महिला वोटर्स की बात की जाए तो 1,26,049 हैं ट्रांजेंडर इस सेट पर 21 हैं जबकि अगर कुल वोटर्स की बात की जाए तो 2,57,191 वोटर्स की बात की जाए तो 2,57,191 वोटर्स की बात तस्वीरें यहां पर तैही ही होती है बिल्कुल सरदारपुरा के वोटर्स की तस्वीरें आपको बता रहे हैं पोलिंग बूत विजेंदर दोसो पच्छस पोलिंग बूत जी जालरा पाटन को ज़रा देखते हैं जालरा पाटन दूसरी होट सीट है अधिती यहां मुकावला किस किस के बीच में है अलांकि वहां कितना इस से फर्क पड़ता है कि मुकावला किस के बीच में एक अलग सवाल है लेकिन यहां बीजेपी से जालरा पाटन के वोटर्स विजेद्र 298 टोटल पोलिंग बूत है बाकि वोटर्स पुरुष महिला ट्रांजेंडर कुल वोटर्स बिल्कुल अगर पुरुष मदाता की बात की जाए तो 51,590 वोटर्स है जबकि महिला वोटर्स की बात की जाए तो 1,44,216 है इस सीट पर 4 ट्रांजेंडर है जबकि अगर कुल मदाता की बात की जाए कुल वोटर्स की बात की जाए तो 2,97,810 इस सीट पर कुल वोटर्स है हम इसमें से कितने वोटकास्ट करने जाएंगे हम तो यही कहेंगे कि 100 पीज़ी जाएए और इस महापर में अपनी बड़ी भूमिका को निभाईए वही नादवारा सीट पर टक्कर है डॉक्टर सीपी जोशी कॉंग्रेस के विश्व राद सिंग मेवार बीजेपी से चुनाव मैदान में है यानि सीपी जोशी वर्सेज विश्व राद सिंग मेवार और ये भारतिय जद्धा पार्टी में भी शामिल हुए थे और उसके बाद दोनों के बीच के टक्कर है अब इनके महीशा का पैसला ये करेंगे क्योंकि इस सीट पर कुल वोटर्स की बाद करें महीला वोटर्स की बाद करें तो इस सीट पर आट ट्रांसजेंडर है और कुल पोलिंग बूट जो इस सीट पर है वो 237 पोलिंग बूट बनाए गए है तॉक बहुत होट सीट रही है खास सौट पर 2018 से विजय इंद्र इसे तॉक में जो कड़ी टक्कर है सचन पालेट के सामने बीजेप्ती से अजीत सिंग मेता पिशली बार युनुस कांते जो इस बार इंडिपेडनेंट लड़ रहे हैं लेकिन इस बार अजीत सिंग मेता कहते हैं पूरी RSS अजीत सिंग मेता को चुनाओं में जिताने लड़ाने तमाब चीज़ों के लड़ जाती है और 2013 से 2018 तक अजीत मेता यहां से विधायक रहे भी चुके हैं चलिए लेकिन यहां का वोटर कितना है यह हम आपको बता रहे हैं पूलिंग बूत इसमें 250 हैं अधीती कुल वोटर से यहां 2,52,828 है उनमें से अगर पूलिंग बूत है जहां से यह सब वोट करके अपने प्रत्याशी को विधा सभा में उंग्चा देंगे और एक और होट सीट तारणगर का जिक्र करेंगे तारणगर जहां से राजेंद्र सिंग राठोड और नरेंद्र बुडानिया का मुकाबला है तारणगर सीट जैसे 2008 में हुआ था ठीक वैसे इस बार हुआ लेकिन तारणगर सीट पर काफी टककर है लेकिन नरेंद्र बुडानिया को भारती अंता पाटी न होता रहे है लेकिन इन दोनों की किस्मत का फैसला कौन करेगा ये वोटरस हम आपको बताते हैं कि जो किस्मत का फैसला करेंगे पोलिंग बूद 299 जिनके जरिये फैसला होगा कुल वोटरस यहां 3,5,330 913 हैं इसेट पर 3 ट्रांसजेंडर हैं और ये दरसल तारणगर के वोटरस जो नरेंद्र बुडानिया या फिर राजेंद्र राठो जिसको भी चाहेंगे जिताकर विजहांसभा फैसे और अब जब इतनी टक्कर वाली होट सीटों की बात करें तो लक्षमंगर ये चूट नहीं सकता क्योंकि यहां से कॉंग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष गोवन सिंग डुटासरा और सामने सुभाश महरिया में एक कड़ा मुकाबला नजर आ रहा है जाए एक तरफ डीजे पे हमने गोवन सिंग डुटासरा को डांस करते देखा तो वहीं बड़ा रोचक तरीका सुभाश मेरिया काविरा काटे की टक्कर है अब इनका फैसला कॉल करें लाग 43,003 पुरुष मद दाता है और 1,35,137 महिला मद दाता है ट्रांगजेंडर इस सेट पर नहीं है जो भी फैसला होगा वो दो सो असी बूतों पर 2,78,140 वोटर है जो करते हुए नजर आए बिल्कुल और विद्यादर्नगर जब पहली लिस्ट भर दिन तब पार्टी के आई थी तो विद्यादर्नगर उसके बाद तक भी चर्चा में रहा था और विद्यादर्नगर से बात करेंगे दिया कुमारी सांसाथ दिया कुमारी को यहाँ पर उतारा गया और उनके सामने कॉंग्रेस के सीता राम अगरवाल मैदान में उत्रे बहुत पुराने सीता राम अगरवाल कॉंग्रेसी है इसके अलावा भी जिस तरीके से उनोंने काम किया लेकिन क्योंकि विद्यादर नगर भारते जंदा पार्टी की सीट पानी जाती है एक माना जाता है लंबे समय से उनके साथ ही तो यहां पर दिया कुमारी और यह हाइलाइट है कि दिया कुमारी के सामने सीता राम अगरवाल दोनों की टककर है और लगातार चुनाप रुचार चार। एक लाग 63,951 है इस सीट पर दो ट्रांसजेंडर है और विद्या दरनगर में सीता राम अगरवाल जाएंगे या दिया कुमारी जाएंगे और अदिती कमाल के बात यह है कि एक के नाम में सीता राम है और दूसरे राम के बंशज कहते हैं बिलकुल देगे और यह तमाम वो सी नजर आती है जो ट्राला सीट का कड़ा मुकाबला राजवर्दन सिंग राठोड कैबिनेट मंत्री रह चुके हैं सांसद है और उनके सामने अभिशेक चौदुरी मैदान है अभिशेक चौदुरी को जब उतारा तो ऐसा लग रहा था कहीं न कहीं कॉंग्रेस बहुत आख आशियू सिंग सुरपूरा करेगा अभिशेक और उस पे सबकी नजर है और उस पे दोनों ही पार्टियों के साथ साथ जिस तरह का अनालिसिस चल रहा और शायद लग रहा आपकी भी नजर उस पर टिकी हुई बिल्कुल लेकिन वोटा सचाहिए ही है कि आशियू सिंग सु उस विधायसवा सीट में से एकरजाएं सबसे ज्यादा वोटर हैं दो लाख 22,393 पुरुष बोटर हैं उसमें महिला वोटर दो लाख 5,673 हैं एक ट्रांसजेंडर है और भारी भरकम वोटस और भारी भरकम चेहरे एक और जबरदस सीट की चर्चा करते हैं सवाई मादूपूर और जब सवाई मादूपूर पर फर्स्ट इंडिया ने फ्लैश किया ब्रेक किया कि यहां से सांसद किरोडी मीना लड़ेंगे तो फोन का अंबार जैसे लग गया था तो आपको बताते हैं किरोडी लाल मीना राज सबास सांसद उनको यहां से उतारा गया है और इनके सामने दानिश अबराद मुख्यमंत्री सलाकार रह चुके हैं दानिश अबराद का अपने आप रोज के किस्से हैं सचिन पाइलट से लेकर रशोग गैलोट तक के खेमे का बेराल आज इन दोनों की सीर पे आशा म निना भी कड़ी हैं शायद उन्होंने गड़े दोनों का ही बिगार दिया है यह कह सकते हैं कि मिना साब का बिगरता नजर आ रहा है लेकिन फिर भी इनका फैसला कौन करेगा विजेर इनका पैसला वोटास करेंगे और वोटास कितने हैं सवाई मादोपुर में वोटास हैं 1,35,773 पुरुष और महिला वोटास हैं 1,20,551 ट्रांसजेंडर पांच हैं कुल वोटास 2,56,339 हैं और पॉलिंग बूत यहां बनाई है 2,42 इन दो चेहरों के साथ एक चेहरा और जो और कितनी काम्याब होगी ये वो आखड़ा है जो उस सस्वीर को साफ़ाइब। अच्छा इसमें कुछ चीज़े हैं जो मैं जोड़ना चाहूँ शायद शांती धारिवाल मुक्यमंत्री अशोग एलोथ के कोटा से आए हैं और प्रालाद गुंजल को टिकट कैसे मिला इस उत्तर को ढूंगने में वहां कई बड़े चैरों के ना मिर्दगिर्द घूमते नस कहीं लोगों के कोटा से आ सकते हैं ठीक है लेकिन जो तस्वीर को साफ करेंगे वो दरसल ये वोटास हैं पॉलिंग बूद 236 हैं पुरुष मदाता एक लाग 30153 हैं महिला मदाता इस सीर पर एक लाग 25449 हैं तेरा ट्रांसजेंडर हैं कुल वोटास के अगर इस सीर पर बा सामने लेकर आ रहे हैं और अपुमसर की बात करेंगे देंक यिस की टककर है आपको बता दे हनुमान बेरी निवाज और तेजपाल मिर्दा मैदामे हैं हनुमान बेरीत खोशायद उनका जेकर उनके बारे में बात करना सबको बहुत अच्छा साथ एमकोणे घजपाल म выглядит को म एक ओर चीज़ है, वो डांस के लिए भी लोग प्रिय हूए इस चुनाओं में और चाटा मारने के लिए भी लोग प्रिय हूए, डात ने के लिए भी होए, अलग कि इस सीट पर कौन जीतेगा, कौन हारेगा, क्योंकि जब हनुआन वेनिवाल सांसत बनें तो इस सीट पर ना कोन करेगा वोटर्स जरा देख लेते हैं पुरुष मदाता इस सीट पर एक लाग 47,609 है महिला मदाता एक लाग 34,836 है फ्रांस जेंडर इस सीट पर नहीं है कुल वोटर्स की बात करें तो दो लाग 82,445 है और पॉलिंग बूथ 264 इस पर बनाए गए इसके बाद बात करेंगे नागोर में टककर की नागोर विधानसबा सीट आपको बता दे डॉक्टर जोती मिर्धा और उनके सामने हिरेंदर मिर्धा का मुकाबला और आपको बता दे जोती मिर्धा भारते जंता कॉंग्रेस से भारते पार्टी में गई थी और उसके बाद हि यहां पर लड़ाए जाने से तमाम चीज़ थी यहां से यह सीट अभीबु नहमान या मुस्लिम कोटे से आते हैं अब इस बार वो इंडिपेंडेंट लड़ रहे हैं इसले यहां के समीकरण बहुत कुछ होंगे और सबसे मैकून बात है कि भारते जनता पार्टी दसो सीटों कुछ कमाल करना चाती थी और यहीं वज़ा थी कि जो जाट वोटर्स यहां जाट बड़े नेताओं को अबने साथ साथना चाती थी हालाकि इनके वोटर्स के संख्या आपसे पूचे हैं यहाँ पर टिकेट कटा पहले नर्पत सिंग राजवी का विद्यादर नगर से फिर उनको यहाँ पर बेजा गया तो चंदरबान आक्या का यहाँ से टिकेट कटा था लेकिन बीच में आप एक कड़ी भूल का यह बयान वह बहुत इंटरस्टिंग था जो इन्हों ने दिया था इसलिए उनके सामने सुरेंदर सिंग जाडवत को मैदान में सुरेंदर सिंग जाडवत भी आखरी की सूचियों में नाम आया क्योंकि और भी कल थे लेकिन अखिर काड़ कर कौन दे सकता है सुरंदर सिंजारा बत को बैदान के बीच में उन्होंने अल्टिमेटम दे दिया था सभा करके कि हम कल तै करेंगे अगर कल दो बजे तक तै नहीं हुआ तो फिर हम तै कर लेंगे जैसे यहां से चंदरबान आक्या ने तै कर लिया कि नहीं मैं जनता की तरफ से मैदान में रहूंगा इन सबके बीच में मुकाबले में चंदरबान आक्या कितना रहेंगे वो तो परिणाप बताएंगे लेकिन जो वोटास हैं वो किसके साथ हैं वो तीन तारीक को पता और देखिए इसके अलावा तिजारा जो आपको बता देंगी ये भी एक हॉट सीट रही है चर्चा में रही है पहले दिन से लेकर अब तक बाबा बालकनाथ जिनकों लिए कहा जारा था कि वो बहरोड से चुनाओ लड़ सकते हैं वो मना करते आए और फिर टेजारा से उनको चुनाओ में उतारा गया आपकड़ा मुकाबला अचार रोचक बात यह है कि इमरान खान उससे पहले बस्पा के लिए चुनाओ प्रचार क लेकिन चलिए दर्चक देखे लेते हैं जो फैसला करेंगे और हम इसको क्योंकि यहाँ पूरा पॉर्राइजेशन करने की कोशिश की गई हम अपने वोटर्स को बताते वक्त कोई पॉर्राइजेशन नहीं करें हम बदारें पॉर्च वोटर्स यहाँ 1 30805 है, महिला वोटर्स 1 22804 है, ट्रांजेंडर्स यहाँ 1 है, कुल वोटर्स यहाँ 26660 है और पोलिन बूत यहाँ बनाए गये है 206 साथ पार्टी के नाराज जो लोग हैं वो मैदान में हैं बिठाने की कोशिश तमाम चीज़े हुई लेकिन ऐसे में फिलाल वोटर्स क्या टेय करेंगे आप बताई बिल्कुल अधीती नाराजगी का जिक्र किया तो मुझे यादा है कि इस चुनाव में जो सबसे पहले गाड़ी तूटने की तस्वीर आई थी वो साचोर सीट से ही आई थी अब जरा वोटर्स को देख लेते हैं वोटर्स कितने हैं इस सीट पर साचोर में पुरुष वोटर्स है एकलाग 67,007 महिला वोटर्स है एकलाग 48,197 ट्रांसजेंडर इस सीट पर शायद हम से कुछ मिस्टेक हुई है इसको हम चेक करेंगे कुल वोटर्स यहाँ है 3,15,200 69 और पोलिंग भूत है 321 इस सीट को जड़ा करेक्ट कीजिगे इसमें ट्रांसजेंडर के संख्या शायद हम कॉपी कर गए है और इसलिए इसको बाद में एक बार फिर से आपको बताएंगे सीट पर ट्रांसजेंडर कितनी है और देखे अब एक और मैटपून सीट जापे आमेर जैपूर इलाके की और देखे सबसे बड़ी बात है कि आमेर में डॉक्टर सतीश पूनिया पहले भी वो विदायक महां से रहे और इससे बड़ी बात है कि वो प्रदेश अध्यक्ष रहे थे अब उनके सामने प्रशान शर्मा कुछ भी नया नहीं है लेकिन उमीदे कही न कहीं यहां से इस चुनाव से कुछ अलग तरीके किया है प्रशान शर्मा पहले भी चुनाव लड़े थे सतीश पूनिया लड़े थे हालाकि यह माना जार था कि सतीश पूनिया की सीथ बदली जा सकती है लेकिन ऐसा नहीं हुआ केवल राजेंदरुसिंग राठोड की सीथ बदली गई सतीश पूनिया का भी नाम था उनकी नहीं बदली गई आमेर सीथ में कड़ा मुकावला सतीश पूनिया वरसेस प्रशान्थ शर्म जीत का मारजन इस सीथ पर पिछली बार भी काफी खम था और उस मार्जन को बढ़ाया घटाया जा सकता है इन वोटर्स को अपने पक्ष में करके पुरुष वोटर्स इस सीट पर है एक लाग एक्क्यावन अजार एक्सो ग्यारा मैला वोटर है एक लाग अर्तिस अजार पैंतालीस ट्रांसजेंडर यहां एक है कुल वोटर्स यहां दो लाग नवासी अजार पांस सो सत्रा है और इस सीट पर पोलिंग बोत जो बनाए गए है वो बनाए गए है दो सो चुरुआब करते हैं उन सीटों की जहां कांटे की टक्कर नहीं बलकि होट सीट है और शुरुआद करते हैं सरदार पुरा सीट से जहां मुक्यमंत्री अशुक गहलोत पनाव महिंदर सिंग्रा ठोड के बीच में मुकाबला है अलकि इस सीट पर जब आप जाएंगे इस सीट के इतिहास पर जाएंगे तो फिर आपको एहसास होगा कि यहां बीजेपी बार-बार केंडिडेट को बदलती आई है बिलकुल उसी अंदास में जैसे जालरा पाटन के अंदर केंडिडेट कॉंग्रिस बदलती आई है वहीं आपको अब बताते हैं कि यहां वोटर्स कितनी है वोटर्स की संक्या क्या यह ज़रा देखिए सरदार पुरा में अगर पुरुष वोटर्स की बात की जाए तो 131,131 है जबकि महिला वोटर्स की बात की जाए तो 126,049 है ट्रांसजेंडर इस सेट पर 21 है जबकि अगर कुल वोटर्स की बात की जाए तो 2,57,191 वोटर है यह दरसल बुहा ख़़ाया जिसमें से मान कर चलिए जहां तक मुझे लगता है की 1,80,000 से शायद हो सकते है 2,00,000 के आसपास वोट यहाँ पड़े लेकिन वो यहाँ तैय कर देंगे और लगबर तस्वीरें यहाँ पर तैय ही होती है बिलकुल सरदारपुरा के वोटर्स की तस्वीरें आपको बता रहे हैं पोलिंग बूट विजेंदर, 225 पोलिंग बूट जी, जालरा पाटन को ज़रा देखते हैं क्योंकि जालरा पाटन दूसरी होट सीट है अधिती यहां मुकावला किस-किस के बीच में है अलांकि बहां कितना इससे फर्क पड़ता है कि मुकावला किस के बीच में एक अलग सवाल है लेकिन यहां बीजेपी से पूर मुख्यमंत्री वस्तुना राज्ये को मैदान में उतारा गया है जबकि कॉंग्रेस के रामलाल चोहान यहां मैदान में है लेकिन यहां वोटर कितने हैं इसको एक बार ज़रा देख लेते हैं लेकि वोटर अब तक आएं देखे लिजेए जालावार पार्टन के वोटर विजेद्र 298 टोटल पोलिंग बूथ हैं बाकि वोटर पुरुष महिला ट्रांजेंडर कुल वोटर अगर पुरुष मदादा की बात की जाए तो 1,55590 वोटर अब इसमें से कितने वोटकास्ट करने जाएंगे हम तो यही कहेंगे कि 100 पीज़ी जाहिए और इस महापर में अपनी बड़ी भूमिका को निभाईए वही नादवारा सीट पर टककर है डॉक्टर सीपी जोशी कॉंग्रेस के विश्व राद सिंग मेवार बीज़पी से चुनाव मैदान में है यानी सीपी जोशी वर्सेज विश्व राद सिंग मेवार और ये भारतिय जद्दा पार्टी में भी शामिल हुए थे और उसके बाद दोनों के बीच के टककर है अब इनके मविश्व का पैसला ये करेंगे क्योंकि इस सीट पर कुल वोटर्स की बाद करें दोलाक 38,539 है उनमें से पुरुष एक लाग 22,449 है महिला वोटर्स की बाद करें तो एक लाग 16,82 है इस सीट पर आठ ट्रांसजेंडर है और कुल पोलिंग बूत जो इस सीट प सामने बीजबती से अजीद सिंग मैता पिशली बार यूनुस कांते जो इस बार इंडिपेंडनेंट लड़ रहे हैं लेकिन इस बार अजीद सिंग मैता कहते हैं पूरी RSS अजीद सिंग मैता को चुनाओं में जिताने लड़ाने तमाम चीजों के लड़ जाती है वोटर्स से 1,233,89 हैं इस सीट पर फ्रांस जेंडर चार हैं और ये वो पॉलिंग भूत है जहां से ये सब वोट करके अपने प्रत्याशी को विधान सभा में उंग्चा देंगे और एक और होट सीट तारनगर का जिकर करेंगे तारनगर जहां से राजेंद्र सिंग राठोड और नरेंद्र बुडानिया का मुकाबला है तारनगर सीट जैसे 2008 में हुआ था फ्लिप ठीक वैसे इस बार हुआ लेकिन तारनगर सीट पर काफी टककर है माना चाराओ लगाता आज इन डाठोड अप्रा चुडाओ प्रचार वहाँ पर कर रहे है अला कि पूरे सीकर और उस शिखावटी बेल्ट पर उनका इंपेक्ट रहता है लेकिन नरेंद्र बुडानिया को भारतियंता पाठी न उतार है लेकिन इन दोरों की किस्मत का फैसला कौन करेगा ये वि 1,64,416 है महिला वोटस 1,44,913 है इस सेट पर 3 ट्रांसजेंडर है और ये दरसल तारानगर के वो वोटस जो नरेंद्र बुडानिया या फिर राजेंद्र आठो जिसको भी चाहेंगे जिताकर विधानसभा फैसे और अब जब इतनी टककर वाली होट सीटों की बात करें तो लक्षमंगर ये चूट नहीं सकता क्योंकि यहां से कॉंग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष गोवन सिंग डुटासरा और सामने सुभाश महरिया में एक कड़ा मुकाबला नजर आ रहा है जाए एक तरफ डीजे प दूसरे के खलाब उनको करनी है लेकिन ये दरसल वो आंकड़ा है जो इनकी तस्वीर को विधासभा के अंदर पहुंचाएंगे या नहीं पहुंचाएंगे बैराल 288 पुल पॉलिंग बोट हैं जहां वोटर अपने वोट का इस्समाल कर सकते हैं वोटर यहां 2,78,140 हैं उन करते हुए नजर आएगी एक माना जाता है लंबे समय से उनके साथी तो यहां पर दिया कुमारी और यह हाइलाइट है कि दिया कुमारी के सामने सीताराम अगरवाल दोनों की टक्कर है और लगातार चुनाप रुचाट एक लाग 63,951 है इस सीट पर दो ट्रांसजेंडर है और विद्या दरनगर में सीताराम अगरवाल जाएंगे या दिया कुमारी जाएंगे और अधिती कमाल के बात यह है कि एक के नाम में सीताराम है और दूसरे राम के वंशज कहते हैं बिलकुल देगे और यह तमाम वो सी नजर आती है जो ट्राला सीट का कड़ा मुकाबला राजवर्दन सिंग राठोड कैबिनेट मंत्री रह चुके हैं सांसद है और उनके सामने अभिशेक चौधरी मैदान है अभिशेक चौधरी को जब उतारा तो ऐसा लग रहा था कहीं न कहीं कॉंग्रेस बहुत आखरी न नजर है और उस पर दोनों ही पार्टियों के साथ सार जिस तरह का अनालिसिस चल रहा है और शायद लग रहा है आपकी भी नजर उस पर टिकी बिल्कुल लेकिन वोटर सचाही है कि आश्यू सिंग सुरपुरा को भी जो इस मैदान में लाए हैं दोड में लाएंगे या नह सबसे ज्यादा वोटर हैं दो लाएस अजार तीरानवे पुरुष वोटर है उसमें महिला वोटर दो लाएंगे पांच हजार शेसो तीहत्तर है एक ट्रांसजेंडर है और भारी भरकम वोटस और भारी भरकम चेहरे एक और जबरदस सीथ की चर्चा करते हैं सवाई मादूपूर और जब सवाई मादूपूर पर फर्स्ट इंडिया ने फ्लैश किया ब्रेक किया कि यहां से सांसद किरोडी मीना लड़ेंगे तो फोन का अंबार जैसे लग गया था तो आपको बता दें कि किरोडी लाल मीना राजसबा सांसद उनको यहां से उतारा गया है और इनके सामने दानिश अबरार मुख्यमंत्री सलाकार रह चुके हैं दानिश अबरार का अपने आप रोज के किस्से हैं सचिन पाइलट से लेका रशोग गैलो तक कि खेमे का बेराल आज इन दोनों की सीथ पे आशा मीना पी करी हैं सायद उनोंने गड़े दोनों का ही बिगार दिया है यह कहे सकते हैं कि मिनास साब का बिगरता नजर आ रहा है लेकिन फिर भी इनका फैस्ला वोटर्स करेंगे और वोटर्स कितने हैं सवाइ वादोपर में वोटर्स है एक लाग पैंथीस हजार, सासो, शान्हlar, पुरुष और महिला वोटस हैं एक लाग बीस हजार पांसो इक्यावन ट्रांसजेंडर पांच हैं कुल वोटस दो लाग चपन हजार तींसो उन्तीस हैं और पोलिंग बूत यहां बनाई है दो सो बैयालीस इन दो चेहरों के साथ एक चेहरा और जोड़िये आशा मीना का क्यो एक और रोचक सीट पर आपको पूरा आखड़ा बताते हैं कोटा उत्तर दोनों ही पार्टियों के लिए बहुत ही अस्वंजस की स्थिति आ पर थी प्रत्याशी तयार थे लेकिन फैसला मोहर लगने की बात थी कोटा उत्तर सीट पर टककर शांती दारिवाल और प्रलाद पता था कि ये दोनों ही उत्रेंगे लेकिन देर लगी दोनों के नामनाउंस होने में बेहत रोचक सीट है कोटा उत्तर अच्छा इसमें कुछ चीज़े हैं जो मैं जोड़ना चाहूं शायद शांती धारिवाल मुक्यमंत्री अशोग एलोत के कोटा से आए हैं और सीट को साफ करेंगे वो दरसल ये वोटास हैं पॉलिंग बूद 236 हैं पुरुष मदाता एक लाग 30153 हैं महिला मदाता इस सीट पर एक लाग 25449 हैं 13 ट्रांसजेंडर हैं कुल वोटास के अगर इस सीट पर बात की जाये तो 255605 हैं जो कोटा में उत्तर ये देंगे कि वह अगले विधायक कौन हो बिल्कुल लगातार काटे की टक्कर वाली सीट हम आपके सामने लेकर आ रहे हैं और आप खिमसर की बात करेंगे खिमसर पे किसकी टक्कर है आपको बता दे हनुमान बेनिवाल और तेजपाल मिर्दा मैदान में हैं हनुमान बेनिवाल खुशायद उनका जेकर उनके बारे में बात करना सबको बहुत अच्छे सा पता है लगातार चुनाओ प्रजार में काफी कुछ और चर्चित वो रहे हैं लेकिन बेहत मैत्मून सीट है सांसद आरेलपी के एकलोते उसके बार तमाम तरीके की कहानी लेकिन फिलाल हनुमान बेनिवाल के अच्छा एक और चीज़ है वो डांस के लिए भी लोग प्रिय हुए इस चुनाओ में और चाटा मारने के लिए लिए लोग प्रिय हुए अलंकि इस सीट पर कौन जीतेगा कौन हारेगा क्योंकि जब हनुमान बेनिवाल सांसद बने तो इस सीट पर नारायन बेनिवाल जुनाओं में वो मैदान में है और आजाद पार्टी के साथ गड़बंधन करके मैदान में है और वहां की इर्दगेर्थ की अगर बात करें तो उस सीट पर इंपक्ट भी और दूसरी सीटों पर आरल पी का इंपक्ट देखने को मिल सकते हैं लेकिन इनके किसमत का फैसला क पॉलिंग बूत 264 इस पर बनाए गए इसके बाद बात करेंगे नागौर में टककर की नागौर विदानसबा सीट आपको बता दे डॉक्टर जोती मिर्धा और उनके सामने हिरेंदर मिर्धा का मुकाबला और आपको बता दे जोती मिर्धा भारते जंता कॉंग्रेस से भा अब इस बार वो इंडिपेंडेंट लड़ रहे हैं इससे यहां के समीकरण बहुत कुछ होंगे और सबसे मैं कुन बात है कि भारते जंता पार्टी दसो सीटों पर कुछ कमाल करना चाहती थी और यही वज़ा थी कि जो जाट वोटर्स या जाट बड़े नेताओं को अपने स साधना चाहती थी हालाकि इनके वोटर्स के संख्या आप से जीतेगा जीतेगा तो मिर्दाई है ठीक है लेकिन वोटर्स कितने हैं वोटर्स जरा देके 149,947 पुरुष वोटर है मैला वोटर्स 13366 है ट्रांसजेंडरी सीट पर 5 है कुल वोटर्स यहां 27318 है और कुल पोल यह भी एक बेहत बहत पूर्ण सीट है नर्पत सिंग राजवी यहां पर टिकेट कटा पहले नर्पत सिंग राजवी का विध्यादर नगर से फिरों को यहां पर बेजा गया तो चंदरबान आक्या का यहां से टिकेट कटा था और लेकिन बीच में आप एक कड़ी भूल का कर दो सभ। ह सभा करके की हमाते कर लेंगे अगर कल दो बजह तक टर नहीं वा तो फिर मेनकों टाय कर लेंगे तो यहां से चन्द्रवान आंक्यान की नहीं में जन्यान्टा की तरफ से मैंडान में रहूंगा इन सब के बीच में मुकाबले में चंदरबान आक्या कितना रहेंगे वो तो परिणाम बताएंगे लेकिन जो वोटास हैं वो किसके साथ हैं वो तीन तारीक को पता चलेगा हैं कितने ये हम बता देते हैं पुरुष वोटार हैं 1,35,656 महिला वोटारी सीट पर 1,34,446 फ्रांग जेंडर हैं तीन कुल वोटास यहां हैं 2,70,105 और इस सीट पर पोलिंग भूद बनाए गए हैं 297 और देखिए इसके अलावा तिजारा जो आपको बता देंगी ये भी एक होट सीट रही है चर्चा में रही है पहले दिन से लेकर अब तक बाबा बालकनाथ जिनको ये कहा जा रहा था कि वो बैरोड से चुनाओ लड़ सकते हैं वो मना करते आए और फिर तेजारा से उनको चुनाओ में उतारा गया खड़ा मुकाबला अचा रोचक बात ये है कि इम्रान खान उससे पहले बसपा के लिए चुनाओ प्रचार कर रहे थे और फिर कॉंग्रेस से लंबे समय में संपर्क में थे बाद में इस टककर को और कड़ी बनाने के लिए इम्रान खान को जोड़ा गया कॉंग्रेस के साथ और अब दोनों के बीच पे कड़ा मुकाबला और सीधा सीधा पॉलराइजेशन वाला यहाँ पर इन्होंने एक बयान दिया था बाव वालक नात ने कि ये कोई कॉई कॉई बीज़ेपी का मैच नहीं है भारत पाकिस्तान का मैच लेकिन चलिए दर्चक देखे लेते हैं जो फैसला करेंगे और हम इसको क्योंकि यहाँ पूरा पॉलराइजेशन करने की कोशिश की गई हम अपने वोटर्स को बताते वक्त कोई पॉलराइजेशन नहीं करेंगे हम अब आरे पॉरुश वोटर यहाँ एक लाग 38,805 है महिला वोटर्स एक लाग 22,854 है फ्रांजेंडर यहाँ एक हैं कुल वोटर्स यहाँ दो लाग 61,606 है और पॉलिंग भूत यहाँ बनाएगे हैं 207 पर देखे एक और मैत्पून सीट साचोर जहां से कॉंग्रेस के मंतरी आते थे और साचोर में उतारे गए जो सांसद है देवजी पटेल अब देखे एक जो साचोर की जो तक्कर है वो सियासी है आपको बता दें कि बीजेपी के देव जी पटेल सांसद यहां से चुनाम उतारे गए और कॉंग्रेस के सुक्राम उतारी है और कहा जा रहा था एंटी इंकम्मेंसी तमाम चीज़े लेकिन आखिर कार इन को उतारा गय कि इस चुनाओ में जो सबसे पहले गारी तूटने की तस्वीर आई थी वो साचोर सीट से ही आई थी अब जरा वोटर्स को देख लेते हैं वोटर्स कितने हैं इस सीट पर साचोर में पुरुष वोटर्स है 1,677 महिला वोटर्स है 1,48,197 ट्रांसजेंडर इस सीट पर शाय हम कॉपी कर गें और इसलिए इसको बाद में एक बार फिर से आपको बताएंगे सीट पर ट्रांसजेंडर कितनी है और देखे अब एक और मैथपून सीट जापे आमेर जैपूर इलाके की और देखे सबसे बड़ी बात है कि आमेर में डॉक्टर सतीश पूनिया पहले भी वो विदायक मां से रहे और इससे बड़ी बात है कि वो प्रदेश अध्यक्ष रहे थे अब उनके सामने प्रशान चुछ भी न्याल लेकिन उमीदे कहीं न कई यहां इस इस चुनाओ से कुछ अलग तरीके के हैं प्रशाँ शर्मा पहले भी चुनाओ लड़े भ Mayor सतीषपुनिया लड़े थे हालागी माना जार था कि सतीषपुनिया की सीट बदली जासकती है लेकिन ऐसा नहीं वा केवल राजेंद्र नम्त राठोड की सीप बदली गई. सतीषपुनिया का भी नाम था, उनकी नहीं बदली गई, पुरुश वोटस इस सेट पर है एक लाग एक्क्यावन घ्जार एक सो गियारा मैला वोटर है एक लाग 38,045 टांसजेंडर यहां एक है कुल वोट़स यहां 2,89,517 है और इस सेट पर पोलिंग भोट जो बनाए गए है वो बनाए गए है 244 आप करते हैं उनी सीटों की जहां कांटे की टक्कर नहीं बलकि होट सीट है और शुरुबात करते हैं सरदार पुरा सीट से जहां मुक्यमंत्री अशोग गहलोथ, पनाम, महिंदर सिंगरा ठोड के बीच में मुकाबला है अलंकि इस सीट पर जब आप जाएंगे इस सीट के इतिहास पर जाएंगे तो फिर आपको एहसास होगा कि यहां बीजेपी बार-बार कैंडिडेट को बदलती है यह बिल्कुल उसी अंदाज में जैसे जालरा पाटन के अंदर कैंडिडेट कोंग्रिस बदलती है वहीं आपको अब बताते हैं कि यहां वोटर्स कितनी है वोटर्स की संक्या क्या है यह सरा देखिए सरदार पुरा में अगर पुरुश वोटर्स की बात की जाए तो 131,131 है जबकि महिला वोटर्स की बात की जाए तो 1,26,049 है ट्रांसजेंडर इस सीट पर 21 है जबकि अगर कुल वोटर्स की बात की जाए तो 2,57,191 वोटर्स है ये दरसल वुहां खड़ा है जिसमें से मान कर चलिए जहां तक मुझे लगता है कि एक लाग असी अजार से शायद हो सकता है दू लाग के आसपास वोट यहां पड़े लेकिन वो यहां तै कर देंगे और लगबर तस्वीरें यहां पर तै ही होती है बिल्कुल सरदारपुरा के वोटर्स की तस्वीरें आपको बता रहे हैं पोलिंग डूट विजेंदर दोसो पच्चस पोलिंग डूट जी जालरा पाटन को ज़रा देखते हैं क्योंकि जालरा पाटन दूसरी होट सीट है अधिती यहां मुकावला किसके बीच में है अलनकि वहां कितना इशसे फ़र्क पड़ता है कि मुकावला किसके बीच में एक अलग सवाल है यहां बीचेपी से पूर मुख्येमंदरि वस्टुना राज्य को मैदान में उतारा गया है जबकि कॉंग्रेस के रामलाल चोहान यहां मैदान में है, लेकिन यहां वोटर कितने हैं, इसको एक बार ज़रा देख लेते हैं जबकि वोटर्स अब तक आएं, देख लिए जालावार पार्टन के वोटर्स, विजेद्र 298 टोटल पोलिंग बूट हैं, बाकि वोटर्स, पुरुष महिला, ट्रांजेंडर, कुल वोटर्स करने जाएंगे, हम तो यही कहेंगे कि 100 पीस दी चाहिए, और इस महापर में अपनी बड़ी भूमिका को निभाइए, वही नाद्वारा सीट पर टक्कर है, डॉक्टर सीपी जोशी, कॉंग्रेस के विश्व राद सिंग मेवार, बीजेपी से चुनाव मैदान में हैं, या भारतिय जंदा पार्टी में भी शामिल हुए थे और उसके बाद दोनों के बीच के टक्कर है, विजेदर कुल वोटर्स इसे टॉक में जो कड़ी टक्कर है, सचन पालेट के सामने, बीजेपी से अजीद सिंग मेता, पिशली बार, युनुस कांते जो इस बार अजीद सिंग मेता कहते हैं, पूरी RSS, अजीद सिंग मेता को चुनाव में जिताने, लडाने, तमाम चीजों के लड़ जाती है, वो वोटास यहां 2,52,828 हैं, उनमें से अगर पूरुष वोटर के बात करें तो 1,29,445 है, जबकि महिला वोटास एक लाग 23,389 हैं, इस सीट पर ट्रांसजेंडर चार हैं, और ये वो पॉलिंग बूत है, जहां से ये सब वोट करके अपने प्रत्याशी को विधा सभा में उं पाबला है, तारा नगर सीट, जैसे 2008 में हुआ था, फ्लिप ठीक वैसे इस बार हुआ, लेकिन तारा नगर सीट पर काफी टककर है, माला चाराओ लगाता राज हिंडा ठोड अपना चुडाओ प्रचार वहां पर कर रहे हैं, आला कि पूरे सीकर और शिखावटी बेल्ट पर उनका इंपेक्ट रहता है, लेकिन बहीं, नरेन गुडानिया को भारतियनता पाठीन उता रहा है, लेकिन इन दोरों की किस्मत का फैसला कौन करेगा, ये विजए इंदाब करेंगे, ये वोटरस हम आपको बताते हैं, कि जो किस्मत का फैसला करेंगे, पोलिंग बूद जो नरेंद्र बुडानिया, या फिर राजेंद्र आठो, जिसको भी चाहेंगे, जिताकर विजहांसभा फैसे, और अब जब इतनी टककर वाली होट सीटों की बात करें, तो लक्षमनगर ये चूट नहीं सकता, क्योंकि यहां से कॉंग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष मुकाबला नजर आ रहा है, जाएं एक तरफ डीजे पे, हमने गोविन सिंग रुटासरा को डांस करते देखा, तो वहीं बड़ा रोचक तरीका सुभाश मेरिया का भी रा, काटे की टककर है, अब इनका फैसला कोड़ करें, और दोनों के बीचे में मुकाबले हो चुके है जहां वोटर अपने वोट का इसमाल कर सकते हैं, वोटास यहां 278,140 हैं, उनमेंसे 1,43,000 तीन पुरूश मत दाता है और 1,35,137 महिला मत दाता है। ट्रांच जेंडर इस सेट पर नहीं है, जो भी परसला होगा, वो 286, sanct बूतों पर 2,78,140 वोटर हैं, जो करते हुए नजर बिल्कुल और विद्यादर्नगर जब पहली लिस्ट भार दिन तब पार्टी के आई थी तो विद्यादर्नगर उसके बाद तक भी चर्चा में रहा था और विद्यादर्नगर से बात करेंगे दिया कुमारी, सांसाथ दिया कुमारी को यहाँ पर उतारा गया और उनके सामने कॉंग्रेस के सीता राम अगरवाल मैदान में उत्रे बहुत पुराने सीता राम अगरवाल कॉंग्रेसी हैं इसके अलावा भी जिस तरीके से उन्होंने काम किया लेकिन क्योंकि विद्यादर्णगर भारतेशंदा पार्टी की सीट पानी जाती है एक माना जाता है लंबे समय से उनके साथ ही तो यहां पर दिया कुमारी और यह हाइलाइट है कि दिया कुमारी के सामने सीताराम अगरव दोनों की टक्कर है और लगाता है चुना पर चाहिए और इस सीट का सर सिर्फ इस पर नहीं चितोड़गर में भी नजर आएगा बेराल यहां कितने वोटास हैं जो पैसला करेंगे गुल वोटास हैं यहां 3,4,649 भारी वरकम वोटास हैं 283 वोट पोलिंग बूद पर वोट डाल सकते हैं उनमें पुरुष मदाता की संख्या 1,67,696 है जबकि महिला वोटास यहां 1,63,951 है इस सीट पर 2 Transgender है और विद्यादरणगर में सीटा, सीटाराम अगरवाल जाएंगे या दिया कुमारी जाएंगे और अदिती खमाल के बात यह है कि एक के नाम में सीटाराम है और दूसरे राम के बशनिती एकदम कुलकर सामने नजर आती है जोटवारा सीट का कड़ा मुकाबला राजवर्दन सिंग राठोड कैबिनेट मंत्री रह चुके हैं सांसद है और उनके सामने अभिशेक चौदुरी मैदान है अभिशेक चौदुरी को जब उतारा तो ऐसा लग रहा था कहीं न कहीं कॉंग्रेस बहुत आखरी नाम उतारा और सबसे पहला नाम राजवर्दन सिंग राठोड का बीज़पी की पहली लिस्क में आया था सांसद है और अब विदान सभा का चुनाव लड़ रहे हैं इनकी किस्मत का फैसला कौन करेगा इनकी किस्मत का फैसला मुझे लगता है आश्यू सिंग सुर्पूरा करेगा बिल्कुल और उस पे सबकी नजर है और उस पे दोनों ही पार्टियों के साथ-सार जिस तरह का अनैलिस से चल रहा है और शायद लग रहा है आपकी भी नजर उस पर टिकी हुई बिल्कुल लेकिन वोटर सचाई ही है कि आश्यू सिंग सुर्पूरा को भी जो इस मैदान में लाए हैं दोड में लाएंगे या नहीं लाएंगे या जिताएंगे हराएंगे वो ये दर असला लाग रहा है पोलिंग बूत यहां पर 360 है आप जरा वोटरस की संख्या देखिए वोटरस हैं 4,28,000 सरसक यह शायद उस विधायसभा सीट में से एकजाएंगे में ज्यादा वोटर हैं दो लाख 22,393 पुरुष वोटर है उसमें महिला वोटर दो लाख 5,673 है एक ट्रांसजेंडर है और भारी भरकम बोटस और भारी भरकम चेहरे एक और जबरदस सीट की चर्चा करते हैं सवाई मादूपूर और जब सवाई मादूपूर पर फर्स्ट इंडिया ने फ्लैश किया ब्रेक किया कि यहां से सांसद किरोडी मीना लड़ेंगे तो फोन का अंबार जैसे लग गया था तो आपको बता दें कि किरोडी लाल मीना राजसबा सांसद उनको यहां से उतारा गया है और इनके सामने दानिश अबरार मुख्यमंत्री सलाकार रह चुके हैं दानिश अबरार का अपने आप रोज के किस्से हैं सचिन पाइलट से लेका रशोग गैलो तक कि खेमे का बेराल आज इन दोनों की सीट पे आशा मीना बीकडिया है उन्होंने गड़े दोनों का ही बिगार दिया है यह कह सकते हैं कि मीना साब का बिगड़ता नजर आ रहा है लेकिन फिर भी इनका फैसला कौन करेगा विजे इनका फैसला वोटास करेंगे और वोटास कितने हैं सबाइ माधोपुर में वोटास हैं 1,35,777 पु तोड़िये आशा मीना का क्योंकि इन दो चेहरों को चिताने हराने या फिर आशा मीना खुद भावनाओं के साथ खुद को भुनाने में कितनी काम्याब होगी ये वो आखड़ा है जो सस्वीर को साफ़ा है। और प्रलाद गुंजल पता था कि ये दोनों ही उतरेंगे लेकिन देर लगी दोनों के नामनाउंस होने में बेहत रोचक सीट है कोटा उत्तर। बोटर्स हैं, पोलिंग बूद 236 हैं, पुरुष मदाता 1,30,153 हैं, महिला मदाता इस सीट पर 1,25,449 हैं। 13 ट्रांसजेंडर हैं, कुल वोटर्स के अगर इस सीट पर बात की जाए तो 2,55,605 हैं, जो कोटा में उत्तर ये देंगे कि वहाँ अगले विधाय कौन हो। बिल्कुल लगातार काटे की टककर वाली सीट हम आपके सामने लेकर आ रहे हैं। और आप खिमसर की बात करेंगे, खिमसर पे किस की टककर है आपको बता दें, हनुमान बेनिवाल और तेजपाल मिर्दा मैदान में हैं। हनुमान बेनिवाल को शायद उनका जेकर उनके बारें बात करना सबको बहुत अच्छे सा पता है, लगातार चुनाओ प्रजार में काफी कुछ और चर्चित वो रहे हैं। हनुमान बेनिवाल के साथ तेजपाल मिर्दा मैदान में उतर हैं। अच्छा एक और चीज़ है, वो डांस के लिए भी लोग प्रिया हुए इस चुनाओ में और चाटा मारने के लिए भी लोग प्रिया हुए। अलंकि इस सीट पर कौन जीतेगा, कौन हारेगा, क्योंकि जब हनुमान बेनिवाल सांसत बने तो इस सीट पर नारायन बेनिवाल चुनाओ लड़ने लेकिन वो बूल सीट पर वापस आए और विधान सबस चुनाओ में वो मैदान में है और आजाद पार्टी के साथ 24,609 है, महिला मदाता है, 1,34,836 है, फ्रांस जेंडर रिसीट पर नहीं है, कुल वोटर्स की बात करें तो 2,82,445 है और पोलिंग बूत 264 इस पर बनाए गए इसके बाद बात करेंगे नागौर में टककर की नागौर विधान सबस सीट आपको बता दे, डॉक्टर जोती मिर्धा और उनके सामने हिरेंदर मिर्धा का मुकाबला और आपको बता दे जोती मिर्दा भारते जन्ता कॉंग्रेस से भारते जन्ता पार्टी में गई थी और उसके बाद खेरेंदर मिर्दा का मुकाबला वैसे ही कह रहे थे कि अल्प संक्या यहाँ पर लडाए जाने से यह तमाम चीज़ थी कि जो जाट वोटर्स यह जाट बड़े नेताओं को अपने साथ साधना चाहती थी हालाकि इनके वोटर्स के संक्या आपको जोती है हालाकि इनमें से जो भी जीतेगा का जा रहा है जीतेगा तो मिर्दा ही जीतेगा तो मिर्दा ही और पुल पॉलिंग बूत यहाँ 243 बनाए गए अगली सीट का रूख करते हैं चितोर गण यह भी एक बेहत वैत्पून सीट है नर्पत सिंह राजवी यहाँ पर टिकेट कटा पहले नर्पत सिंह राजवी का विद्यादर नगर से फिर उनको यहाँ पर बेजा गया तो चंदरबान आक्या का यहाँ से टिकेट कटा था और नर्पत सिंह राजवी बीच में आप एक कड़ी भूल का बयान वो बयान बहुत इंटरस्टिंग था जो इन्हों ने दिया था इसलिंए उनके सामने सुरब्र सिंग जाडवत को मैदान में सुरंदर सिंग जाडवत भी आखरी की सुचियों में नाम आया क्योंकि और भी विकल्ग थे नजंता की तरप से मैदान में रहूआ इन सब के बीच में नहीं लेकिन जो वोटास है वो किसके साथ हैं? वो तीन तारीक को पता चलेगा है कितने ये हम बता देते हैं पुरुष वोटर हैं 1,35,656, मैला वोटर इस सीट पर 1,34,446, ट्रांक जेंडर हैं 3, कुल वोटर सिया हैं 2,70,105 और इस सीट पर पोलिंग भूत बनाए गए हैं 217 और देखिए इसके अलावा तिजारा जो आपको बता देंगी ये भी एक होट सीट रही है चर्चा में रही है पहले दिन से लेकर अब तक बाबा बालकनाथ जिनकों ये कहा जा रहा था कि वो बैरोड से चुनाओ लड़ सकते हैं वो मना करते आए और फिर तेजारा से उनको चुनाओ में उतारा गया अब कड़ा मुकाबला अचा रोचक बात ये है कि इमरान खान उससे पहले बसपा के लिए चुनाओ प्रचार कर रहे थे और फिर कॉंग्रेस से लंबे समय में संपर्क में थे बाद में इस तककर को और कड़ी बनाने के लिए इमरान खान को जोड़ा गया कॉंग्रेस के साथ और अब दोनों के ब पूरा पॉरा पॉर्राइजेशन करने की कोशिश की गई हम अपने वोटर्स को बताते वक्त कोई पॉर्राइजेशन नहीं करेंगे अमदारें पुरुष वोटर यहां 13805 है, महिला वोटर एक लाग 22804 है, ट्रांजेंडर यहां 1 है, पुल वोटर यहां 2660 है, और पॉलिंग भूत यहां बनाएगे हैं 207 अब देखे, एक और मैदपुन सीट साचोर, जहां से कॉंग्रेस के मंतरी आते थे, और साचोर में उतारे गए, जो सांसद है, देव जी पटेल, अब देखे, ये जो साचोर की तक्कर है, वो सियासी है, आपको बता दें कि BJP के देव जी पटेल, सांसद यहां से चुनाम उत कारे गए, और कॉंग्रेस के सुक्राम विश्णोई, मंतरी हैं, और कहा जा रहा था, एंटी इंकम्मेंसी, तमाम चीज़ें, लेकिन आखिरकार इन को उतारा गया, तमाम और नाम थे, लेकिन अब टक्कर काटे की, क्योंकि यहां पर भी, बारते जनता पार्टी के नाराज जो लोग हैं, वो मैदान में हैं, बिठाने की कोशिश तमाम चीज़ें हुई, लेकिन ऐसे में, फिलाल, वोटर्स क्या तेह करेंगे, आप बताइए, बिल्कुल अधीती नाराजगी का जिकर किया, तो मुझे यादा है कि इस चुनाव में जो सबसे पहले गारी तूटने क तस्वीर आई थी, वो सांचोर सीट से ही आई थी, अब ज़रा वोटर्स को देख लेते हैं, वोटर्स कितने हैं, इस सीट पर सांचोर में पुरुष वोटर्स है, एकलाग 67,007,007,00, महिला वोटर्स है, एकलाग 48,197,00, ट्रांसजेंडर इस सीट पर, शायद हम से कुछ म बताएंगे सीट पर ट्रांसजेंडर कितनी है? हालाकि इमाना जार था कि सतीश पूनिया की सीट बदली जा सकती है, लेकिन ऐसा नहीं हुआ, केवल राजेंदर सिंग राठोड की सीट बदली गई, सतीश पूनिया का भी नाम था, उनकी नहीं बदली गई, आमेर सीट में कड़ा मुकाबला, सतीश पूनिया वर्सेस प्र प्रांग जेंडर यहां एक हैं, कुल वोटास यहां 2,89,517 हैं और इस सेट पर पोलिंग भूत जो बनाए गए हैं, वो बनाए गए हैं 244 अब करते हैं उन इस सेटों की जहां कांटे की टक्कर नहीं बलकि होट सीट है और शुरुआत करते हैं सरदार पुरा सीट से जहां मु मुकाबला है अलंकि इस सीट पर जब आप जाएंगे इस सीट के इतिहास पर जाएंगे तो फिर आपको एहसास होगा कि यहां बीजेपी बार-बार कैंडिडेट को बदलती हैं बिलकुल उसी अंदाज में जैसे जालरा पाटन के अंदर कैंडिडेट कॉंग्रिस बदलती ह आपको अब बताते हैं कि यहां वोटर्स की संख्या की हीएं कि नर जाइनदार की सरदारपुरा में अगर पुरूश वोटर्स की बात की जाए तो एक लाग 31,131 हैं जबकि महिला वोटर्स की बात की जाए तो 132,049 हैं ट्रांजेंडर इस सीटड पर 21 है जबकि अगर कुल वोटास की बात की जाए तो 2,57,191 वोटार है ये दरसल बूहा कड़ा है जिसमें से मान कर चलिए जहां तक मुझे लगता है कि 1,80,000 से शायद हो सकते है दूलाग के आसपास वोट यहां पड़े लेकिन वो यहां तै कर देंगे और लगबर तस्वीरें यहां पर तै ही होती है बिल्कुल सरदारपुरा के वोटास की तस्वीरें आपको बता रहे हैं पोलिंग डूट विजेंदर, 225 पोलिंग डूट जी, जालरापाटन को जरा देखते हैं क्योंकि जालरापाटन दूसरी होट सीट अधीती, यहां मुकाबला किस किस के बीच में है अलांकि वहां कितना इससे फर्क पड़ता है कि मुकाबला किसके बीच में एक अलग सवाल है लेकिन यहां बीजेपी से पूर मुख्यमंत्री वस्तुनाराज्य को मैदान में उतारा गया है जबकि कॉंग्रेस के रामलाल चोहान यहां मैदान में है लेकिन यहां वोटर कितने हैं इसको एक बार सरा देख लेते हैं देखे वोटर अब तक आएं देख लिजेए जालावार पार्टन के वोटर विजेद्र 298 टोटल पोलिंग बूथ हैं बाकि वोटर पुरुष महिला ट्रांजेंडर कुल वोटर तो 297,810 इस सीट पर कुल वोटास हैं हम इसमें से कितने वोटकास्ट करने जाएंगे हम तो यही कहेंगे कि 100 पीज़ी जाहिए और इस महापर में अपनी बड़ी भूमिका को निभाइए वहीं नादवारा सीट पर टकर है डॉक्टर सीपी जोशी कॉंग्रेस के विश्वराद सिंग मेवार बीजेपी से चुनाव मैदान में है यानी सीपी जोशी वर्सेज विश्वराद सिंग मेवार और ये भारतिय जद्दा पार्टी में भी शामिल हुए थे इसे सीट पर है वो 237 पॉलिंग बूत बनाए गए है टॉक्ट बहुत हॉट सीट रही है खास सौर्ट पर 2018 से विश्वराद इसे टॉक्ट में जो कड़ी टकर है सचन पालेट के सामने बीजेपी से अजीत सिंग मेथा पिशली बार युनुस कांते जो इस बार इंडिपेडनेंट लड़ रहे हैं लेकिन इस बार अजीत सिंग मेथा कहते हैं पूरी RSS अजीत सिंग मेथा को चुनाओं में जिताने लड़ाने तमाम चीज़ों के लड़ जाती है वोटर्स इस सीट पर फ्रांचेंडर चार है और यह वो पॉलिंग भूतर जहांसे यह सब वोट करके अपने प्रत्याशी को विधान सभा में अंग्चा देंगे और एक और होट सीट तारनगर का जिक्र करेंगे तारनगर जहांसे राजेंदर सिंह राठोड और नरेंदर बुडानिया का मुकाबला है तारनगर सीट जैसे 2008 में हुआ था फ्लिप ठीक वैसे इस बार हुआ लेकिन तारनगर सीट पर काफी टककर है माना चाराओ लगाता राजिंदा ठोड अप्रा चुडाओ प्रचार वहाँ पर कर रहे हैं अला कि पूरे सीकर उस शिखावटी बेल्ट पर उनका इंपेक्ट रहता है लेकिन बहीं नरेन गुडानिया को भारतियंता पाठीन उतार है लेकिन इन दोनों की किस्मत का फैसला कौन करेगा ये वोटरस हम आपको बताते हैं कि जो किस्मत का फैसला करेंगे पोलिंग बूथ 299 जिनके जरिये फैसला होगा कुल वोटरस यहां 3,5,332 है उनमें से अगर पुरुश वोटर की बात करें तो 1,64,416 है मैला वोटरस 1,44,913 है इस सेट पर 3 ट्रांसजेंडर है और ये दरसल तारानगर के वोटरस जो नरेंद्र बुडानिया या फिर राजेंद्र राठो जिसको भी चाहेंगे जिताकर विधान सभा फैसे और अब जब इतनी टककर वाली होट सीटों की बात करें तो लक्षमंगर ये चूट नहीं सकता क्योंकि यहां से कॉंग्रस के प्रदेश अध्यक्ष गोवन सिंग डुटासरा और सामने सुभाश महरिया में एक कड़ा मुकाबला नजर आ रहा है जाएं एक तरफ डीजे पे हमने गोवन सिंग डुटासरा को डांस करते देखा तो वहीं बड़ा रोचक तरीका सुभाश मेरिया का विरा काटे की टककर है अब इनका फैसला कॉल करें लाग 43,003 पुरुश मद आता है और 1,35,137 महिला मद आता है ट्रांग जेंडर इस सेट पर नहीं है जो भी परसला होगा वो 288,114 वोटर हैं जो करते हुए नजर आए बिलकुल और विद्यादर्नगर जब पहली लिस्ट भार दिन तब पार्टी के आई थी तो विद्यादर्नगर उसके बाद तक भी चर्चा में रहा था और विद्यादर्नगर से बात करेंगे दिया कुमारी सांसाथ दिया कुमारी को यहाँ पर उतारा गया और उनके सामने कॉंग्रेस के सीता राम अगरवाल मैदान में उत्रे बहुत पुराने सीता राम अगरवाल कॉंग्रेसी है इसके अलावा भी जिस तरीके से उन्होंने काम किया लेकिन क्योंकि विद्यादर नगर भारते जंदा पार्टी के की सीत पानी जाती है एक माना जाता है लंबे समय से उनके साथ तो यहां पर दिया कुमारी और ये हाइलाइट है कि दिया कुमारी के सामने सीता राम अगरवाल दोनों की टकर है और लगातार चुना पुछार और इस सीट का सर सिर्फ इस पर नहीं चितोडगर में भी नज़र आएगा वेराल यहां कितने वोटास हैं जो पैसला करेंगे गुल वोटास हैं यहां 3,4,649 भारी वरकम वोटास हैं 283 वोट पोलिंग बूद पर वोट डाल सकते हैं उनमें पुरुष मदाता की संख्या 1,67,696 है जबकि महिला वोटास यहां 1,63,951 है इस सेट पर दो ट्रांसचेंडर हैं और विद्या दर्नगर में सीटा, सीता राम अगरवाल जाएंगे या दिया कुमारी जाएंगे और अधिती कमाल के बात यह है कि एक के नाम में सीटा राम है और दूसरे राम के वंशज कहते हैं बिलकुल देगे और ये तमाम वो सीटे हैं जहां पे टक्कर है अब जोटवारा क्योंकि विद्या दर्टिंगर का जिकर आए तो जोटवारा का जिकर आएगा और ये वो सीटे हैं जिसमें दोनों पार्टियों की उतारा तो ऐसा लग रहा था कहीं न कहीं कॉंग्रेस बहुत आखरी नाम उतारा और सबसे पहला नाम राजवार्दन सिंग्राटोर का बीज़पी की पहली लिस्ट में आया था सांसद है और अब विदान सभा का चुनाव लड़ रहे हैं इनकी किस्मत का फैसला कौन करेगा इनकी किस्मत का फैसला मुझे लगता है आश्यू सिंग सुरपुरा करेगा बिल्कुल और उस पे सबकी नजर है और उस पे दोनों ही पार्टियों के साथ-सार जिस तरह का अनालिसिस चल रहा है और शायद लग रहा है आपकी भी नजर उस पट्टे की हुए बिल्कुल लेकिन वोटर सचाहिए ही है कि आशुर सिंग सुर्पुरा को भी जो इस मैदान में लाए हैं दोड में लाएंगे या नहीं लाएंगे जिताएंगे हराएंगे वो यह दर असल आगड़ा है पोलिंग 2393 पुरुष वोटर है उसमें महिला वोटर दो लाग 5673 है एक ट्रांसजेंडर है और भारी भरकम वोटस और भारी भरकम चेहरे एक और जबर्दस सीथ की चर्चा करते हैं सवाई मादूपूर और जब सवाई मादूपूर पर फर्स्ट इंडिया ने फ्लैश किया ब्रेक मुख्यमंत्री सलाकार रह चुके हैं दारिश अबराल का अपने आप रोज के किस्से हैं सचिन पाइलट से लेका रशोग गैलोत तक के खेमे का बेराल आज इन दोनों की सीथ पे आशा मीना भी कड़ी है शायद उन्होंने गणे दोनों का ही बिगार दिया है या कह सकते है कि मीना साब का बिगरता नजर आ रहा है लेकिन फिर भी इनका फैसला कौन करेगा विजेर इनका फैसला वोटर्स करेंगे और वोटर्स कितने हैं सवाई मादोपुर में वोटर्स हैं 1,35,773 पुरुष और महिला वोटर्स हैं 1,20,551 ट्रांसजेंडर 5 हैं कुल वोटर्स 2, 2,56,329 हैं और पोलिंग बूत यहां बनाई है 2,42 इन दो चेहरों के साथ एक चेहरा और जोड़िये आशा मीना का क्योंकि इन दो चेहरों को चिताने हराने या फिर आशा मीना खुद भावनाओं के साथ खुद को भुनाने में कितनी कामयाब होगी यह वो आखड़ा है जो उस तस्वीर को साथ और इस समय तीनों की नबस काफी तेज होंगी एक और रोचक सीट पर आपको पूरा आखड़ा बताते हैं कोटा उत्तर दोनों ही पार्टियों के लिए बहुत ही अस्वंजस की स्थिति आ पर थी प्रत्याशी तैयार थे लेकिन फैसला मोहर लगने की जाती कोटा उत्तर सीट पर टककर शांती दारिवाल और प्रलाद गुंजल पता था कि ये दोनों ही उत्रेंगे लेकिन देर लगी दोनों के नामनाउंस होने में बेहत रोचक सीट है कोटा उत्तर अच्छा इसमें कुछ चीज़े हैं जो मैं जोड़ना चाहूं शायद शा जोटा से आ सकते हैं ठीक है लेकिन जो तस्वीर को साफ करेंगे वो दरसल ये वोटास हैं पॉलिंग बूद 236 हैं पुरुष मदाता एक लाग तीस हजार 153 हैं महिला मदाता इस सीट पर एक लाग 25,449 हैं तेरा ट्रांसजेंडर हैं कुल वोटास के अगर इस सीट पर बात की जाए तो 25,605 हैं जो कोटा में उत्तर ये देंगे कि वहां अगले विधाय कौन होगे बिल्कुल लगातार काटे की टक्कर वाली सीट हम आपके सामने लेकर आ रहे हैं और आप खिमसर की बात करेंगे खिमसर पे किस की टक्कर है आपको बता दे हनुमान बेनिवाल और त साफी कुछ और चर्चित वो रहे हैं लेकिन बेहत मैत्पून सीट है सांसद आरेलपी के एकलोते उसके बार तमाम तरीके की कहानी लेकिन फिलाल हनुमान बेनिवाल के साथ तेज पाल मिर्दा मैदान में उत्र है अच्छा एक और चीज़ है वो डांस के लिए भी लोग प वापस आये और विदान सबस चुनाओं में वो मैदान में है और आजाद पार्टी के साथ गड़बंदन करके मैदान में और वहां की इर्दगेर्थ की अगर बात करें तो उस सीट पर इंपक्ट भी और दूसरी सीटों पे आरेलपी का इंपक्ट देखने को मिल सकते हैं ल इसके बाद बात करेंगे नागौर में टककर की नागौर विदान सबस सीट आपको बता दे डॉक्टर जोती मिर्धा और उनके सामने हिरेंदर मिर्धा का मुकाबला और आपको बता दे जोती मिर्धा भारते जंता कॉंग्रेस से भारते पार्टी में गई थी और उसके बा और सबसे मैं पून बात है कि भारते जंता पार्टी दसो सीटों पर कुछ कमाल करना चाहती थी और यही वज़ा थी कि जो जाट वोटर्स है जाट बड़े नेताओं को अपने साथ साधना चाहती थी हालाकि इनके वोटर्स के संख्या आप से तो जो भी जीतेगा का जा रहा ह जीतेगा तो मिर्दाई है जीतेगा तो मिर्दाई है ठीक है लेकिन वोटर्स कितने हैं वोटर्स जरा देखे एक लाग 49,947 पुरुष वोटर है महिला वोटर्स एक लाग 30,366 है ट्रांसजेंडरी सीट पर पांच है कुल वोटर्स यहाँ 2,7,318 है और कुल पोलिंग भू पहले नरपत सिंह राजवी का विद्यादर नगर से फिर उनको यहाँ पर बेजा गया तो चंदरबान आक्या का यहां से टिकेट कटा था और नरपत सिंह बहुत बहुत इंटरस्टिंग था जो इन्हों ने दिया था बिलकुल और यह पहले लड़ चुके नरपत सिंह को मैधान में । इस शुरेंदर सिंजाडवद भी आखरी के सुचियों में नाम आया क्योंकि और भी विकल्प से लैकिन आखिर का टक कर कौन दे सकता है सुरेंदर सिंजाडवद के बूइक में उन्हों ने एल्टिमेटम दे दिया था सभा करके कि हम कल तै करेंगे अगर क जैसे यहां से चंडरबान आख्या ने टै कर लिया कि नहीं मैंजन्ता की तरफ से मैदान में रहूंगा इन सब के बीच में मुकाबले में चंडरबान आख्या कितना रहेंगे वो तो परिणाम बताएंगे लेकिन जो वोटास हैं वो किसके साथ हैं वो तीन तारीक को पता चल सेट पर पोलिंग भूत बनाए गए हैं 287 और देखिए इसके अलावा तिजारा जो आपको बता देंगी ये भी एक होट सीट रही है चर्चा में रही है पहले दिन से लेकर अब तक बाबा बालक नाथ जिनको इले कहा जा रहा था कि वो बैरोड से चुनाओ लड़ सकते हैं वो मना करते आए और फिर तेजारा से उनको चुनाओ में उतारा गया खड़ा मुकाबला अचा रोचक बात यह है कि इम्रान खान उससे पहले बसपा के लिए चुनाओ प्रचार कर रहे थे और फिर कॉंग्रेस से लंबे समय में संपर्क में थे बाद में इस टककर को और कॉंग्रेस के साथ और अब दोनों के बीच में कड़ा मुकाबला और सीधा सीधा पॉलराइजेशन वाला यहाँ पर इन्होंने एक बयान दिया था बाव वालक नातने कि यह कोई कॉंग्रेस बीज़पी का मैच नहीं है भारत पाकिस्तान का मैच लेकिन चलिए दर्चक देखे लेते हैं जो फैसला करेंगे और हम इसको क्योंकि यहाँ पूरा पॉरा पॉलराइजेशन करने की कोशिश की गई हम अपने वोटर्स को बताते वक्त कोई पॉलराइजेशन नहीं करेंगे अमदारें पॉरुष वोटर यहाँ 13,805 है महिला वोटर स 1,22,854 है ट्रांजेंडर यहाँ 1 है कुल वोटर स 2,61,660 है और पॉलिंग भूत यहाँ बनाएगे थो, सोच देखे एक और मैतपुन सीट साचोर जहां से कॉंग्रेस के मंतरी आते थे और साचोर में उतारे गए जो सांसद है देव जी पटेल अब देखें ये जो साचोर की जो तक्कर है वो सियासी है आपको बता दें कि बीजेपी के देव जी पटेल सांसद यहां से चुनाम उतारे गए और कॉंग्रेस के सुक्राम विश्णोई मंतरी हैं और कहा जारा था एंटी इंकमेंसी तमाम चीजे लेकिन आखिर कार इंको उतारा गया तमाम और नाम थे लेकिन अब टक्कर काटे की क्योंकि यहां पर भी बारते जन्ता पार्टी के नाराज जो लोग हैं वो मैदान में हैं बिठाने की कोशिश तमाम चीजे हुई लेकिन ऐसे में फिलाल वोटर्स क्या ते करेंगे आप बताएं बिल्कुल अदीती नाराजगी का जिकर किया तो मुझे यादा है कि इस चुनाओं में जो सबसे पहले गाड़ी तूटने की तस्वीर आई थी वो साचोर सीट से ही आई थी अब जरह वोटर्स को देख लेते हैं वोटर्स कितने इस सीट पर साचोर में पुरुश वोटर्स से 1,660,007 महिला वोटर्स से 1,48,1997 त्रांसजेंडर इस सीट पर शायद हम से कुछ मिश्टेक हुई है इसको हम चेक करेंगे कुल वोटर्स यहाँ है 3,15,200 69 और पोलिंग कीजिएगे इसमें ट्रांसजेंडर के संख्या चायद हम कॉपी कर गए और इसलिए इसको बाद में एक बार फिर से आपको बताएंगे सीट पर ट्रांसजेंडर कितनी है और देखे अब एक और मैधपून सीट जापे आमेर जैपूर इलाके की और देखे सबसे बड़ी बात है कि आमेर में डॉक्टर सतीश पूनिया पहले भी वो विदायक मां से रहे और इससे बड़ी बात है कि वो प्रदेश अध्यक्ष रहे थे अब उनके सामने प्रशान शर मारे पहले भी ही चुना रड़े थे सतीश पूनिया लडंखे अलाकी माना जाँ था कि सीट बदलि जा सकती है लेकिनग ऐसा नहीं हुआ केवल राजेंडर सिंह राठोड की सीट बदली सतीश पुनिया का भी नाम था उनकी नहीं बदली गई आमेर सीट में कड़ा मुकावला सतीश पुनिया वर्सेज प्रशांत शर्मा जीत का मारजन इस सेट पर पिछली बार भी कापी कम था और उस मारजन को बढ़ाया घटाया जा सकता है इन वोटर्स को अपने पक्ष में कर पर पोलिंग बोत जो बनाए गए है वो बनाए गए है दो सो चुरूब करते हैं उन सीटों की जहां कांटे की टकर नहीं बलकि होट सीट है और शुरुबात करते हैं सरदार पुरा सीट से जहां मुक्यमंतरी अशोग गैलोथ पनाम महंदर सिंग राटोड के बीच में मुक जालरा पाटन के अंदर केंडिडेट कॉंग्रिस बदलती आई वहीं आपको अब बताते हैं कि यहां वोटर्स कितने हैं वोटर्स की संक्या क्या यह सरा देखिए सरदार पुरा में अगर पुरुष वोटर्स की बात की जाए तो 1,31,131 है जबकि महिला वोटर्स की बात की जाए तो 1,26,049 है शायद हो सकते हैं 2 लाग के आसपास वोट यहां पड़े लेकिन वो यहां तै कर देंगे और लगबर तस्वीरें यहां पर तै ही होती है बिल्कुल सरदारपुरा के वोटर्स की तस्वीरें आपको बता रहे हैं पोलिंग डूट विजेंदर 225 पोलिंग डूट जी जालरा पाटन को ज़रा देखते हैं क्योंकि जालरा पाटन दूसरी होट सीट है अधिती यहां मुकावला किस किस के बीच में है आलांकि वहां कितना इस से फर्क पड़ता है कि मुकावला किस के बीच में एक अलग सवाल है यहाँ बीजेपी से पूर मुख्यमंत्री वस्तुनाराज्य को मैदान में उतारा गया है जबकि कॉंग्रेस के रामलाल चोहान यहाँ मैदान में है लेकिन यहाँ वोटर कितने हैं इसको एक बार सरा देख लेते हैं देखे वोटर्स अब तक आएं देखे लिए जालावार पार्टन के वोटर्स विजेद्र 298 टोटल पोलिंग बूट हैं बाकी वोटर्स पुरुष महिला ट्रांजेंडर कुल वोटर्स बिल्कुल अगर पुरुष मदाता की बात की जाए तो 1,55590 वोटर्स हैं इस सेट पर 4 ट्रांजेंडर हैं जबकि अगर कुल मदाता की बात की जाए तो 297,810 इस सेट पर कुल वोटर्स हैं हम इसमें से कितने वोटकास्ट करने जाएंगे हम तो यही कहेंगे कि 100 पीज दी जाहिए और इस महापर में अपनी बड़ी भूमिका को निभाईए वहीं नद्वारा सीट पर टककर है डॉक्टर सीपी जोशी कॉंग्रेस के विश्व राद सिंग मेवार बीज़पी से चुनाव मैदान में है यानी सीपी जोशी वर्सेज विश्व राद सिंग मेवार और ये भारतिय जद्धा पार्टी में भी शामिल हुए थे और उसके विश्व रहें और कुल पोलिंग बूत जो इस सीट पर है वो 237 पोलिंग बूत बनाए गए है तॉक बहुत हॉट सीट रही है खास सौर पे 2018 से विश्व इंद्र इसे टॉक में जो कड़ी टककर है सचन पालेट के सामने बीज़पी से अजीत सिंग मेथा पिशली बार अजीत मैता यहां से विधायक रहे भी चुके हैं चलिए लेकिन यहां का वोटर कितना है यह हम आपको बता रहे हैं पॉलिंग बूत इसमें 250 हैं अधीती कुल वोटर से यहां 2,52,888 है उनमें से अगर पुरुष वोटर की बात करें तो 1,29,445 है जबकि महिला वोटर से 1, लाग 23,389 है इस सीट पर प्रांसजेंडर चार है और यह वो पॉलिंग बूत है जहां से यह सब वोट करके अपने प्रत्याशी को विधान सभा में उंग्चा देंगे और एक और होट सीट तारणगर का जिकर करेंगे तारणगर जहां से राजेंदर सिंग राठोड और नरेंदर बुड़ानिया का मुकाबला है तारणगर सीट जैसे 2008 में हुआ था फ्लिप ठीक वैसे इस बार हुआ लेकिन तारणगर सीट पर काफी टककर है मालाचारो लगाता राजेंदा ठोड अप्रा चुडाओ प्रचार वहाँ पर कर रहे हैं अला कि पूरे सीकर उस शिखावटी बेल्ट पर उनका इंपेक्ट रहता है लेकिन बहीं नरेंद गुडानिया को भारतियंता पाठीन उतार है लेकिन इन दोनों की किस्मत का फैसला कौन करेगा ये वोटरस हम आपको बताते हैं कि जो किस्मत का फैसला करेंगे पोलिंग बूथ 299 जिनके जरिये फैसला होगा कुल वोटरस यहां 3,5,332 है उनमें से अगर पुरुश वोटर की बात करें तो 1,64,416 है मैला वोटरस 1,44,913 है इस सेट पर 3 ट्रांसजेंडर है और ये दरसल तारानगर के वो वोटरस जो नरेंद्र बुडानिया या फिर राजेंद्राठो जिसको भी चाहेंगे जिताकर विजहांसभा फैसे और अब जब इतनी टककर वाली होट सीटों की बात करें तो लक्षमंगर ये चूट नहीं सकता क्योंकि यहां से कॉंग्रस के प्रदेश अध्यक्ष गोवन सिंग डुटासरा और सामने सुभाश महरिया में एक कड़ा मुकाबला नजर आ रहा है जाए एक तरफ डीजे पे हमने गोवन सिंग डुटासरा को डांस करते देखा तो वहीं बड़ा रोचक तरीका सुभाश मेरिया का विरा काटे की टककर है अब इनका फैसला कॉल करें बीच में मकाबले हो चुके हैं दोनों जानते हैं कि किस तरीके किस सियासा देख दूसरे के खिलाब उनको करनी है लेकिन ये दरसल वो आंकड़ा है जो इनकी तस्वीर को विदासभा के अंदर पहुंचाएंगे या नहीं पहुंचाएंगे बेराल 288 पुल पॉलिंग वोट हैं जहां वोटर अपने वोट का इसमाल कर सकते हैं वोटर यहां 278,140 हैं उनमें से 1,43,003 पुरुश मद दाता हैं और 1,35,137 माईला मद दाता हैं ट्रांजेंडर इस सेट पर नहीं है जो भी परसला होगा वो 288,140 वोटर हैं जो करते नजर आएगे अब समय से उनके साथ थी तो यहां पर दिया कुमारी और यह हाइलाइट है कि दिया कुमारी के सामने सीताराम अगरवाल दोनों की टकर है और लगातार चुना पुछार। इस सेट पर दो ट्रांसजेंडर है और विद्या दर्नगर में सीताराम अगरवाल जाएंगे या दिया कुमारी जाएंगे और अदिती कुमारी के बात यह है कि एक के नाम में सीताराम है और दूसरे राम के वंशज कहते हैं। बिल्कुल देगे और यह तमाम वो सीते हैं जहां पे टकर है अब जोटवाड़ा क्यूंकि विद्या दर्नगर का जिकर आये तो जोटवाड़ा का जिकर आएगा और यह वो सीते हैं जिस पर दोनों ही पार्टियों की राजशनीती एकदम कुलकर सामने नजर आती है अखरी नाम उतारा और सबसे पहला नाम राजवारदन सिंग्राटोर का बीज़पी की पहली लिस्ट में आये था सांसद है और अब विदान सभा का चुनाव लड़ रहे हैं इनकी किस्मत का फैसला कौन करें इनकी किस्मत का फैसला मुझे लगता है आश्यू सिंग सुरप पुरा को भी जो इस मैदान में लाए हैं दोड में लाएंगे या नहीं लाएंगे या जिताएंगे हराएंगे वो ये दर असला आखड़ा है पोलिंग बूत यहां पर 360 हैं आप जरा वोटर्स की संख्या देखिए वोटर्स हैं 4,28,060 यह शायद उस विदान सभा सीट में सबसे ज्यादा वोटर हैं 2,23,93 पुरुष वोटर हैं उसमें महिला वोटर 2,5,673 हैं एक ट्रांसजेंडर हैं और भारी भरकम वोटर्स और भारी भरकम चेहरे एक और जबरदस सीट की चर्चा करते हैं सवाई मादूपूर और जब सवाई मादूपूर पर फर्स्ट इंडिया ने फ्लैश किया ब्रेक किया कि यहां से सांसद किरोडी मीना लड़ेंगे तो फोन का अंबार जैसे लग गया था तो आपको बता दें कि किरोडी लाल मीना राजसबा सांसद उनको यहां से उतारा गया है और इनके सामने दानिश अबरार मुख्यमंत्री सलाकार रह चुके हैं दानिश अबरार का अपने आप रोज के किस्से हैं सचिन पाइलट से लेका रशोग गैलो तक कि खेमे का बेराल आज इन दोनों की सीट पे आशा मीना भी कडिया हैं शायद उन्होंने गड़े दोनों का ही बिगार दिया है या कह सकते हैं कि मिला साब का बिगरता नजर आ रहा है लेकिन फिर भी इनका फैसला कौन करेगा विजे इनका फैसला वोटर्स करेंगे और वोटर्स कितने हैं सवाई मादोपुर में वोटर्स हैं एक चेहरा और जोड़िये आशा मीना का क्योंकि इन दो चेहरों को चिताने हराने या फिर आशा मीना खुद भावनाओं के साथ खुद को भुनाने में कितनी काम्याब होगी ये वो आखड़ा है जो सस्वीर को साफ़ा है। शांती दारिवाल और प्रलाद गुंजल पता था कि ये दोनों ही उतरेंगे लेकिन देर लगी दोनों के नाम अनाउंस होने में बेहत रोचक सीट है कोटा उत्तर अच्छा इसमें कुछ चीज़े हैं जो मैं जोड़ना चाहूं शायद शांती दारिवाल मुक्यमंत्री अशो को साफ करेंगे वो दरसल ये वोटास हैं पॉलिंग बूद 236 हैं पुरुष मदाता एक लाग 30153 हैं महिला मदाता इस सीट पर एक लाग 25449 हैं 13 ट्रांसजेंडर हैं कुल वोटास के अगर इस सीट पर बात की जाये तो 255605 हैं जो कोटा में उत्तर ये देंगे कि वहां अ पे किसकी टककर है आपको बता दे हनुमान बेनिवाल और तेज पाल मिर्दा मैदान में है हनुमान बेनिवाल खुशायद उनका जेकर उनके बारें बात करना सबको बहुत अच्छे सा पता है लगातार चुनाओ प्रजार में काफी कुछ और चर्चित वो रहे हैं लेकिन पेहत मैत्पून सीट है सांसद आरेलपी के एकलोते उसके बार तमाम तरीके की कहानी लेकिन फिलाल हनुमान बेनिवाल के साथ तेज पाल मिर्दा मैदान में उतर है अच्छा एक और चीज़ है वो डांस के लिए भी लोग प्रिया हुए और चाटा मारने के लिए लिए ल अलंकि सीट पर कौन जीतेगा कौन हारेगा क्योंकि जब हनुमान बेनिवाल सांसद बने तो इस सीट पर नारायन बेनिवाल चुनाव लड़ने लेकिन वो बूल सीट पर वापस आये और विदान सबस चुनाव में वो मैदान में है और आजाद पार्टी के साथ गड़बं सांस जेंडरी सीट पर नहीं है कुल वोटर्स की बात करें तो दो लाग बैयासी हजार चारसो पैंतालीस और पोलिंग बूत दोसो चौनसट इस पर बनाए गए इसके बाद बात करेंगे नागोर में टककर की नागोर विदान सबस सीट आपको बता दे डॉक्टर जोती मिर्धा और उनके सामने हिरेंगर मिर्धा का मुकाबला और आपको बता दे जोती मिर्धा भारते जंता कॉंग्रेस से भारते पार्टी में गई थी और उसके बाद हिरंदर मिर्दा का मुकाबला वैसे कह रहे थे कि अल्प संक्या यहाँ पर लड़ाए जाने से तमाम चीज़े थी नॉर्मली यहाँ से यह सीट अब इस बार वो इंडिपेंडेंट लड़ रहे हैं इससे यहां के समीकरण बहुत कुछ होंगे और सबसे मैटमून बात है कि भारते जंता पार्टी दसो सीटों पर कुछ कमाल करना चाहती थी और यही वज़ा थी कि जो जाट वोटर्स यह जाट बड़े नेताओं को अपने साथ साधना चाहती थी हलाकि इनके वोटर्स के संख्या आपसे जोबी जीतेगा का जा रहा है जीतेगा तो मिर्दा ही जीतेगा तो मिर्दा ही ठीक है लेकिन वोटर्स कितने हैं वोटर्स जरा देखे 1,49,947 पुरुश वोटर है माइला वोटर्स 1,30,366 है ट्रांसजेंडरी सीट पर 5 है कुल वोटर्स यहां 2,70,318 और कुल पॉलिंग भूट यहां 243 बनाए गए अगली सीट का रूख करते हैं चितोडगर यह भी एक बेहत बैत्पून सीट है नर्पत सिंग राजवी यहां पर टिकेट कटा पहले नर्पत सिंग राजवी का विद्यादर नगर से फिरों को यहां पर बेजा गया तो चंद्रबान आक्या कई यहां से टिकेट कटा था और नर्पत सिंग राजवी यही वज़े थी कि इस पर सोचा गया और फिर भेरो सिंग शेखावजी का जैसे कहते हैं सो साल जंग सताबदी का साल था तो ऐसा कुछ नहीं किया जा सकता था इसलिए उनके सामने सुरिंधर्दर सिंग जाडवत को मैधान में सुरिंदर्प जाडवत भी आकरी की सुचियों में नाम आया विकल्ब के बीच में उन्होंने अल्टिमेटम दे दिया था सभा करके कि हम कल तै करेंगे अगर कल दो बज़े तक तै नहीं हुआ तो फिर हम तै कर लेंगे जैसे यहां से चंदरवान आक्या ने तै कर लिया कि नहीं नजनता की तरफ से मैदान में रहूंगा इन सब के बीच में मुकाबले में चंदरवान आक्या कितना रहेंगे वो तो परिणाम बताएंगे लेकिन जो वोटास हैं वो किसके साथ हैं वो तीन तारीक को पता चलेगा हैं कितने ये हम बता देते हैं उरुष वोटार हैं एक लाग पैंतिस अजार चेसोचपन मैईला वोटारी सीट पर एक लाग दियाए और देखिए इसके अलावा तिजारा जो आपको बता देगी ये भी एक होट सीट रही है चर्चा में रही है पहले दिन से लेकर अब बाबा बालकनाथ जिनकों के लिए कहा जा रहा था कि वो बैरोड से चुनाओ लड़ सकते हैं वो मना करते आए और फिर तेजारा से उनको चुनाओ में उतारा गया अब कड़ा मुकाबला अच्छा रोचक बात यह है कि इम्रान खान उससे पहले बसपा के लिए चुनाव प्रचार कर रहे थे और फिर कॉंग्रेस से लंबे समय में संपर्क में थे बाद में इस टककर को और कड़ी बनाने के लिए इम्रान खान को जोड़ा गया कॉंग्रेस के साथ और अब दोनों के बीच में कड़ा मुकाबला और सीधा सीधा पॉलराइजेशन वाला यहाँ पर इन्होंने एक बयान दिया था बाव बालक नातने कि यह कोई कॉंग्रेस बीज़पी का मैच नहीं है भारत पाकिस्तान का मैच लेकिन चलिए दर्चक देखे लेते हैं जो फैसला करेंगे और हम इसको क्योंकि यहाँ पूरा पॉलराइजेशन करने की कोशिश की गई हम अपने वोटर्स को बताते हैं कोई पॉलराइजेशन नहीं करें हम अपने पॉरुश वोटर्ड यहां 13805 हैं माईला वोटर्स एक लाग 22854 हैं फ्रांजेंडर यहां एक हैं कुल वोटर्स यहां 26660 हैं और पॉलिंग भूत यहां बनाएगे हैं 207 अब देखे एक और मैतपून सीट साचोर जहां से कॉंग्रेस के मन्तरी आते थे और साचोर में उतारे गए जो सांसद है देव जी पटेल अब देखें ये जो साचोर की जो तक्कर है वो सियासी है आपको बता दें कि BJP के देव जी पटेल सांसद यहां से चुनाम उतारे गए और कॉंग्रस के सुक्राम विश्णोई मंतरी हैं और कहा जारा था एंटी इंकमेंसी तमाम चीजें लेकिन आखिरकार इंको उतारा गया तमाम और नाम थे लेकिन अब टक्कर काटे की क्योंकि यहां पर भी बारते जनता पार्टी के नाराज जो लोग हैं वो मैदान में हैं बिठाने की कोशिश तमाम चीजे हुई लेकिन ऐसे में फिलाल वोटर्स क्या तेय करेंगे आप बताएं बिल्कुल अधीती नाराजगी का जिकर किया तो मुझे यादा है कि इस चुनाओं में जो सबसे पहले गाड़ी तूटने की तस्वीर आई थी पोलिंग भूत है 321 इस सीट को जड़ा करेक्ट कीजिए इसमें ट्रांसजेंडर के संख्या चायद हम कॉपी कर गए और इसलिए इसको बाद में एक बार फिर से आपको बताएंगे सीट पर ट्रांसजेंडर कितनी है और देखे अब एक और मैथपून सीट जापे आमेर जैपूर इलाके की और देखे सबसे बड़ी बात है कि आमेर में डॉक्टर सतीश पूनिया पहले भी वो विदायक मां से रहे और इससे बड़ी बात है कि वो प्रदेश अध्यक्ष रहे थे अब उनके सामने परब्देSheva, कुछ भी नया नहीं है लेकिन उमीदे कहीं न कहीं यहां से इस चुनाव से कुछ अलग तरीके की हैं प्रशांथ शर्मा पहले भी चुनाव लड़े ते सतीश पूनिया लड़े थे हालाकि यह माना जारा था कि सतीश पूनिया की सीट बदली जा सकती है लेक को बढ़ाया घटाया जा सकता है इन वोटर्स को अपने पक्षमेंक करके पुरुश वोटर इस सीट पर है एक लाग एक्याफन अजार 111,100 माईला वोटर ही 1,38,045 इस ट्रांस्जेंडर यहां एक हैं, कुल वोटास यहां 2,89,517 हैं और इस सेट पर पोलिंग बूत जो बनाए गए हैं, वो बनाए गए हैं 244 अब करते हैं उन सेटों की जहां कांटे की टक्कर नहीं, बलकि होट सीट है और शुरुबात करते हैं सरदार पुरा सीट से जहां मुक्यमंत्री अशोग गहलोग पनाव महिंदर सिंगरा ठोड के बीच में मुकाबला है, अलगि इस सीट पर जब आप जाएंगे इस सीट के इतिहास पर जाएंगे तो फिर आपको एहसास होगा कि यहां बीजेपी बार-बार केंडिडेट को बदलती आईए बिलकुल उसी अंदाज में जैसे जालरा पाटन के अंदर केंडिडेट कॉंग्रिस बदलती आईए वहीं आपको अब बताते हैं कि यहां वोटर्स कितने हैं वोटर्स की संक्या क्या यह सरा देखिए सरदार पुरा में अगर पुरुष वोटर्स की बात की जाए तो 131,131 हैं जबकि महिला वोटर्स की बात की जाए तो 1,26,049 हैं ट्रांजेंडर इस सीट पर 21 हैं जबकि अगर कुल वोटास की बात की जाए तो 2,57,191 वोटार है ये दरसल बुगा खड़ाया जिसमें से मान कर चलिए जहां तक मुझे लगता है कि 1,80,000 से शायद हो सकता है 2,00,000 के आसपास वोट यहां पड़े लेकिन वो यहां तै कर देंगे और लगबर तस्वीरें यहा आपको बता रहे हैं पोलिंग बूट विजेंदर, 225 पोलिंग बूट जी, जालरा पाटन को ज़रा देखते हैं क्योंकि जालरा पाटन दूसरी होट सीट है अधिती, यहां मुकावला किस-किस के बीच में है, हालांकि बहां कितना इस से फर्क पड़ता है कि मुकावला किस के बीच में एक अलग सवाल है, लेकिन यहां बीचेपी से पूर मुक्खेमंत्री वस्तुनाराज्ये को मैदान में उतारा गया है, जबकि कॉंगरेस के रामलाल चोहान यहां मैदान में है, लेकिन यहां वोटर कितने हैं, इसको एक बार सरा देख लेते हैं देखे वोटर्स अब सक आएं देखे लिए जालावार पार्टन के वोटर्स विजेंद्र 298 टोटल पोलिंग बूट हैं बाकि वोटर्स पुरुष महिला ट्रांजेंडर कुल वोटर्स करने जाएंगे हम तो यही कहेंगे कि सोफीजी जाहिए और इस महापर में अपनी बड़ी भूमिका को निभाइए वही नादवारा सीट पर टक्कर है डॉक्टर सीपी जोशी कॉंग्रेस के विश्व राद सिंग मेवार बीजेपी से चुनाव मैदान में है यानि सीपी वोटर्स की बाद करें दो लाग 38,539 उनमें से पुरुष एक लाग 22,449 है महिला वोटर्स की बाद करें तो एक लाग 16,82 हैं इस सीट पर आ ट्रांजेंडर है और कुल पॉलिंग बूत जो इस सीट पर है वो 237 पॉलिंग बूत बनाए गये हैं टॉक बहुत हॉट सीट रही है खास सौट पर 2018 से विजय इंदर इसे टॉक में जो कड़ी टकर है सचन पाइलट के सामने बीजेप्ती से अजीत सिंग मैता पिशली बार युनुस कान थे जो इस बार इंडिपेंडनेंट लड़ रहे हैं लेकिन इस बार अजीत सिंग मैता क चुनाओं में जिताने लड़ाने तमाम चीजों के लड़ जाती है वोटर से अजीत मैता यहां से विधायक रहे भी चुके हैं चलिए लेकिन यहां का वोटर कितना है यह हम आपको बता रहे हैं पॉलिंग बूत इसमें 250 हैं अधीती कुल वोटर से यहां 2,52,828 हैं उनमें सब वोट करके अपने प्रत्याशी को विधा सभा में उंग्चा देंगे और एक और होट सीट तारनगर का जिक्र करेंगे तारनगर जहां से राजेंद्र सिंग राठोड और नरेंद्र बुडानिया का मुकाबला है तारनगर सीट जैसे 2008 में हुआ था फ्लिप ठीक वैसे इस बार हुआ लेकिन तारनगर सीट पर काफी टककर है माना चाहरा और लगाता राजेंद्र आठोड अपना चुनाओ प्रचार वहाँ पर कर रहे है आला कि पूरे सीकर और शिखावटी बेल्ट पर उनका इंपैक्ट रहता है लेकिन नरेंद बुडानिया को भारतियन ता 332 है उनमें से अगर पूरुश वोटर की बात करें तो 1,64,416 है मैला वोटरस 1,44,913 है इस सेट पर 3 ट्रांसजेंडर है और ये दरसल तारनगर के वो वोटरस जो नरेंद्र बुडानिया या फिर राजेंद्र आठो जिसको भी चाहेंगे जिताकर विधान सभा भेशे और अब जब इतनी टककर वाली होट सीटों की बात करें तो लक्षमंगर ये चूट नहीं सकता क्योंकि यहां से कॉंग्रस के प्रदेश अध्यक्ष गोवन सिंग डुटासरा और सामने सुभाश महरिया में एक कड़ा मुकाबला नजर आ रहा है जाए एक तरफ डीजे पे हमने गोवन सिंग डुटासरा को डांस करते देखा तो वहीं बड़ा रोचक तरीका सुभाश मेरिया का विरा काटे की टककर है अब इनका फैसला कॉल करते हैं और दोनों के बीच में मुकाबले हो चुके हैं दोनों जानते हैं कि किस तरीक किस सियासा देख दूसरे के खला अब उनको करनी है लेकिन ये दर असल वो आंकड़ा है जो इनकी तस्वीर को विधासभा के अंदर पहुंचाएंगे या नहीं पहुंचाएंगे बैराल 282 पुल पॉलिंग बोट हैं जहां वोटर अपने वोट का इस्तमाल कर सकते हैं वोटर यहां 2,78,140 हैं उनमें से 1,43, 3,43 पुरुष मद दाता हैं और 1,35,137 महिला मद दाता हैं ट्रांगजेंडर इस सेट पर नहीं है जो भी परसला होगा वो 282,78,140 वोटर हैं जो करते हुए नजर आईगे बिल्कुल और विद्यादर्नगर जब पहली लिस्ट भर दिन तब पार्टी के आई थी तो विद्यादर्नगर उसके बाद तक भी चर्चा में रहा था और विद्यादर्नगर से बात करेंगे के दिया कुमारी सांसाथ दिया कुमारी को यहाँ पर उतारा गया और उनके सामने कॉंग्रेस के सीता राम अगरवाल मैदान में उत्रे बहुत पुराने सीता राम अगरवाल कॉंग्रेसी हैं इसके अलावा भी जिस तरीके से उन्होंने काम किया लेकिन क्योंकि विद्यादर सर सिर्फ इस पर नहीं चितोड़गर में भी नज़र आएगा बेराल यहां कितने वोटास हैं जो पैसला करेंगे गुल वोटास हैं यहां तीनलाक एक तालीस हजार चेसो उन्चास भारी वरकम वोटास हैं 283 वोट पोलिंग बूद पर वोट डाल सकते हैं उनमें पुरुष म अगरवाल जाएंगे या दिया कुमारी जाएंगे और अधिती कमाल के बात यह हैं कि एक के नाम में सीता राम है और दूसरे राम के बंशज कहते हैं बिलकुल देगे और यह तमाम वो सीटे हैं जहां पे टक्कर है अब जोटवारा क्योंकि विद्या दर्टंगर का जिक्र आएगा और यह वो सीटे हैं जिसमें दोनों ही पार्टियों की राजनीती एकदम कुलकर सामने नजर आती है जोटवारा सीट का कड़ा मुकाबला राजजवर्दन सिंग राठोड कैबिनेट मंत्री रह चुके हैं सांसद हैं और उनके सामने अभिशेक चौदुरी मैदान अभिशेक चौदुरी को जब उतारा तो ऐसा लग रहा था कहीं न कहीं कॉंग्रेस बहुत आखरी नाम उतारा और सबसे पहला नाम राजवर्दन सिंग राठोड़ का बीज़पी की पहली लिस्ट में आया था सांसद है और अब विदान सभा का चुनाव लड़ रहे हैं इनकी किस्मत का फैसला कौन करें इनकी किस्मत का फैसला मुझे लगता है आशू सिंग सुर्पूरा करेगा बिल्कुल और उस पे सबकी नजर है और उस पे दोनों ही पार्टियों के साथ साथ जिस तरह का अनायलिस से चल रहा और शायद लग रहा आपकी भी नजर उस पट देखिए वोटर से हैं 4,28,000 शर्षट ये शायद उस विधायसवा सीट में से एक जाएं सबसे ज्यादा वोटर हैं 2,22,393 पुरुश वोटर हैं उसमें महिला वोटर 2,567 हैं एक ट्रांसजेंडर हैं और भारी भरकम वोटर और भारी भरकम चेहरे एक और जबरदस सीट की चर्चा करते हैं सवाई मादूपूर और जब सवाई मादूपूर पर फर्स्ट इंडिया ने फ्लैश किया ब्रेक किया कि यहां से सांसद किरोडी मीना लड़ेंगे तो फोन का अंबार जैसे लग गया था तो आपको बताते हैं कि किरोडी लाल मीना राजसबास सांसद उनको यहां से उतारा गया है और इनके सामने दानिश अबरार मुक्यमंत्री सलाकार रह चुके हैं अबरार का अपने आप रोज के किस्से हैं सचिन पाइलट से लेकर अशोग गैलोट तक के खेमे का बैराल आज इन दोनों की सीपे आशा मीना भी कड़ी हैं शायद उन्होंने गणे दोनों का ही बिगार दिया है या कह सकते हैं कि मीना साब का बिगड़ता नजर आ रहा है लेकिन फिर भी इनका फैसला कौन करेगा विजेर इनका फैसला वोटर्स करेंगे और वोटर्स कितने हैं सवाई मादोपुर में वोटर्स हैं 242 इन दो चैरों के साथ एक चैरा और जोड़िए आशा मीना का क्योंकि इन दो चैरों को चिताने हराने या फिर आशा मीना खुद भावनाओं के साथ खुद को भुनाने में कितनी कामयाब होगी ये वो आँखडा है जो सस्वीर को साब आप तीनों की नब्स काफी तेज होंगी एक और रोचक सीट पर आपको पूरा आखड़ा बताते हैं कोटा उत्तर दोनों ही पार्टियों के लिए बहुत ही अस्वंजस की स्थिति आ पर थी प्रत्याशी तैयार थे लेकिन फैसला मोहर लगने की बात थी कोटा उत्तर सीट पर टककर शांती दारिवाल और प्रलाद गुंजल पता था कि ये दोनों ही उत्रेंगे लेकिन देर लगी दोनों के नाम नाउंस होने में बेहद रोचक सीट है कोटा उत्तर अच्छा इसमें कुछ चीज़े हैं जो मैं जोड़ना चाहूं और प्रलाद गुंजल को टिकट कैसे मिला इस उत्तर को ढूनने में वहां कई बड़े चैरों के नाम इर्दगिर्द घूंगते रसाल हैं कई लोगों के कोटा से आ सकते हैं ठीक है लेकिन जो तस्वीर को साफ करेंगे वो दरसल ये बोटा से हैं पोलिंग बूद 236 है पुरुष मदाता 130153 है महिला मदाता इस सीट पर 125449 है 13 ट्रांसजेंडर है कुल वोटर्स के अगर इस सीट पर बात की जाए तो 255605 है जो कोटा में उत्तर ये देंगे कि वहां अगले विधाय कौन हो बिल्कुल लगातार काटे की टक्कर वाली सीट हम आपके सामने लेकर आ रहे हैं और आप खिमसर की बात करेंगे खिमसर पे किस की टक्कर है आपको बता दें हनुमान बेनिवाल और तेजपाल मिर्दा मैदान में है हनुमान, बेनिवाल, खुशायद, उनका जेकर, उनके बारे में बात करना, सबको बहुत अच्छे सा पता है, लगातार चुनाओ प्रजार में काफी कुछ और चर्चित वो रहे हैं, लेकिन बेहत मैत्पून सीट है, सांसद आरेलपी के एकलोते, उसके बार तमाम तरीके की क कौन हारेगा, क्योंकि जब हनुमान बेनिवाल सांसद बने तो इस सीट पर नारायन बेनिवाल चुनाओ लड़ने लेकिन वो बूल सीट पर वापस आए, और विदान सबस चुनाओ में वो मैदान में है, और आजाद पार्टी के साथ गड़बंदन करके मैदान में है, और नहीं है, कुल वोटर्स की बात करें तो दो लाग बैसी हजार, चार सो पैंतालीस और पोलिंग बूत, दो सो चौनसट इस पर बनाए गए है, इसके बाद बात करेंगे, नागोर में टककर की, नागोर विदान सबस चीट आपको बता दे, डॉक्टर जोती मिर्धा और उनक पर लड़ाए जाने से यह तमाम चीज़े थी, नुर्मली यहां से यह सीट, अब इस बार वो इंडिपेंडनेंट लड़ रहे है, इससे यहां के समीकरन बहुत कुछ होंगे, और सबसे मैं बात है कि भारते जंता पार्टी दसो सीटों पर कुछ कमाल करना चाती थी, और य 247, पुरुष वोटर है, महिला वोटर से 1,30,366 है, ट्रांसजेंडरी सीट पर 5 है, कुल वोटर से यहां 2,17,318 है और कुल पोलिंग भूट यहां 243 बनाए गए अगली सीट का रूख करते हैं, चितोर गण, यह भी एक बेहत बैत्पून सीट है, नर्पत सिंग राजवी, यहां पर टिकेट कटा पहले नर्पत सिंग राजवी का विद्यादर नगर से, फिर उनको यहां पर बेजा गया, तो चंदरबान आक्या का यहां से टिकेट कटा और नर्पत सिंग राजवी, यही वज़े थी कि इस पर सोचा गया, और फिर भेरो सिंग शेखावाद जी का जिसे कहते हैं, सौ साल जन्ग सताबदी का साल था, तो ऐसा कुछ नहीं किया जा सकता था, इसलिए उनके सामने सुरिंदर सिंग जाडवत को मैदान में, कि हम कल तैः करेंगे, अगर कल दो बज़े तक तै नहीं हुआ, तो फिर हम तै prior कर लेंगे, यह से यहां से चंद्र्वान आक्या ने तै कर लिया कि नहीं, नहीं जन्ता की तरफ से नादान में रहूंगा इन सब के बीच में मुकाबले में चंद्रवान आक्या कितना रहेंगे वो तो परिणाम बताएंगे लेकिन जो वोटास हैं वो किसके साथ हैं वो तीन तारीक को पता चलेगा हैं कितने ये हम बता देते हैं पुरुष वोटार हैं एक लाग 35,656 महिला वोटारी सीट पर एक लाग 34,446 त्रांग जेंडर हैं तीन कुल वोटास यहां हैं दो लाग 70,105 और इस सीट पर पोलिंग भूट बनाए गए हैं 277 और देखिए इसके अलावा तिजारा जो आपको बता देंगी ये भी एक होट सीट रही है चर्चा में रही है पहले दिन से लेकर अब तक बाबा बालकनाथ जिनकों लेक कहा जा रहा था कि वो बैरोड से चुनाओ लड़ सकते हैं वो मना करते आए और फिर तेजारा से उनको चुनाओ में उतारा गया खड़ा मुकाबला अचा रोचक बात यह है कि इम्रान खान उससे पहले बसपा के लिए चुनाओ प्रचार कर रहे थे और फिर कॉंग्रेस से लंबे समय में संपर्क में थे बाद में इस टककर को और कड़ी बनाने के लिए इम्रान खान को जोड़ा गया कॉंग्रेस के साथ और अब दोरों के बीच पे कड़ा मुकाबला और सीधा सीधा पॉलराइजेशन वाला यहाँ पर इन्होंने एक बयान दिया था बाव वालक नात ने कि यह कोई कॉंग्रेस बीज़ेपी का मैच नहीं है भारत पाकिस्तान का मैच लेकिन चलिए दर्चक देखे लेते हैं जो फैसला करेंगे और हम इसको क्योंकि यहाँ पूरा पॉरा पॉलराइजेशन करने की कोशिश की गई हम अपने वोटर्स को बताते हैं वक्त कोई पॉलराइजेशन नहीं करेंगे हम अपने पॉरुष वोटर यहां एक लाग रतीस घ्जार आडिसों पांच हैं महिला वोटरस एक लाग भाइस घ्जार आड्सो चोवन है टांजेंडर यहान एक हैं कुल वोटरस यहां दो लाँक इक साथ अजार चेसों साट हैं और पोलिन बूत यहां बनाएगे आपको बता दें कि BJP के देव जी पटेल सांसद यहां से चुनाव उतारे गया और कॉंग्रस के सुक्राम विश्णोई मंतरी है और कहा जा रहा था एंटी इंकमेंसी तमाम चीजे लेकिन आखिर कार इंको उतारा गया आई थी अब जरा वोटर्स को देख लेते हैं वोटर्स कितने इस सीट पर साचोर में पुरुष वोटर्स है एकलाग साट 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 सार साट महिला वोटर्स है एकलाग 48,197 ट्रांसजेंडर इस सीट पर शायद हम से कुछ मिस्टेक हुई है इसको हम चेक करेंगे कुल वोटर्स यहाँ है 3,15,200 69 और पोलिंग भूत है 321 इस सीट को जरा करेक्ट कीजिएगे इसमें ट्रांसजेंडर के संख्या चायद हम कॉपी कर गए है और इसलिए इसको बाद में एक बार फिर से आपको बताएंगे सीट पर ट्रांसजेंडर कितनी है और देखे अब एक और मैथपून सीट जापे आमेर जैपूर इलाके की और देखे सबसे बड़ी बात है कि आमेर में डॉक्टर सतीश पूनिया पहले भी वो विदायक मां से रहे और इससे बड़ी बात है कि वो प्रदेश अध्यक्ष रहे थे अब उनके सामने जीतका मारजन इस सीट पर पिछली बार भी कापी खमता और उस मारजन को बढ़ाया घटाया जासकता है इन बोटस को अपने पक्षमे करके, पुरुष वोटर इस सीट पर है एक लाग इक्यावन अजार एक सो ग्यारा, माइला वोटर है एक लाग अर्थीस अजार पैंतालिस, ट्रांसजेंडर यहां एक है, कुल वोटर यहां दो लाग नवासी अजार पांसो सत्रा हैं, और इस सीट पर पोलिं अशोग गहलोग पना महिंदर सिंग्रा ठोड के बीच में मुकाबला है अलंकि इस सीट पर जब आप जाएंगे इस सीट के इतिहास पर जाएंगे तो फिर आपको एहसास होगा कि यहां बीजेपी बार-बार केंडिडेट को बदलती है यह बिलकुल उसी अंदाज में जैसे जालरा पाटन के अंदर केंडिडेट कोंग्रिस बदलती है वहीं आपको अब बताते हैं कि यहां वोटर्स कितने हैं वोटर्स की संख्या क्या है यह सरा देखिए सरदार पुरा में अगर पुरुष वोटर्स की बात की जाए तो एक लाग इकतीस अजार एक सो इकतीस हैं जबकि महिला वोटर्स की बात की जाए तो एक लाग चबीस अजार उन्तालिस हैं ट्रांजेंडर इस सेट पर 21 हैं जबकि अगर कुल वोटर्स की बात की जाए तो 2,57,191 वोटर है, यह दरसल बुहा अकड़ा है, जिसमें से, मान कर चलिए, जहां तक मुझे लगता है कि 1,80,000 से, शायद हो सकते है, 2,00,000 के आसपास वोट यहाँ पड़े, लेकिन वो यहाँ तै कर देंगे, और लगबर तस्वीरें यहाँ पर तै ही होती है, बिल्कुल सरदारपुरा के वोटर्स की तस्वीरें आपको बता रहे हैं, पोलिंग डूट विजेंदर, 225 पोलिंग डूट जी, जालरा पाटन को जरा देखते हैं, क्योंकि जालरा पाटन दूसरी होट सीट है अधिती, यहाँ मुकावला किस-किस के बीच में है, अलांकि वहाँ कितना इस से फर्क पड़ता है कि मुकावला किस के बीच में एक अलग सवाल है, लेकिन यहाँ बीचेपी से पूर मुक्यमंत्री वस्तुना राज्ये को मैदान में उतारा गया है, जबकि कॉंग्रेस के रामलाल चोहान यहाँ मैदान में है, लेकिन यहाँ वोटर कितने हैं? इसको एक बार सरा देख लेते हैं. इस सीट पर कुल वोटर से हैं, अब इसमें से कितने वोटकास्ट करने जाएंगे, हम तो यही कहेंगे कि सोफीज दी जाहिए और इस महापर में अपनी बड़ी भूमिका को निभाईएं. वहीं नद्वारा सीट पर टककर है, डॉक्टर सीपी जोशी कॉंग्रेस के विश्व राद सिंग मेवार, बीजेपी से चुनाव मैदान में है, यानि सीपी जोशी वर्सेज विश्व राद सिंग मेवार, और ये भारतिय जद्दा पार्टी में भी शामिल हुए थे और उ 16,082 हैं, इस सीट पर 8 ट्रांसजेंडर हैं, और कुल पोलिंग बूट जो इस सीट पर है, वो 237 पोलिंग बूट बनाए गए है, तॉक बहुत होट सीट रही है, खास सौर पर 2018 से विश्व राद से विश्व इंद्र, इसे टॉक में जो कड़ी टककर है, सचन पालेट के सा आप चीज़ों के लड़ जाती है, वोटर, और 2013 से 2018 तक अजीत मैता है, यहां से विधायक रहे भी चुके हैं, चलिए लेकिन यहां का वोटर कितना है, यह हम आपको बता रहे हैं, पॉलिंग बूट इसमें 250 हैं अधिती, कुल वोटर यहां 2,52,888 हैं, उनमें से अगर को विधा सभा में उंचा देंगे, और एक और होट सीट तारनगर का जिक्र करेंगे, तारनगर जहां से राजेंद्र सिंह राठोड और नरेंद्र बुडानिया का मुकाबला है, तारनगर सीट जैसे 2008 में हुआ था, ठीक वैसे इस बार हुआ, लेकिन तारनगर सीट पर रचुणाओ प्रचार वहाँ पर कर रहे है, अला कि पूरे सीकर और शिखावटी बेल्ट पर उनका इंपेक्ट रहता है, लेकिन नरेंद्र बुडानिया को भारतियन तार पाटीन उतार है, लेकिन इन दोरों की किस्मत का फैसला कौन करेगा, ये विज़ेंद्र आपको जेंडर हैं और ये दरसल तारानगर के वो वोटास जो नरेंद्र बुडानिया या फिर राजेंद्र आठो जिसको भी चाहेंगे जिताकर विज़ांसभा फैसे और अब जब इतनी टककर वाली होट सीटों की बात करें तो लक्षमंगर ये चूट नहीं सकता क्योंकि यहां से कॉंग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष गोवन सिंग डुटासरा और सामने सुभाश महरिया में एक कड़ा मुकाबला नजर आ रहा है जाए एक तरफ डीजे पे हमने गोवन सिंग डुटासरा को डांस करते देखा तो वहीं बड़ा रोचक तरीका सुभाश मेरिया काबिरा काटे की टककर है अब इनका फैसला कॉल करें लाग 43,003 पुरुश मद दाता है और 1,35,137 महिला मद दाता है ट्रांगजेंडर इस सेट पर नहीं है जो भी फैसला होगा वो 288,140 वोटर हैं जो करते हुए नजर आए बिल्कुल और विद्यादर नगर जब पहली लिस्ट भार दिन तब पार्टी के आई थी तो विद्यादर नगर उसके बाद तक भी चर्चा में रहा था और विद्यादर नगर से बात करेंगे दिया कुमारी सांसाथ दिया कुमारी को यहाँ पर उतारा गया और उनके सामन Congress के सीताराम अगरवाल मैदान में उत्रे बहुत पुराने सीताराम अगरवाल Congress ही है इसके अलावा भी जिस तरीके से उन्होंने काम किया लेकिन क्योंकि बिद्या दरनगर भारते जंदा पारटी की सीथ पानी जाती है, माला जाता है लμबे समय से उनके साथ द ही जाएंगे गुल वोटरास हैं यह 3,41,649 भारी वरकम वोटरास हैं 283 वोट पोलिंग बूद पर वोट डाल सकते हैं उनमें पुरुष मद्दाता की संख्या 1,87,696 है जबकि महिला वोटरास यहां 1,63,951 है इस सीट पर दो ट्रांसजेंडर है और विद्या दरनगर में सीटा सीटा राम अगरबाल जाएंगे या दिया कुमारी जाएंगे और अदिती कमाल के बात यह है कि एक के नाम में सीटा राम है और दूसरे राम के वन्शज कहते हैं बिलकुल देगे और यह तमाम वो सीटे हैं जहांपर टक्कर है अब जोटवारा क्यूंकि विद्या दरनगर का जिक्रा है तो जोटवारा का जिक्रा आएगा और ये वो सीटे हैं जिसमें दोनों ही पार्टियों की राजनीती एकदम कुल कर सामने नजर आती है जोटवारा सीट का कड़ा मुकाबला राजवर्दन सिंग राठोड कैबिनेट मंत्री रह चुके हैं सांसद है और उनके सामने अभिशेक चौदुरी मैदान है अभिशेक चौदुरी को जब उतारा तो ऐसा लग रहा था कहीं न कहीं कॉंग्रेस बहुत आखरी नाम उतारा और सबसे पहला नाम राजवर्दन सिंग राठोड़ का बीज़पी की पहली लिस्ट में आया था सांसद है और अब विदान सबा का चुनाव लड़ रहा है इनकी किस्मत का फैसला कौन करेगा इनकी किस्मत का फैसला मुझे लगता है आश्यू सिंग सुरपुरा करेगा बिल्कुल और उस पे सबकी नजर है और उस पे दोनों ही पार्टियों के साथ-साथ जिस तरह का अनैलिसिस चल रहा है और शायद लग रहा है आपकी भी नजर उस पर टिकी हूँ बिल्कुल लेकिन वोटर सचाई है कि आश्यू सिंग सुरपुरा को भी जो इस मैदान में लाए है दोड में लाएंगे या नहीं लाएंगे या जिताएंगे हराएंगे वो ये दरसल आगड़ा है पोलिंग बूत यहाँ पर तीन सो साथ है आप जरा वोटरस की संख्या देखिए वोटरस हैं चार लाख अटाइस हजार सरसक ये शायद उस विधायसवा सीट में से एकजाएंगे सबसे ज्यादा वोटर है दो लाख बाइस हजार तीन सो तिरानवे पुरुष वोटर है उसमें महिला वोटर दो लाख पांच हजार चेसो तीहत्तर है एक ट्रांसजेंडर है और भारी भरकम वोटस और भारी भरकम चेहरे एक और जबर्दस सीट की चर्चा करते है सवाई मादूपूर और जब सवाई मादूपूर पर फर्स्ट इंडिया ने फ्लैश किया ब्रेक किया कि यहां से सांसद किरोडी मीना लड़ेंगे तो फोन का अंबार जैसे लग गया था तो आपको बता दें किरोडी लाल मीना राजसबास सांसद उनको यहां से उतारा गया है और इनके सामने दानिश अबरार मुक्किमंत्री सलाकार रह चुके हैं दानिश अबरार का अपने आप रोज के किस्से हैं सचिन पाइलट से लेका रशोग गैलोट तक किखे में का बेराल आज इन दोनों की सीपे आशा मीना भी कड़ी है शायद उन्होंने गणे दोनों का ही बिगार दिया है या कह सकते हैं कि मीना साब का बिगरता नजर आ रहा है लेकिन फिर भी इनका फैसला कौन करेगा विजेर इनका फैसला वोटस करेंगे और वोटस कितने हैं सवाई मादोपुर में वोटस हैं 1,35,773 पुरुष और महिला वोटस हैं 1,20,551 ट्रांसजेंडर पांच हैं कुल वोटस 2,56,339 हैं और पोलिंग बूत यहां बनाई है 2,42 इन दो चेहरों के साथ एक चेहरा और जोड़िये आशा मीना का क्योंकि इन दो चेहरों को चिताने हराने या फिर आशा मीना खुद भावनाओं के साथ खुद को भुनाने में और कितनी काम्याब होगी यह वो आखड़ा है जो सस्वीर को साथ है और इस समय तीनों की नब्स काफी तेज होगी एक और रोचक सीट पर आपको पूरा आखड़ा बताते हैं कोटा उत्तर दोनों ही पार्टियों के लिए बहुत ही अस्वंजस की स्थिति या पर थी प्रत्याशी तैयार थे लेकिन फैसला मोहर लगने की बात थी कोटा उत्तर सीट पर टककर शांती दारिवाल और प्रलाद गुंजल पता था कि ये दोनों ही उत्तरेंगे लेकिन देर लगी दोनों के नाम नाउंस होने में बेहत रोचक सीट है कोटा उत्तर अच्छा इसमें कुछ चीज़े हैं जो मैं जोड़ना चाहूँ और प्रलाद गुंजल को टिकट कैसे मिला इस उत्तर को ढूनने में वहां कई बड़े चैरों के नाम इर्दगिर्द घूंगते नसल है कई लोगों के कोटा से आ सकते हैं ठीक है लेकिन जो तस्वीर को साफ करेंगे वो दरसल ये बोटास हैं पोलिंग बूद 236 हैं पुरुष मदाता 130153 हैं महिला मदाता इस सीट पर 125449 हैं 13 ट्रांसजेंडर हैं कुल वोटास के अगर इस सीट पर बात की जाए तो 255605 हैं जो कोटा में उत्तर ये देंगे कि वहां अगले विधाय कौन हो बिल्कुल लगातार काटे की टक्कर वाली सीट हम आपके सामने लेकर आ रहे हैं और आप खिमसर की बात करेंगे खिमसर पे किस की टक्कर है आपको बता दें हनुमान बेनिवाल और तेजपाल मिर्दा मैदान में हैं हनुमान बेनिवाल को शायद उनका जेकर उनके बारे में बात करना सबको बहुत अच्छे सा पता है लगातार चुनाओ प्रजार में काफी कुछ और चर्चित वो रहे हैं लेकिन बेहत मैत्पून सीट है सांसद आरेलपी के एकलोते उसके बार तमाम तरीके की कहानी लेकिन फिलाल हनुमान बेनिवाल के साथ तेज पाल मिर्दा मैदान में उतरे अच्छा एक और चीज़ है वो डांस के लिए भी लोग प्रिया हुए इस चुनाओ में और चाटा मारने के लिए भी लोग प्रिया हुए अलग कि इस सीट पर कौन जीतेगा कौन हारेगा क्योंकि जब हनुमान बेनिवाल सांसत बने तो इस सीट पर नारायन बेनिवाल चुनाओ लड़ने लेकिन वो बूल सीट पर वापस आए और विदान सबस चुनाओ में वो मैदान में है और आजाद पार्टी के साथ गड़ अलग कि इस सीट पर नहीं है कुल वोटर्स की बात करें तो दो लाग बैसी अजार चार सो पैंतालिस और पॉलिंग बूत दो सो चौन सट इस पर बनाए गए इसके बाद बात करेंगे नागोर में टककर की नागोर विदान सबस सीट आपको बता दे डॉक्टर जोती मिर्धा और उनके सामने हिरेंदर मिर्धा का मुकाबला और आपको बता दे जोती मिर्धा भारते जंता कॉंग्रेस से भारते पार्टी में गई थी और उसके बाद हिरंदर मिर्दा का मुकाबला वैसे कह रहे थे कि अल्प संक्या यहाँ पर लड़ाए जाने से यह तमाम चीज़ थी नॉर्मली यहां से यह सीट अभीबु नहमान या मुसलिम कोटे से आती है लेकिन वो इंडिपेंडनेंट लड़ रहे हैं इसे यहां के समीकरण बहुत कुछ होंगे और सबसे मैधमून बात है कि भारते जंता पार्टी दसो सीटों पर कुछ कमाल करना चाती थी और यही वज़ा थी जाट वोटर्स यह जाट बड़े नेताओं को अपने साथ साधना चाती थी हालाकि इनके वोटर्स के संख्या आप तो जो भी जीतेगा का जा रहा है जीतेगा तो मिर्दा ही ठीक है लेकिन वोटर्स कितने हैं वोटर्स जरा देके 149,947 पुरुष वोटर है महिला वोटर्स 130,366 है ट्रांसजेंडरी सीट पर पांच है कुल वोटर्स यहाँ 217,318 है और कुल पोलिंग भूट यहाँ 243 बनाए गए अगली सीट का रूख करते हैं चितोर गण यह भी एक बेहत बहत पून सीट है नर्पत सिंग राजवी यहाँ पर टिकेट कटा पहले नर्पत सिंग राजवी का विद्यादर नगर से फिर उनको यहाँ पर बेजा गया तो चंदरबान आक्या कह यहाँ से टिकेट कटा था लेकिन बीच में आप एक कड़ी भूल कई बयान वो बयान बहुत इंटरस्टिंग था जो इन्हों ने दिया था बिल्कुल और यह पहले लड़ चुके है नर्पत सिंग राजवी चितोर से चुना लड़ चुके है यही वज़े थी कि इस पर सोचा गया और फिर भैरो का जिसे कहते हैं सौ साल जन्फताबदी का साल था तो ऐसा कुछ नहीं किया जा सकता था इसलिए उनके सामने सुरेंदर सिंग जाडवत को मैदान में सुरेंदर सिंग जाडवत भी आखरी की सुचियों में नाम आया क्योंकि और भी विकल्ग थे येकिन आखिर का टकर कॉन दे सकता है सुरेंदर सिंग जाडवत को मैदान में रहूंगा इन सब के बीच में मुकाबले में चंदरवान आखिया कितना रहेंगे वो तो परिणाम बताएंगे लेकिन जो वोटास हैं वो किसके साथ हैं वो तीन तारीक को पता चलेगा हैं कितने ये हम बता देते हैं पुरुष वोटार हैं 1,35,656 महिला वोटार इस सीट पर 1,34,446 फ्रांग जेंडर हैं 3 कुल वोटास यहां हैं 2,70,105 और इस सीट पर पोलिंग भूद बनाए गए हैं 2,77 और देखिए इसके अलावा तिजारा जो आपको बता देंगी ये भी एक होट सीट रही है चर्चा में रही है पहले दिन से लेकर अब तक बाबा बालकनाथ जिनको इलिए कहा जा रहा था कि वो बैरोड से चुनाओ लड़ सकते हैं वो मना करते आए और फिर तेजारा से उनको चुनाओ में उतारा गया खड़ा मुकाबला अचा रोचक बात यह है कि इमरान खान उससे पहले बसपा के लिए चुनाओ प्रचार कर रहे थे और फिर कॉंग्रेस से लंबे समय में संपर्क में थे बाद में इस टककर को और कड़ी बनाने के लिए इमरान खान को जोड़ा गया कॉंग्रेस के साथ और अब दोनों के ब पूरा पॉल्राइजेशन करने की कोशिश की गई हम अपने वोटरस को बताते हैं वक्त कोई पॉल्राइजेशन नहीं करें अमधारें पॉरुष वोटर यहां एक लाग 38,805 हैं महिला वोटरस एक लाग 22,854 हैं फ्रांजेंडर यहां एक हैं कुल वोटरस यहां दो लाग 61,660 हैं और पॉलिंग भूत यहां बनाएगे हैं 207 अब देखे एक और मैधपुन सीट साचोर जहां से कॉंग्रेस के मंतरी आते थे और साचोर में उतारे गए जो सांसद हैं देव जी पटेल अब देखे एक जो साचोर की जो तक्कर है वो सियासी है आपको बता दें कि बीजेपी के देव जी पटेल सांसद यहां से चुनाम उतारे गए और कॉंग्रेस के सुक्राम विश्णोई मंतरी हैं और कहा जारा था एंटी इंकमेंसी तमाम चीजे लेकिन आखिर कार इनको उतारा गया तमाम और नाम थे लेकिन अब टक्कर काटे की क्योंकि यहां पर भी बारते जन्ता पार्टी के नाराज जो लोग हैं वो मैदान में हैं बिठाने की कोशिश तमाम चीजे अब जरा वोटर्स को देख लेते हैं वोटर्स कितने इस सीट पर साचोर में पुरुष वोटर्स है 1,67,007 महिला वोटर्स है 1,48,199 ट्रांसजेंडर इस सीट पर शायद हम से कुछ मिस्टेक हुई है इसको हम चेक करेंगे कुल वोटर्स यहां 3,15,200 69 और पोलिंग भूत ह है 321 इस सीट को जरा करेक्ट कीजिगे इसमें ट्रांसजेंडर के संख्या चायद हम कॉपी कर गए और इसलिए इसको बाद में एक बार फिर से आपको बताएंगे सीट पर ट्रांसजेंडर कितनी है और देखे अब एक और मेत्पून सीट जापे आमेर जैपूर इलाके की और देखे सबसे बड़ी बात है कि आमेर में डॉक्टर सतीश पूनिया पहले भी वो विदायक मां से रहे और इससे बड़ी बात है कि वो प्रदेश अध्यक्ष रहे थे अब उनके सामने शर्मा कुछ भी नया नहीं है लेकिन उमीदे कहीं न कहीं यहां से इस चुनाओ से कुछ अलग तरीके किये हैं प्रशांद शर्मा पहले भी चुनाओ लड़े थे सतीश पूनिया लड़े थे हालाकि यह माना जार था कि सतीश पूनिया की सीट बदली जा सकती है लेकिन ऐस नहीं हुआ केवल राजेंदर सिंग राठोड की सीट बदली गई सतीश पूनिया का भी नाम था उनकी नहीं बदली गई आमेर सीट में कड़ा मुकावला सतीश पूनिया वर्सेस प्रशांत शर्मा जीत का मारजन इस सीट पर पिछली बार भी कापी खम था और उस मारजन को बढ़ाया गठाया जा सकता हैं इन वोटर्स को अपने पक्ष में करके पूरुष बोटर्स इस सीट पर है एक लाग एक्कियावन हजार एक्सो ग्यारा मा завोटर है एक लाग अरतिस हजार पैंतालीस ालेस त्रांजेंडर यहां एक है हैं कुल वोटास यहां 2,89,517 हैं और इस सेट पर पोलिंग बूत जो बनाए गए है वो बनाए गए हैं दोसो चुरुबात करते हैं उन इस सीटों की जहां कांटे की टक्कर नहीं बलकि होट सीट है और शुरुबात करते हैं सरदार पुरा सीट से जहां मुक्यमंत्री अश्योग गहलोग पनाव महिंदर सिंगरा ठोड के बीच में मुकाबला है कि इस सीट पर जब आप जाएंगे इस सीट के इतिहास पर जाएंगे तो फिर आपको एहसास होगा कि यहां बीजेपी बार-बार केंडिडेट को बदलती आईए बिलकुल उसी अंदाज में जैसे जालरा पाटन के अंदर केंडिडेट कॉंग्रिस बदलती आईए आपको अब बताते हैं कि यहां वोटर्स कितनी हैं वोटर्स की संक्या क्या है यह शरा देखिये सरदारपुरा में अगर पुरुष वोटर्स की बात की जाए तो 131,131 है जबकि महिला वोटर्स की बात की जाए तो 1,26,049 है ट्रांसजेंडर इस सेट पर 21 है जबकि अगर कुल वोटर्स की बात की जाए तो 2,57,191 वोटर है ये दरसल वोगा खड़ाया जिसमें से मानकर चलिए जहां तक मुझे लगता है कि 1,80,000 से शायद हो सकता है 2,00,000 के आसपास वोट यहाँ पड़े लेकिन वो यहाँ तै कर देंगे और लगबर तस्वीरें यहाँ पर तै ही होती है बिल्कुल सरदारपुरा के वोटर्स की तस्वीरें आपको बता रहे हैं पोलिंग बूट विजेंदर, 225 पोलिंग बूट जी, जालरा पाटन को ज़रा देखते हैं क्योंकि जालरा पाटन दूसरी होट सीट है अधिती यहाँ मुकावला किस-किस के बीच में है अलांकि वहाँ कितना इस से फर्क पड़ता है कि मुकावला किस के बीच में एक अलग सवाल है लेकिन यहाँ बीचेपी से पूर मुख्यमंत्री वस्तुना राज्ये को मैदान में उतारा गया है जबकि कॉंग्रेस के रामलाल चोहान यहाँ मैदान में है लेकिन यहाँ वोटर कितने हैं इसको एक बार जरा देख लेते हैं लेकि वोटर अब तक आएं देख लिए जालावार पार्टन के वोटर विजेंद्र 298 टोटल पोलिंग बूट हैं बाकि वोटर पुरुष महिला ट्रांजेंडर कुल वोटर वोटर अगर पुरुष मनदाता के बात की जाएं तो 297 810 इस सेट में से कितने वोटकास्ट करने जाएं गि जाए और यसे महा पर में अपनी बड़ी भूमिका को निभाइए वहीं नद्वारा सीट पर टक्कर है डॉक्टर सीपी जोशी कॉंग्रेस के विश्व राद सिंग मेवार बीजेपी से चुनाव मैदान में है यानि सीपी जोशी वर्सेज विश्व राद सिंग मेवार और ये भारतिय जद्दा पार्टी में भी शामिल हुए थे और उसके बाद दोनों के बीच के टक्कर है अब इनके मविश्व का पैसला ये करेंगे क्योंकि इस सीट पर कुल वोटर्स की बाद करें दोलाक 38,539 है उनमें से पुरुश एक लाग 22,449 है मईला वोटर्स की बाद करें तो एक लाग 16,082 है इस सीट पर आठ ट्रांसजेंडर है और कुल पोलिंग बूट जो इस सीट पर है वो 237 पोलिंग बूट बनाए गए है तौक बहुत हॉट सीट रही है खास सौट पर 2018 से विजेंद्र इसे टौक में जो कड़ी टकर है सचन पालेट के सामने बीजेप्ती से अजीत सिंग मेता पिशली बार युनुस कांते जो इस बार अजीत सिंग मेता कहते हैं पूरी RSS अजीत सिंग मेता को चुनाओं में जिताने लडाने तमाम चीजों के लड़ जाती है और 2013 से 2018 तक अजीत मेता यहां से विधायक रहे भी चुके हैं चलिए लेकिन यहां का वोटर कितना हैं यह हम आपको बता रहे हैं पॉलिंग बूत इसमें 250 हैं अधीती कुल वोटर से यहां 2,52,828 हैं उनमें से अगर पॉलिंग बूत जहां से यह सब वोट करके अपने प्रत्याशी को विधान सभा में उंग्चा देंगे और एक और होट सीट तारणगर का जिक्र करेंगे तारणगर जहां से राजेंद्र सिंग राठोड और नरेंद्र बुडानिया का मुकाबला है तारणगर सीट जैसे 2008 में हुआ था फ्लिप ठीक वैसे इस बार हुआ लेकिन तारणगर सीट पर काफी टककर है माना चाहरा और लगाता राजेंद्रा ठोड अपना चुडाओ प्रचार वहाँ पर कर रहे है लेकिन बही नरेंद्र बुडानिया को भारतियंता पाठीन उता रहा है लेकिन इन दोरों की किस्मत का फैसला कौन करेगा यह वोटरस हम आपको बताते हैं कि जो किस्मत का फैसला करेंगे पोलिंग बूद 299 जिनके जरिये फैसला होगा कुल वोटरस यहां 3,5,335 है उनमें से अगर पुरुश वोटर की बात करें तो 1,60,416 है मैला वोटरस 1,44,913 है इस सेट पर 3 ट्रांसजेंडर है और यह दरसल तारानगर के वो वोटरस जो नरेंद्र बुडानिया या फिर राजेंद्र आठो जिसको भी चाहेंगे जिताकर विधानसभा फेसे और अब जब इतनी टककर वाली होट सीटों की बात करें तो लक्षमनगर यह चूट नहीं सकता क्योंकि यहां से कॉंगरस के प्रदेश अध्यक्ष गोवन सिंग डुटासरा और सामने सुभाश मेरिया में एक कड़ा मुकाबला नजर आ रहा है जाए एक तरफ डीजे पे हमने गोवन सिंग डुटासरा को डांस करते देगा तो वहीं बड़ा रोचक तरीका सुभाश मेरिया का विरा काटे की टककर है अब इनका फैसला कॉल करते हैं और दोनों के बीचे में मुकाबले हो चुके हैं दोनों जानते हैं कि किस तरीके किस सियासा देख दूसरे के खलाब उनको करनी है लेकिन ये दरसल वो आंकड़ा है जो इनकी तस्वीर को विधासभा के अंदर पहुंचाएंगे या नहीं पहुंचाएंगे बैराल 288 पुल पॉलिंग बोट हैं जहां बोटर अपने बोट का इस्समाल कर सकते हैं बोटर से यहां 2,78,140 हैं उनमें से 1,43,003 पुरुश मद दाता हैं और 1,35,137 महिला मद दाता हैं ट्रांग जेंडर इस सेट पर नहीं है जो भी परसला होगा वो 280 बोटो पर 2,78,140 बोटर हैं जो करते हुए नजर आए बिलकुल और विद्यादर नगर जब पहली लिस्ट बार दिन तब पार्टी के आई थी तो विद्यादर नगर उसके बाद तक भी चर्चा में रहा था और विद्यादर्नगर से बात करेंगे दिया कुमारी सांसाथ दिया कुमारी को यहाँ पर उतारा गया और उनके सामने कॉंग्रेस के सीता राम अगरवाल मैदान में उत्रे बहुत पुराने सीताराम अगरवाल कॉंग्रेसी हैं इसके अलावा भी जिस तरीके से उन्होंने काम किया लेकिन क्योंकि विद्यादर नगर भारते जंदा पार्टी के की सीट पानी जाती है एक माना जाता है लंबे समय से उनके साथ ही तो यहां पर दिया कुमारी और यह हा असला करेंगे गुल वोटरस हैं यहां 3,4,649 भारी वरकम वोटरस हैं 283 वोट पोलिंग बूद पर वोट डाल सकते हैं उनमें पुरुष मद्दाता की संख्या 1,67,696 है जबकि महिला वोटरस यहां 1,63,951 है इस सीट पर दो ट्रांजेंडर है और विद्यादर नगर में स सीटा राम अगरबाल जांगे या दिया कुमारी जांगे और अदीती कमाल के बात यह है कि एक करा सामने नजर्स आती है 903 पर दोरी की राजनीती प्लकुल गधिए और वोटरस हैं जान पर कर डाला मुकाबला राजवर्दन सिंह सांसद है और उनके सामने अभिशेक चौधरी मैदान है अभिशेक चौधरी को जब उतारा तो ऐसा लग रहा था कहीं न कहीं कॉंग्रेस बहुत आखरी नाम उतारा और सबसे पहला नाम राजवारदन सिंह राटोर का बीज़ेपी की पहली लिस्ट में आया था सांसद है और अब विदान सबा का चुनाव लड़ रहे हैं इनकी किस्मत का फैसला कौन करें इनकी किस्मत का फैसला मुझे लगता है आश्यू सिंग सुरपुरा करेगा बिल्कुल और उस पे सबकी नजर है और उस पे दोनों ही पार्टियों के साथ सार जिस तरह का अनैलिसिस चल रहा ह शायद लग रहा है आपकी नजर उस पटे की हुए बिल्कुल लेकिन वोटर सचाही है कि आश्यू सिंग सुरपुरा को भी जो इस मैदान में लाए हैं दोड में लाएंगे या नहीं लाएंगे जिताएंगे हराएंगे वो ये दरसल आखड़ा है पोलिंग बूत यहां पर वोटर है उसमें महिला वोटर दो लाग पांच हजार 673 है एक ट्रांसजेंडर है और भारी भरकम वोटस और भारी भरकम चेहरे एक और जबर्दस सीथ की चर्चा करते हैं सवाई मादूपुर और जब सवाई मादूपुर पर फरस्ट इंडिया ने फ्लैश किया ब्रेक कि जाके यहां से संस्द केरोडी मिना लड़ेंगे तो फोन का अमबार जैसे लग गया था तो आपको बता दें कि किरोडी लाल मिरा राट सबस स्य ANSAST उनको यहां से उत्हार गया है और इनके सांने Dukanish Abraal. मुख्यमंत्री सलाकार रह चुके हैं दारिश अबराल का अपने आप रोज के किस्से हैं सचिन पाइलट से लेका रशोग गैलोट तक के खेमे का बेराल आज इन दोनों की सीपे आशा मीना भी कड़ी हैं शायद उन्होंने गणे दोनों का ही बिगार दिया है या कह सकते हैं कि मीना साब का बिगड़ता नजर आ रहा है लेकिन फिर भी इनका फैसला कौन करेगा विजे इनका फैसला वोटर्स करेंगे और वोटर्स कितने हैं सवाई मादोपुर में वोटर्स हैं 1,35,773 पुरुष और महिला वोटर्स हैं 1,20,551 ट्रांसजेंडर पांच हैं कुल वोटर्स 2,56,329 हैं और पोलिंग बूत यहां बनाई है 242 इन दो चेहरों के साथ एक चेहरा और जोड़िये आशा मीना का क्योंकि इन दो चेहरों को चिताने, हराने या फिर आशा मीना खुद भावनाओं के साथ खुद को भुनाने में कितनी काम्याब होगी यह वो आखड़ा है जो सस्वीर को साब और इस समय तीनों की नब्स काफी तेज होंगी एक और रोचक सीट पर आपको पूरा आखड़ा बताते हैं कोटा उत्तर, दोनों ही पार्टियों के लिए बहुत ही अस्वंजस की स्थिति आ पर थी प्रत्याशी तैयार थे, लेकिन फैसला मोहर लगने की बात थी कोटा उत्तर सीट पर टककर, शांती दारिवाल और प्रलाद गुंजल पता था कि ये दोनों ही उत्रेंगे, लेकिन देर लगी दोनों के नाम नाउंस होने में बेहद रोचक सीट है कोटा उत्तर अच्छा इसमें कुछ चीज़े हैं जो मैं जोड़ना चाहूँ शायद शांती दारिवाल मुख्यमंतरी अशोग एलोट के कोटा से आए हैं और प्रलाद गुंजल को टिकट कैसे मिला इस उत्तर को ढूनने में वहां कई बड़े चैरों के नाम इर्दगर्द घूंगते नसल हैं कई लोगों के कोटा से आ सकते हैं ठीक है लेकिन जो तस्वीर को साफ करेंगे वो दर असल ये वोटास हैं पॉलिंग बूद 236 हैं पुरुष मदाता 1,30,153 हैं महिला मदाता इस सीट पर 1,25,449 हैं 13 ट्रांसजेंडर हैं कुल वोटास के अगर इस सीट पर बात की जाए तो 2,55,605 हैं जो कोटा में उत्तर ये देंगे कि वहां अगले विधाय कौन हो